फ्रेंड्स, आज हम लोग 1857 के रिवोल्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो इस 1857 के रिवोल्ट के बारे में जो नेशनल रिवोल्ट होता है उसके बारे में हम लोग नहीं पढ़ेंगे। हम लोग अपना डिस्कशन को will keep our discussion confined to Bihar, ठीक है। लेकिन अगर आप देखें, अगर किसी भी bpsc का प्रश्न पत्र आप उठाकर देखेंगे तो आपको कम से कम तीन क्वेश्चन जरूर श्योर शॉट आपको 1857 रिवोल्ट के इन एंड अराउंड घूमते मिलेगा। अगर आप ध्यान से देखें ना तो रिवोल्ट ऑफ 1857 में आपको पढ़ना क्या है बिहार में, जो सबसे इंपॉर्टेंट पढ़ना है उसमें आपको पढ़ना है रोल ऑफ वीर कुंवर सिंह। हर एग्जाम में आपको मिलेगा वीर कुंवर सिंह पे प्रश्न, और अगर आप जब पढ़ेंगे तो आप at the end of the lecture you will find कि ही इज अ लीजेंड। अगर आप देखेंगे कि बिहार के, की स्वतंत्रता संग्राम को अगर आप पढ़ते हैं, अगर बिहार के हिस्ट्री को पढ़ते हैं तो बिहार का history will revolve in and around Babu Bir Kunwar Singh. और जो बिहार के लोग हैं उन्हें पता होना चाहिए कि बाबू वीर कुंवर सिंह के नाम पर एक यूनिवर्सिटी है बिहार में, और वो आरा में है। आरा में वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय है, तो उनके नाम पर है। तो it is going to be a very interesting one. हम लोग क्लास को अब स्टार्ट करते हैं, देखिए कैसे कैसे क्या मूवमेंट होता है। देखिए, पहला जो नींव धरी जाती है अठारह सौ सत्तावन की रिवोल्ट की, वो जो नींव धरी जाती है वो 10 मई अठारह सौ सत्तावन को धरी जाएगी। नींव कहां पे धरा, अ, धरी जाएगी? तो मेरठ में। मेरठ में क्या होता है, 85 सोल्जर्स जो हैं वो अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ रिवोल्ट कर जाएंगे। तो where it is happening, it is happening in Meerut. और इसकी जो लव है, इसके जो फ्लेम्स हैं, इट रीच्ड बिहार। बिहार में कहाँ रीच करता है? तो आप देखेंगे कि जून में, उस समय बिहार का पार्ट था देवघर। देवघर में एक गांव है रोहिणी विलेज। ये वही देवघर है, उस समय देवघर बिहार का पार्ट था, जहां पे बाबा बैद्यनाथ धाम है, जो बोलबम जिसके नाम से हम लोग जानते हैं, और सावन मास में बहुत लोग जाते हैं। तो देवघर जो है it has remained as a hub of Indian nationalism, extremist लोगों का हब रहा है। अगर आप देखें जो हमारे जो, अ, गरम दल के लोग हैं, जैसे आप देखेंगे तो बाद में हम लोग पढ़ेंगे गोल्डन लीग देवघर में था, सचिंद्रनाथ सन्याल वगैरह बनाते हैं इस तरह से। तो देवघर हमेशा हब रहा है। देखो देवघर में एक रीजनल हेडक्वार्टर था मिलिट्री का। जो रीजनल हेडक्वार्टर था, कौन सा हेडक्वार्टर था? वो बत्तीसवां हेडक्वार्टर था। जो बत्तीसवां मिलिट्री का हेडक्वार्टर था और जो बत्तीसवां रेजिमेंट था ना, उसको जो हीड करते थे, जो उसके लीडर थे, उनका नाम था मैकडोनाल्ड, ठीक है। और यही बत्तीसवां रेजिमेंट पटना में भी था, दानापुर, उसका एक इकाई, उसका एक कार्यालय देवघर में था। वहां के आर्मी जो है वो दो आदमी को किल करते हैं। एक जो है जो आर्मी किल करते हैं उसका नाम है नॉर्मन लेस्ली। अगर आप ध्यान से देखें तो वो जो किल करते हैं वो नॉर्मन लेस्ली को किल करते हैं देवघर में, जो वहां की सेना रहती है। दूसरा डॉक्टर ग्रांट, सर्जेंट हैं, डॉक्टर ग्रांट को किल करते हैं। तो अगर आपसे पूछेगा कि ये जो किलिंग होती है जो देवघर में, इसकी नींव कब रखी जाती है, ये है 12 जून अठारह सौ सत्तावन को। तो बिहार में जो औपचारिक अठारह सौ सत्तावन की रिवोल्ट की जो नींव रखी जाती है 12 जून अठारह सौ सत्तावन को देवघर में रखी जाती है। The army killed Norman Leslie and doctor Grant. ये हुई बिहार में हम लोग की आगाज हो चुकी है। अब देखो जुलाई महीने में क्या होता है। जुलाई महीने में देखो, देखोगे तो पटना के एक पुस्तक विक्रेता हैं, बुक सेलर हैं, उनका नाम है पीर अली। पीर अली क्या करते हैं, ये बुक सेलर हैं, वहां का एक ओपियम ट्रेडर है। उस ओपियम ट्रेडर का नाम है, जो वहां का ओपियम ट्रेडर है वो अंग्रेजों के साथ मिल जाता है, और उस ओपियम ट्रेडर का नाम है डॉक्टर लेयल। और अंग्रेजों के साथ मिलकर इंफॉर्मेशन पास आउट करता है और रिवोल्ट ऑफ 1857 को सप्रेस करने की कोशिश करता है। पीर अली इसकी हत्या करते हैं और पीर अली और इनके 16 साथियों को फांसी की सजा दी जाती है। पीर अली कहां पे हैं? पटना में है। अब जब इनकी फांसी होती है तो ये आग की तरह मैसेज चला जाता है और जो सेना की टुकड़ी जो दानापुर में कैंप की हुई थी, जो बत्तीसवां रेजिमेंट का हेडक्वार्टर रहा है, वहां से सेना मूव करती है और बोलती है कि अब अंग्रेजों के खिलाफ हम लोग आंदोलन करेंगे और अपना नेतृत्व वो बाबू वीर कुंवर सिंह को देती है। बाबू कुंवर सिंह को अपना नेतृत्व दे देगी। जब बाबू वीर कुंवर सिंह को नेतृत्व देगी तो बाबू वीर कुंवर सिंह हैं कौन? ये आरा के पास एक जगदीशपुर है, वहां के जगदीशपुर के जमींदार हैं जिसको जगदीशपुर स्टेट भी कहा जाता है। बाबू वीर कुंवर सिंह की उम्र कितनी है? 80 साल है। तो जुलाई महीना में होता है पीर अली हत्या करते हैं डॉक्टर लेयल, डॉक्टर लेयल की ओपियम ट्रेडर का, जो बत्तीसवां रेजिमेंट है अपना नेतृत्व दे देती है बाबू वीर कुंवर सिंह को, और यहां से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की आगाज हो जाती है पूरे बिहार में। अब आपके जहन में पहला प्रश्न ये उठेगा कि जो आप कहानी बता रहे हैं इसकी सोर्स क्या है? आप जो ये बात बता रहे हैं ये तो मनगढ़ंत कहानी भी हो सकती है, इसका सोर्स क्या है? तो अगर इसका तुम सोर्स देखोगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सोर्स को तुम अगर ध्यान से देखो कि सोर्स क्या रहा है इस पूरे जो हम इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। जो पहला सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो एक किताब है, उस किताब का नाम है आवर क्राइसिस।
ये किताब आवर क्राइसिस कौन लिखता है? टेलर लिखता है। ये टेलर क्या है? जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो रही है तो पटना का कमिश्नर यही रहता है और यही रिवोल्ट को दबाने की कोशिश कर, कर, करता है। पटना का कमिश्नर है डॉक्टर टेलर। ये एक किताब लिखता है आवर क्राइसिस, इसका हम, इसको हम लोग अपना बेसिस बनाते हैं। दूसरा हमारा सोर्स है, एक है कर्नल जेम्स टॉड। ये राजपूतों के ग्लोरियस इतिहास के बारे में बहुत किताब लिखते हैं। तो कर्नल जेम्स टॉड की किताब से बाबू कुंवर सिंह के बारे में हम लोगों को पता चलती है, ये भी हमारा सोर्स है। तीसरा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स हमारा रहा है वो है जो जगदीशपुर स्टेट, जहां के बाबू वीर कुंवर सिंह युवराज हैं, जगदीशपुर स्टेट के जो पोएट हैं, जो राजकवि हैं, उनका नाम है मौली कवि। मौली कवि एक किताब लिखते हैं, उस किताब का नाम है उदवंत प्रकाश। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस। उस किताब का नाम है उदवंत प्रकाश। उदवंत मौली कवि और किताब लिखते हैं, वो एक, एक किताब का नाम है बाघ सिंह, एक किताब का नाम है उदवंत विनोद, उदवंत विनोद। तो मौली कवि जो कोर्ट पोएट हैं बाबू वीर कुंवर सिंह के, उनका किताब है उदवंत प्रकाश। वहां से हम लोगों को ये जानकारी मिलती है जो हम आपको जानकारी शेयर करने वाले हैं। अब देखो थोड़ा सा हम लोग बाबू वीर कुंवर सिंह के बारे में जानते हैं और उसके बाद पूरा उनका फ्लो देखते हैं। अगर तुम बाबू वीर कुंवर सिंह के बारे में देखोगे तो बाबू वीर कुंवर सिंह का जन्म जगदीशपुर स्टेट में होता है, सत्रह सौ बेरासी में जन्म होता है। इनके फादर का क्या नाम है? तो इनके फादर का नाम है साहबजादा सिंह और ये जगदीशपुर के महाराज हैं, वहीं पे जगदीशपुर के स्टेट हैं। जो इनकी डेथ होती है, इनकी डेथ होती है, ये देखो क्वेश्चन पूछा हुआ है, या छब्बीस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को इनकी डेथ होती है। और जो डेथ होती है ना, ये अंतिम युद्ध किससे करते हैं, जो लास्ट इनकी लड़ाई होती है, वो इनकी जो लास्ट लड़ाई है वो है ली ग्रांड से। और कैसे क्या होती है पूरा स्टोरी हम आपको आगे के लेक्चर्स में बता रहे हैं, पर ये थोड़े हमारे पास फैक्ट होने चाहिए क्योंकि स्टेट पीसेस में फैक्ट्स पूछ लेते हैं, तो we should have a clear cut understanding about the facts. अब देखो कि बाबू वीर कुंवर सिंह कैसे नेतृत्व करेंगे और कैसे आगे मूव करेंगे। अब देखो मूवमेंट ऑफ कुंवर सिंह जो है, कैसे गांधी कुंवर सिंह मूव करना स्टार्ट करते हैं। देखो कुंवर सिंह बहुत ही बोल्ड लीडर हैं। अगर कुंवर सिंह को देखो तो ये इनको नेतृत्व प्रदान करता है, तो पहला काम करते हैं कि जब अंग्रेज के साथ लड़ना है तो ये एक्सप्लोसिव फैक्ट्री की स्थापना करते हैं।
कॉमन सेंस से बताओ एक्सप्लोसिव फैक्ट्री की स्थापना कहाँ कर रहे होंगे? जहाँ के युवराज हैं, जहाँ के जमींदार हैं, वो जगदीशपुर जो आरा में जगह है, वहाँ पे एक एक्सप्लोसिव फैक्ट्री की स्थापना करेंगे कि हमको एक्सप्लोसिव चाहिए अंग्रेजों से लड़ने के लिए। पर इसी बीच में क्या होता है कि बाबू वीर कुंवर सिंह पर जब इनको नेतृत्व प्रदान करता है आर्मी के साथ, तो अंग्रेज की सेना आयर के नेतृत्व में जगदीशपुर पर हमला कर देती है। संख्या की इतनी एसिमेट्री रहती है, उसकी अंग्रेजों की संख्या इतनी ज़्यादा होती है और इनकी संख्या बहुत कम रहती है, उसके बावजूद बहुत भीषण युद्ध होता है और बाबू वीर कुंवर सिंह वहां से एस्केप करते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि हार जाते हैं, पर आपको बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है, बाद में पता चलेगा। कुछ लोग कहते हैं कि हार जाते हैं, उसको कहा जाता है कि battle of Bibiganj. Battle of Bibiganj में कुछ हिस्टोरियंस का कहना है कि हार जाते हैं, पर वो हार मान के सरेंडर नहीं करते हैं। आयर की सेना से मानते हैं कि वो हारते हैं, तो हार मान के सरेंडर नहीं करते हैं, वो वहां से एस्केप कर जाते हैं, वहां से निकल जाते हैं। कहां एस्केप करेंगे बाबू वीर कुंवर सिंह? एस्केप वहां से पहले वो निकलेंगे जगदीशपुर से और विजयगढ़ निकल जाएंगे। विजयगढ़ कहाँ है? मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट में है, प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश में। विजयगढ़ के रास्ते से बाबू वीर कुंवर सिंह रेवा की तरफ निकलेंगे, लेकिन जो रेवा का महाराज है वो बहुत डर जाता है बाबू वीर कुंवर सिंह को देखकर। उसको लगता है कि अगर बाबू वीर कुंवर सिंह हमारे पास रुक जाते हैं तो अंग्रेज की सेना अटैक कर देगा, बहुत डरपोक था। उनको बोलता है कि मेरे पास मत रुकिए। तो वहां से वो रास्ता बदल के निकल जाते हैं बांदा, और बांदा के रास्ता होते हुए वो निकलते हैं आपको कल्पी में। और ये याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कल्पी कहाँ है? जालौन डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश में है। जब कल्पी में बाबू वीर कुंवर सिंह मिलेंगे तो यही बाबू वीर कुंवर सिंह से तात्या टोपे मिलेंगे। अब देखो इसकी सुंदरता, तात्या टोपे मिलेंगे। जब तात्या टोपे मिलेंगे तो तात्या टोपे क्या करेंगे? इनकी बहादुरी की कथा सबको परिचित थी, और तात्या टोपे बोलेंगे कि हमारे साथ कानपुर में अंग्रेजों के साथ युद्ध करने चलिए। ये कानपुर में अंग्रेजों के साथ युद्ध करने चले जाएंगे और बहुत बहादुरी से युद्ध होता है। जब इनकी बहादुरी की चर्चा सब जगह हो जाती है तो लखनऊ का जो नवाब है शाह, इनको बोलेगा कि अंग्रेज हमें बहुत दिक्कत कर रहे, कर रहे हैं आजमगढ़ में, वहां पे आप थोड़ा हमें मदद कर दीजिए। बाबू वीर कुंवर सिंह आजमगढ़ चले जाएंगे और आजमगढ़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आजमगढ़ में बाबू वीर कुंवर सिंह अंग्रेजों को हरा देंगे। जब बाबू वीर कुंवर सिंह आजमगढ़ में अंग्रेजों को हराएंगे तो शाह इतना खुश हो जाएगा लखनऊ का कि इनको as a token, as a token of respect, as a token of love, इनको जो लखनऊ का शाह है बारह हजार रुपया कैश देगा, रोब ऑफ ऑनर देगा।
बाबू वीर कुंवर सिंह को रोब ऑफ ऑनर देगा, प्रतिष्ठा, इनकी प्रतिष्ठा में एक रोब ऑफ ऑनर करता है लखनऊ का शाह कि आपने मुझे आजमगढ़ पर जीत जीत दिलाई। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में अगर तुम देखोगे तो बहुत इंटरेस्टिंग चीज हो रहा है इस पूरे प्रोसेस में। अभी भी बाबू वीर कुंवर सिंह को क्या लग रहा है कि भाई हर जगह तो मैं जीत गया, आजमगढ़ पे जीत लिया, तात्या टोपे की मैंने कानपुर में मदद की, लखनऊ पे हमने शाह की मदद की, पर what about my Jagdishpur? Jagdishpur के बारे में क्या है? इन्हें पता है कि मैं जगदीशपुर से एस्केप किया हूं। जब जगदीशपुर से मैं एस्केप किया हूं तो अभी भी वहां पे अंग्रेजों का कब्जा है। अब ये लखनऊ से बैक करेंगे जगदीशपुर को रिक्लेम करने के लिए। Remind, let me remind you, ये रिक्लेम करना चाहेंगे, अपने जो पुश्तैनी जगह है उसको रिक्लेम करेंगे बाबू वीर कुंवर सिंह। रिक्लेम करने जब जाते हैं तो बलिया यूपी में एक जगह है, बलिया में एक भीषण युद्ध होती है। किसके साथ? अंग्रेज को पता चल जाता है, वो ली ग्रांड को भेजता है कि तुम इनसे युद्ध करो, और ली ग्रांड को यहां पे भारी शिकस्त मिलती है। जब शिकस्त मिलती है तो अंग्रेज की सेना बैक कर गई, ये जा रहे हैं जगदीशपुर को रिक्लेम करने। जब शिवपुर घाट को पार करना स्टार्ट करते हैं, ली ग्रांट की सेना का एक सैनिक है, उसका नाम है डगलस। ये डगलस इन पर बम फेंक देता है और डगलस के बम फेंकने से बाबू वीर कुंवर सिंह इंजर्ड हो जाते हैं। जब इंजर्ड हो जाते हैं तो उनका हाथ सेप्टिक हो जाता है और किंगवदित कहानियां ये हैं कि बाबू वीर कुंवर सिंह जब हाथ सेप्टिक हो जाता है, हाथ में बहुत ज़्यादा जख्म हो जाता है, तो तलवार से अपनी हाथ को काटते हैं और गंगा को जब पार करते हैं तो गंगा में अपनी हाथ को दान दे देते हैं। लेकिन the beauty of Babu Bir Kunwar Singh national hero इसलिए हैं क्योंकि ये रिक्लेम करते हैं। किस चीज को रिक्लेम करते हैं? जो आयर ने बैटल ऑफ बिबली बीबीगंज में इनको हराया है, जगदीशपुर को रिक्लेम करते हैं और फिर से इसके युवराज बन जाते हैं। इसलिए आप देखें कि बिहार के जितने लोग हैं, जो देश के लोग हैं, अपने आप अपनी हिस्ट्री को बाबू वीर कुंवर सिंह से एसोसिएट करना चाहते हैं, क्योंकि ये वो मर्द हैं जो 80 साल की उम्र में नेतृत्व लेते हैं। नेतृत्व से भले पहली बार में हारते हैं एसिमेट्री ऑफ आर्मी के कारण, उसकी संख्या ज़्यादा है, इनकी संख्या कम है। एस्केप करते हर जगह अपने लोगों की मदद करते हैं, आजमगढ़ में मदद करते हैं, तात्या टोपे को मदद करते हैं और अंत में जगदीशपुर को रिक्लेम कर लेते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब बाबू वीर कुंवर सिंह वहां पे रहते हैं तो होता क्या है, तो इनके भाई हैं अमर सिंह। इनके जो भाई हैं अमर सिंह, ये भी बहुत बहादुर आदमी हैं। ये क्या करते हैं कि जब बाबू वीर कुंवर सिंह एस्केप करके उत्तर प्रदेश में कैंप किए हुए हैं, ये अपना मोर्चा कैमूर हिल्स में संभाले हुए हैं। और ये गुरिल्ला वारफेयर के महारथी हैं बाबू अमर सिंह, जो इनके भाई हैं। और गुरिल्ला वारफेयर करके इतना उसको तंग करते हैं, इतना प्रताड़ित करते हैं कि अंग्रेजों का नाक में दम करके रखते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट इनका कंट्रीब्यूशन है, ये पैरेलल सेल्फ गवर्नमेंट बनाते हैं। कब बनाएंगे पैरेलल सेल्फ गवर्नमेंट? जब अंग्रेज जगदीशपुर पर कब्जा किया हुआ है और बाबू वीर कुंवर सिंह नहीं होते हैं, तो ये पैरेलल सेल्फ गवर्नमेंट बनाते हैं। और पैरेलल सेल्फ गवर्नमेंट का राजा किसको बनाते हैं? हरकिशन सिंह को। अब देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत में अभी तक तुम पैरेलल सेल्फ गवर्नमेंट किसके अंदर पढ़ते आ रहे हो? तुम क्विट इंडिया मूवमेंट के समय पैरेलल सेल्फ गवर्नमेंट पढ़ते आ रहे हो, जैसे उसमें चित्तू पांडे ने पैरेलल सेल्फ गवर्नमेंट बनाया बलिया में। तो जो क्विट इंडिया मूवमेंट का जो सबसे सिग्निफिकेंट एस्पेक्ट है कि पैरेलल सेल्फ गवर्नमेंट का निर्माण किए हैं, उस पैरेलल सेल्फ गवर्नमेंट की नींव और जो पहला एग्जाम्पल आपको बिहार में मिल जाता है और भी जगदीशपुर स्टेट में मिल जाता है, जब बाबू वीर कुंवर सिंह नहीं रहते हैं तो वो इनके भाई Amar Singh parallel self government बना देते हैं हरकिशन सिंह के अंदर। तो क्विट इंडिया मूवमेंट का जो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है वो आपको अठारह सौ सत्तावन में ही मिल जाता है बिहार के जगदीशपुर से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अमर सिंह इतने बहादुरी से लड़ते हैं, बाबू वीर कुंवर सिंह की जो मृत्यु होती है 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन पे, तो ये मोर्चा संभाल लेते हैं, ये राजा बनते हैं और अंग्रेजों से लड़ाई करते रहते हैं। तुम देखो कि दिसंबर अठारह सौ उनसठ में अंग्रेजों से लड़ते लड़ते ये नेपाल भाग जाते हैं वहां के जंगल में। लेकिन नेपाल का राजा है, उस राजा का नाम है राजा जंग बहादुर। ये अंग्रेजों को इंफॉर्मेशन देता है और बाबू अमर सिंह को अरेस्ट करवा लेता है नेपाल में। जब बाबू अमर सिंह अरेस्ट हो जाते हैं नेपाल में, तो इनको कहाँ पर लाया जाता है अंग्रेज? गोरखपुर जेल में लेकर आता है। जब गोरखपुर जेल में लेके आएगा बाबू, बाबू अमर सिंह को, तो फाइनल इनकी जो डेथ होती है वो 5 फरवरी 1860 को इनकी मृत्यु हो जाएगी। ये पूरा स्टोरी है बाबू वीर कुंवर सिंह, अमर सिंह का और अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्ट का। देखो एक और एरिया है जो बहुत क्वेश्चन पूछता है कि जब अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति होती है, कुछ फैक्ट देख लो जो बहुत इंपॉर्टेंट है। जब अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हो रही है उस समय देश का गवर्नर जनरल कौन है? तुम देखो तो पहले लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन से बासठ रहता है। लॉर्ड कैनिंग के बाद लॉर्ड एलिग्न आते हैं। जो एलिग्न है वो अठारह सौ बासठ से तिरसठ रहेंगे। एलिग्न के बाद लॉरेंस आएगा। इस पे हम लोग एक अलग वीडियो बनाएंगे। जो लॉरेंस हैं वो 64 टू 69 रहेंगे, तुमको एक फेयर आइडिया के लिए दे रहे हैं। पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है लॉर्ड कैनिंग। जो कैनिंग है ये संतावन के समय में वाइसराय हैं। तुम देखो लॉर्ड कैनिंग का कंट्रीब्यूशन क्या है। तुम पहला देख लो ना कि ये डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो है कौन लेकर आया है? डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स डलहौजी लेकर आया है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को लॉर्ड कैनिंग क्या करेगा? रिपील करेगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इसका है, हम लोग साथ में एक जगह पढ़ लेते हैं। दूसरा इसका एक कंट्रीब्यूशन बहुत अच्छा है कि लॉर्ड कैनिंग ने यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा, मद्रास और बॉम्बे की स्थापना करते हैं। जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है तो अंग्रेज सोचते हैं कि आखिर में कुछ ना कुछ तो अब करना होगा। जब कुछ ना कुछ करना होगा तो अठारह सौ अंठावन की एक्ट लेकर आते हैं। उस अठारह सौ अंठावन के एक्ट में क्या कहा जाता है कि अब जो है क्राउन भारत को रन करेगा और जो गवर्नर जनरल अठारह सौ सत्तावन तक कहे जाते थे, गवर्नर जनरल का नाम चेंज करके वाइसराय कर दिया जाता है। ये सिंबॉलिक मूव है, इसमें वाइसराय का मतलब ये होता है कि अब क्राउन भारत को रूल कर रहा है। तो अगर तुमसे क्वेश्चन पूछता है, अठारह सौ अंठावन में होता है कि who was the last governor general of India, the last governor general of India was Canning. अगर पूछता है कि who is the who is the first viceroy of India, who was the first viceroy of the India, उसका भी आंसर हो जाएगा कैनिंग, क्योंकि संतावन से बासठ में है, संतावन तक ये आपको क्या है, गवर्नर जनरल है, अंठावन की एक्ट आ जाएगा तो यही गवर्नर जनरल को आप वाइसराय बोलते हैं। तो Lord Canning was the last governor general of India and the first viceroy of India. अब देखो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर तुम देखोगे बहुत हिस्टोरियन का डिफरेंट व्यूज है। कुछ हिस्टोरियन कहेगा कि ये नेशनल मूवमेंट है, कुछ हिस्टोरियन कहेगा कि ये म्यूटिनी रिवोल्ट है। तो हमारे स्टेट पीसीएस में, आपके स्टेट पीसीएस में कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछ लेता है कि कौन हिस्टोरियन क्या कहता है, तो we should have a fair idea कि कैसा भी क्वेश्चन रहे हम लोग उसको हिट करें, उसको हम लोग मार लें। तो देखो कुछ हिस्टोरियंस का क्या कहना है जो अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्ट के बारे में। एक हिस्टोरियन है आरसी मजुमदार, जिसका आप लोगों ने नाम सुना होगा, तो इनके, इनका क्या ओपिनियन है 1857 के रिवोल्ट के बारे में हमें पता होना चाहिए। आरसी मजुमदार क्या कहते हैं? आरसी मजुमदार का यह कहना है कि 1857 revolt lacked national feeling, hence it was a mutiny revolt. इनका कहना है कि सब लोग अपने अपने इशू के लिए लड़ रहे थे, ठीक है, झांसी की रानी अपने लिए लड़ रही हैं, बाबू वीर कुंवर सिंह अपने लिए लड़ रहे हैं, तात्या टोपे अलग लड़ रहे हैं, बेगम हजरत महल अलग लड़ रही हैं, कोई नेशनल फीलिंग नहीं है, it was a local revolt, mutiny revolt है, ये आरसी मजुमदार का कहना है। वहीं पर बहुत बड़े हिस्टोरियन है, बहुत बड़ा नाम है अशोक मेहता, डॉक्टर अशोक मेहता। डॉक्टर अशोक मेहता एक किताब लिखते हैं, उस किताब का नाम है ग्रेट रिबेलियन। ये बहुत सुंदर किताब है, आप इसको पढ़ सकते हैं। ग्रेट रिबेलियन, मैंने पढ़ा है इस किताब को, ग्रेट रिबेलियन। ग्रेट रिबेलियन में डॉक्टर अशोक मेहता कहते हैं कि it was not a mutiny revolt, it was a national rebellion. इनका क्या तर्क है? इनका तर्क ये है कि पूरा उत्तर प्रदेश, पूरा बिहार, सब लोग अंग्रेजों के जो कर्म है उससे बहुत व्यथित हैं और एक नेशनल रिवोल्ट है, इसका एक नेशनल कलर है, इसको आप म्यूटिनी रिवोल्ट कहना इतने बड़े आंदोलन को नीचा दिखाने के बराबर है। And he is having his own sets of logic. अगर इसी कड़ी में देखेंगे तो आरसी मजुमदार का क्या कहना है, ये तो कह रहे हैं कि भाई ये लोकल रिवोल्ट है, पर इसी कड़ी में मेहता जी की ही कड़ी में अगर आप देखते हैं तो एक और बहुत बड़ा नाम है, उनका नाम है डॉक्टर एस एन सेन।
डॉक्टर एस एन सेन का क्या कहना है? डॉक्टर एस एन सेन कहते हैं कि initially it started as a fight of religion, समझ रहे हो ना, वो जो सुअर का चमड़ा उस तरह का आपका जो बुलेट है उसके लिए it, it started as fight of religion but ended as war of independence. एक रिलीजन के, एक धर्म के नाम पर लड़ाई स्टार्ट होती है, पर ये एक नेशनल रोल ले लेती है, वार ऑफ इंडिपेंडेंस ले लेती है। ये अठारह सौ सत्तावन से रिलेटेड अगर बिहार का जितना भी आपका प्रश्न आता है, you should be in position to answer them. इस पे हम लोग प्रैक्टिस सेट शाम में लेकर आएंगे, आप उसको एक बार ट्राई कर लेंगे तो मुझे नहीं लगता कि एक भी क्वेश्चन आपसे छूटेगा। Thank you very much, this is all. Rohit here. आज हम लोग Modern History of Bihar उसको स्टार्ट करते हैं, Modern History को, और हम लोग देखेंगे कि हमेशा Modern History बहुत ही जो बिहार वाला जो सेगमेंट है, टोटल अगर आप बिहार का bpsc वगैरह में प्रश्न देखें तो बिहार स्पेशल से 25 क्वेश्चन होते हैं यूजुअली, और उस 25 क्वेश्चन में a large chunk of the questions जो होता है कम से कम 15 क्वेश्चन के आसपास Modern History of Bihar से रिलेटेड होता है। तो इस एरिया को किसी भी कीमत पे आपको बहुत ही स्ट्रॉन्ग कर लेना है ताकि प्रश्न बन जाए। उसी सीरीज में हम लोग Modern History of Bihar start करने वाले हैं। तो जो Modern History of Bihar हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक करेंगे। उसमें हम लोग नेशनल हिस्ट्री को थोड़ा सा उसका रेफरेंस लेते हुए बिहार में उसके करस्पॉन्डिंगली क्या हुआ है उस पर हमारा ध्यान रहेगा। याद रखिए कि बिहार फोकस पे रहेगा कि बिहार में उस समय क्या होता है। अठारह सौ सत्तावन वाली क्रांति, इसको हम लोगों ने बहुत डिटेल के साथ आपको लेक्चर वन जो अपने प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो लेक्चर वन के रूप में Modern History वाले जो हिस्ट्री ऑफ, अ, Modern History वाले सेगमेंट में मिल जाएगा, पहले उसको कर लीजिए, बाकी आज वाला लेक्चर टू है। अब देखिए आज का आउटलाइन क्या है, ब्रीफ आउटलाइन हमारा लेक्चर का क्या है। तो आज हम वहाबिज्म इन बिहार को पढ़ेंगे कि बिहार में वहाबी मूवमेंट कैसा रहा है। आप देखिए कि आईएनसी इन बिहार, हमेशा आपको यहां से प्रश्न मिलेगा आईएनसी इन बिहार से। उदाहरण के तौर पर आप देखिए ये क्वेश्चन है कि where was the first Congress session in Bihar held. ये 66 तक का आपका क्वेश्चन है, छियासठवीं का क्वेश्चन है, कब हुआ है? ऑप्शंस आर पटना, गया, मुजफ्फरपुर, दरभंगा। याद रखिए कि जी बहुत लोगों ने इस क्वेश्चन को गलत किया है। ये प्रश्न बहुत सिंपल है पर बहुत लोगों ने इसको गलत किया है। इसलिए बहुत लोगों ने गलत किया है क्योंकि लोगों ने फैक्ट को रटा है।
अगर फैक्ट को रटने के बजाय अगर आप फ्लो में पढ़े होते कि कैसे कैसे फ्लो हुआ है हिस्ट्री का, तो आपको मज़ा भी आता और प्रश्न भी सही होता। हमारी कोशिश रहेगी कि आपको एक फ्लो दे दें और आप इस तरह के सवाल को एकदम चवन्नी भर का समझ के एग्जाम में सही करके आए। इस प्रश्न का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए लेट अस स्टार्ट। जो वहबीज़म इन बिहार है, तो आप वहबीज़म का फेज देखेंगे कि पूरे देश में जो वहबीज़म का फेज चलता है वो मोटा मोटी 1822 से 1868 का फेज है। वहबीज़म है क्या? वहबीज़म का देखिए पूरे देश में वहबीज़म अपने बिहार के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहबीज़म का पूरे देश में दो सेंटर है। एक सेंटर उसका था सीताना और दूसरा जो उसका सेंटर था वो था पटना। क्योंकि पटना उसका एक इंपॉर्टेंट सेंटर है तो bpsc के लिए ये सेंटर ऑफ इंटरेस्ट हमेशा होता है। सीताना कहाँ है? Present day Pakistan, Multan province में है सीताना। तो इसके मात्र दो इंपॉर्टेंट सेंटर हैं, सीताना और पटना। और आप ध्यान रखिए इस चीज़ को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये वहाबिज्म इतना इंपॉर्टेंट हो गया कि ये सीताना में एक इंडिपेंडेंट स्टेट की घोषणा कर देता है और उस इंडिपेंडेंट स्टेट का नाम है दारुल हर्ब। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो इंडिपेंडेंट स्टेट का सीताना वाला एरिया में नाम रखता है उसका नाम रखता है दारुल हर्ब। अब आपके जहन में पहला प्रश्न ये आ रहा होगा कि पहले आप मुझे ये बताइए कि वहबीज़म है क्या। देखिए, मैं उससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि आज जो भी मैं आपको स्टोरी नुमा स्ट्रक्चर बताऊंगा कि किस तरह का स्टोरी फ्लो कर रहा है, तो याद रखिएगा उसका रेफरेंस आप ये नहीं कहें कि मनगढ़ंत कहानियां हो सकती हैं आपकी। एक हंटर ने किताब लिखा है, हंटर ने एक किताब लिखा है, उस किताब का नाम है इंडियन मुसलमान। तो जो मैं आपको स्टोरी बता रहा हूं वो उसका रेफरेंस जो है ये किताब है। इस तरह की बहुत किताब हैं, पर ये किताब आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ध्यान देखिए कि वहबीज़म है क्या, क्या है वहाबी सेक्ट। जिस तरह से इंडियन ट्रेडिशन को पढ़ने के लिए जब आप भारतीय वैदिक ट्रेडिशंस पढ़ते हैं, वैदिक ट्रेडिशंस तो वही हैं, वैदिक रिचुअल्स वही हैं, पर आप देखेंगे कि वैदिक ट्रेडिशन के लिए बहुत सारे स्कूल ऑफ फिलॉसफी होते हैं। There are different schools of philosophy. जैसे स्कूल ऑफ फिलॉसफी होते हैं, जैसे आप देखें तो एक होता है, एक स्कूल ऑफ फिलॉसफी है उत्तर मीमांसा, कुछ लोग अलग तरीके से मानेंगे। एक स्कूल ऑफ फिलॉसफी है योगा, एक स्कूल ऑफ फिलॉसफी है न्याय, है ना। एक स्कूल ऑफ फिलॉसफी है उत्तर मीमांसा। ये वैदिक ट्रेडिशंस वही हैं, हमारे पुराण्स वही हैं, हमारे वेदास वही हैं, पर उसका इंटरप्रिटेशन डिफरेंट लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट तरीका से किया है, और वही जो इंटरप्रिटेशन डिफरेंट डिफरेंट इस हुआ है उसको आप स्कूल ऑफ फिलॉसफी के रूप में नाम देते हैं। अब ध्यान से देखिए, उसी तरह से एक अब्दुल वहाब हुए। अब्दुल वहाब जो हैं, ये अब्दुल वहाब हुए, इनका ये कहना है कि जो प्रॉफिट हैं, जो अल्लाह हैं, जो अल्लाह हैं, ये बहुत ही नेक इंसान हैं, वेरी बहुत ही चरित्रवान इंसान हैं, बहुत ही अच्छे आदमी हैं, इनकी फिलॉसफीज भी बहुत अच्छी हैं, पर ये भगवान नहीं हैं। He is not a deity. मतलब ये इनका जिस तरह से बुद्ध भगवान नहीं है, बुद्ध एक आदमी के रूप हैं, पर ये डेटी नहीं है। जो अल्लाह है, प्रॉफिट हैं, ये डेटी नहीं है, नेक इंसान है, इनके विचार बहुत अच्छे हैं। तो इन्होंने वो ग्रुप ऑफ थॉट, वो अब्दुल वहाब वाले लोग जो अल्लाह को भगवान मानने से मना कर देते हैं, वही वहब्स हैं और वही उनका एक सेक्ट है जिसको वहाबिज्म कहा जाता है। जो वहाबिज्म बेसिकली है, इसका जो मेन रोल रहा है वहाबिज्म का, तो आप पाएंगे कि वहाबिज्म का जो, जो सेक्ट है ये सोशल रिफॉर्मर हैं, ये समाज सुधारक लोग थे। पर आप जब later part of Indian history पढ़ेंगे तो आप अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ेंगे तो याद रखिएगा सोशल रिफॉर्मर से होते होते ये जब अंग्रेजों की जब अत्याचार देखता है, देखते हैं तो ये एक आर्म्ड रिबेलियन, हथियार बंद गिरोह, विद्रोह का रूप ले लेते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि they were basically the social reformer, but during 1857 they took the arms to fight against the Britishers and hence it took the shape of a armed rebellion. दूसरा इंपॉर्टेंट जो बात है वो <coughs> सॉरी, तो भारत में तो जो नेशनल लेवल पर, वर्ल्ड लेवल पर आप देखते हैं कि अब्दुल वहाब के ये सब फॉलोअर हैं, पर भारत में सैयद अहमद बरेलवी ऑफ राय बरेली इसके हीरो हैं। जो सैयद अहमद बरेलवी ऑफ राय बरेली हैं, ये भारत में इसके ध्वजारोहक हैं, इस सेक्ट के, इसी सेक्ट के वो लीडर हैं और इस सेक्ट का प्रचार प्रसार करते हैं। सैयद अहमद बरेलवी के अलावा और भी जो नेशनल लेवल पे आप देखेंगे कि नेशनल लेवल पे इस सेक्ट को फॉलो करने वाले जो लोग हैं वो हैं याहिया अली, दूसरे हैं हसमत दादा खान, तीसरे हैं अहमदुल्ला। ये अहमदुल्ला जो हैं बाद में डिप्टी कलेक्टर भी बनते हैं और अब्दुल रहीम। ये नेशनल लेवल पर आप देखेंगे कि वहाबिज्म जो है उसके लीडर्स हैं याहिया अली, हसमत दादा खान, मोहम्मद अहमदुल्ला और अब्दुल रहीम। पर चार बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर हैं वहाबिज्म के बिहार में, क्योंकि मैंने बताया कि पटना जो है इसका एक हब रहा है, और जो चार इंपॉर्टेंट लीडर हैं वो है बिलायत अली, इनायत अली, मोहम्मद हुसैन और फरहात अली। ये चारों बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर हैं पटना में। अब ध्यान से रखिए, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है और हमने आपको बताया कि ये आर्म्ड रिबेलियन का रूप ले लेगा, तो आर्म्ड रिबेलियन का जब रूप लेगा तो उन लीडर्स के खिलाफ अंग्रेज बहुत ही एग्रेसिव हो जाएंगे। टेलर उस समय कमिश्नर है बिहार का, और यही जो रिवोल्ट को दबा रहा है, यही रिवोल्ट को आरा में भी दबा रहा है। आप लेक्चर में पढ़ लीजिएगा अठारह सौ सत्तावन वाला। तो ये जो आर्म्ड रिबेलियन होता है इसको दबाया जाता है और वहाबिज्म को दबाने की, उसकी कमर तोड़ने की कोशिश होती है। और याद रखिए, ये जो नेशनल लेवल के लीडर्स हैं याहिया अली, दादा खान, इन लोगों को काला पानी का सजा होता है। जब काला पानी का सजा होता है तो इसी चीज़ को हम लोग अम्बेला अभियान कहते हैं। अम्बेला अभियान के तहत वहाबिज्म को कुच-, कुचल दिया जाता है और इनको अठारह सौ तिरसठ में काला पानी की सजा होती है। इस तरह से वहाबिज्म को अंग्रेजों ने दबा दिया। पर याद रखिएगा कि वहाबी सेक्ट के जो लोगों लोग हैं उन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो पटना वाला जो सेंटर है खूब मदद किया है और अंग्रेजों के साथ खूब बहादुरी से लड़ा है। नेक्स्ट, अब हम लोग इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में देखते हैं कि फॉर्मेशन ऑफ इंडियन नेशनल। अभी तक हमने आपको ये बता दिया कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बाबू कुंवर सिंह बहुत बहादुरी के साथ लड़ते हैं। अठारह सौ सत्तावन के बाद का जो एपिसोड है वहाबिज्म के रूप में आता है, उसको हम लोगों ने बिहार के परिप्रेक्ष्य में देख लिया, वो चार लीडर्स हैं। उसके बाद जो मेजर इंसिडेंट सत्तावन वगैरह के बाद होता है वो अठारह सौ पचासी है। क्यों ये इंसिडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अठारह सौ पचासी में आप ये पाना स्टार्ट करेंगे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हो जाएगी अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को। कहां पे स्थापना होगा? गोकुलदास, हम लोग नेशनल नहीं पढ़ रहे पर थोड़ा सा एक आइडिया हो जाए। गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में स्थापना होगा, बॉम्बे में, वहां पे होगा। कौन उसकी स्थापना करेंगे? उसके स्थापक हैं ए ओ ह्यूम।
ए ओ ह्यूम इसकी स्थापना करेंगे और गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में इसकी स्थापना हो जाएगी। याद रखिए कि जो पहला session of the Indian National Congress है किसके अंतर्गत होता है? डब्ल्यू सी बैनर्जी के अंदर होता है। जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो पहला सेशन होता है उसमें बहत्तर डेलीगेट आते हैं। याद रखिएगा कि वो सेशन होना कहाँ था? पूना में होना था, पर पूना में होता नहीं है क्योंकि पूना में एक बहुत बड़ी, जिस तरह से अभी कोविड का सिचुएशन है, प्लेग आ जाता है और पूना से शिफ्ट करके बॉम्बे किया जाता है। तो पहला डब्ल्यू सी बनर्जी बॉम्बे में होता है। जो सेकंड आईएनसी का जो सेशन है वो कलकत्ता में होता है। अच्छा, जब बॉम्बे में जो सेशन होता है इसमें बिहार के कितने डेलीगेट हैं? शून्य, जीरो बिहार के डेलीगेट्स हैं। जो कलकत्ता में सेशन होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का, उसमें आप ये पाते हैं कि इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? दादा भाई नौरोजी। जो कलकत्ता में जो सेशन है, इस टोटल सेशन में 431 लोग, 431 डेलीगेट पार्टिसिपेट करते हैं। इस टोटल डेलीगेट में 33 मुस्लिम होते हैं और उससे इंपॉर्टेंट है कि उसमें 31 डेलीगेट बिहार के होते हैं। अब मैं जो इतना आपको फैक्ट दे रहा हूं, आपके जहन में आ रहा होगा कि इतना फैक्ट देने का मतलब क्या है, 431, 33, 31, क्या ये फैक्ट आपको रटना है क्या? देखिए, आपको तैयार रहना होगा। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे तो ये 66 का क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वितीय सम्मेलन में कितने मुस्लिम प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। अब देखिए, अगर हम लोग थोड़ा सा तैयार रहें तो इसको हम लोग उत्तर दे सकते थे। इसका करेक्ट उत्तर जो है 33 है। चूंकि इस तरह का प्रश्न पूछा जा चुका है तो क्यों नहीं हम लोग थोड़ा सा तैयार रहें, तो उसमें दिक्कत क्या है? तो उसमें 31 सेकंड वाले में बिहार के थे, टोटल 431 हैं, और जो पहला वाला सेशन है उसमें बिहार के जीरो डेलीगेट रहे हैं। तो इस तरह से आपको पता होना चाहिए। अब ध्यान से देखिए, इंडियन नेशनल कांग्रेस की जब भी सभा होती थी तो यूजुअली वो तीन दिवसीय होती थी, 28 से 31 तारीख के बीच में होती थी, 28 से 31 दिसंबर के बीच में होती थी, यूजुअली तीन दिवसीय सब सभा होती थी। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में दो लोगों ने बहुत बड़ी-बड़ी बातें की हैं और उन दोनों के बारे में हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। एक जो है हर साल के अंत में होता था, इसको वार्षिक मेला कहा है। कौन, किसने इसको कहा है? यह वार्षिक मेला है, ये लाला लाजपत राय ने कहा है कि यह वार्षिक मेला है, यह नेताओं का एक वार्षिक सम्मेलन है, वार्षिक मेला है। और एक हैं अश्विनी कुमार दत्त। अश्विनी कुमार दत्त ने कहा है कि यह तीन दिवसीय तमाशा है।
ठीक है, किसने कहा है? अश्विनी कुमार दत्त ने कहा है कि ये जो तीन दिन का आप सम्मेलन करते हैं, कांग्रेस का जो सम्मेलन होता है वो तीन दिवसीय तमाशा है। अश्विनी कुमार दत्त बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के लिए। आप इनका रोल स्वदेशी मूवमेंट जो हम लोग आगे पढ़ेंगे उसमें मैं बताऊंगा। स्वदेशी मूवमेंट के समय इन्होंने एक समिति बनाई थी, उसका नाम है स्वदेशी बांधव समिति। जो स्वदेशी बांधव समिति है अश्विनी कुमार दत्त के द्वारा निर्मित समिति है। और इस स्वदेशी बांधव समिति का जो काम था वो काम ये था कि यह स्वदेशी को प्रोपोगेट करता था। स्वदेशी मूवमेंट के समय स्वदेशी का प्रचलन को बढ़ाता था और स्वदेशी यूज करने की बात करता था। तो अश्विनी कुमार दत्त ने इसको तीन दिवसीय तमाशा कहा था और वार्षिक मेला जो है आपका लाला लाजपत राय ने कहा। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी पता रहे तो कोई दिक्कत नहीं है। जब इंडियन नेशनल कांग्रेस का गठन हो गया तो याद रखिए, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस का पचासी में गठन हो गया है तो एक प्रश्न, ये तो हमने बता दिया आपको। जब गठन हो गया है तो याद रखिए 1908 में बिहार कभी पीछे नहीं रहा है और 1908 में पचासी में वहां पे हो चुका है, 1908 में बिहार प्रोविंशियल कांग्रेस कमेटी की गठन होती है। बिहार प्रादेशिक Congress committee, Bihar provincial Congress committee की गठन होती है। कहां पे गठन होगा? पटना में गठन होगा। कौन गठन करेगा? उसका नाम है नवाब सरफराज खान। जो 1908 में इसकी गठन होगी बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी की, उसकी जो पहली बैठक कहाँ होगी? पटना में ही गठन हुआ है, पटना में ही बैठक होगी। और किसके अध्यक्षता में बैठक होगी? उनका नाम है सर अली इमाम। याद रखिए ये दोनों नाम बहुत बड़े हैं, नवाब सरफराज खान का भी आप आगे पढ़ेंगे और सर अली इमाम का, ये दोनों बहुत बड़े नाम हैं कांग्रेस में और स्वतंत्रता संग्राम में बिहार से खूब लड़े हैं। अब आगे अगर आप ध्यान से देखें तो 1908 के बाद बिहार में कांग्रेस की स्थापना हो चुकी है। जब 1908 में बिहार में कांग्रेस की स्थापना हो चुकी है तो 1912 जो है ये एक बहुत बड़ा डेट है। 1912 दो मायने में बहुत बड़ा डेट है, क्योंकि 22 मार्च 1912 को बिहार का फॉर्मेशन है और 22 मार्च जो है बिहार दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो 1912 एक बहुत बड़ा डेट है और जब 1912 एक बहुत बड़ा डेट है तो बिहार में कांग्रेस की पहली बैठक होती है। कहां पे होती है? बांकीपुर, पटना। कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन है? सत्ताईसवां अधिवेशन है। बांकीपुर पटना में होता है। उन्नीस सौ आठ में बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी, बारह में बिहार का फॉर्मेशन होता है और बिहार का फॉर्मेशन होने के बाद बांकीपुर पटना में पहली कांग्रेस की बैठक होती है। इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, ये नाम आपको पता होना चाहिए। उस अध्यक्षता जिन्होंने किया उनका नाम है रघुनाथ मुधोलकर।
रघुनाथ मुधोलकर ने उसकी अध्यक्षता की। और जनरल सेक्रेटरी कौन थे? उसकी जनरल सेक्रेटरी हैं सच्चिदानंद सिन्हा। ये वही सच्चिदानंद सिन्हा हैं जिनको क्रिएटर ऑफ मॉडर्न बिहार कहा जाता है। इसके बारे में हम अगला लेक्चर में पढ़ेंगे कि बिहार का फॉर्मेशन कैसे होता है। इनको क्रिएटर ऑफ मॉडर्न बिहार कहा जाता है। और याद रखिएगा, जब संविधान सभा की जो पहली बैठक होती है 9 दिसंबर 1946 को, जो कि टेम्पोररी ही होती है, उसकी अध्यक्षता यही सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था। वो टेम्पोररी बाद में दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 की जो बैठक होती है वो बाबू राजेंद्र प्रसाद के अंदर होती है। तो यहाँ से एक फैक्ट हो गया कि 1912 वाला जो पटना में बैठक होती है वो आर मुधोलकर के नेतृत्व में होती है। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। तो पहली बैठक 1912 में, अगर आपको ये पता होना, और देखिए दूसरी बैठक जो कांग्रेस की बिहार में होती है वो 10 साल बाद, 1912 मतलब 1922। 1922 में जो बैठक होती है कहां पे होती है? 1922 में बैठक एक गांव है तेनई। कहां पे है वो गांव? गया में है। कौन उसकी अध्यक्षता करेगा? उसकी अध्यक्षता जो करेंगे उनका नाम है सी आर दास। जो चितरंजन दास हैं ये बहुत बड़े वकील हैं और याद रखिएगा यही सी आर दास को आप देशबंधु बोलते हैं। और ये जो सी आर दास हैं ये पॉलिटिकल गुरु किसके हैं? सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस इनको अपना पॉलिटिकल गुरु मानते हैं। इन्हीं के नेतृत्व में 10 साल बाद जो बैठक होती है वह पटना में हो, सॉरी वो गया में होती है। गया के तेनई विलेज में बैठक होती है। और ये कौन सा बैठक है? वो सत्ताईसवां बैठक था। तो ये thirty seventh session of Indian National Congress है। पर यह बैठक इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? अगर इस बैठक को आप देखेंगे तो अगर आप मुझसे पूछें तो मेरे हिसाब से अगर देश में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कांग्रेस की कोई बैठक होती है तो उसमें 1922 वाला कांग्रेस सेशन एट गया है। क्यों? अगर आप परिप्रेक्ष्य में चीज़ों को देखें तो आप देखिए नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का क्या है हालचाल। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चौरी चौरा हो चुका है। जब चौरी चौरा का इंसिडेंस हो चुका है, गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विथड्रॉ कर लिया है। उससे एक और डेवलपमेंट नेशनल लेवल पे देखे, 1919 में क्या हो रहा है? मॉन्टगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आ चुका है। जब मॉन्टगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आ चुका है, इसका मतलब देश में इनडायरेक्ट इलेक्शन का प्रावधान है।
जब इनडायरेक्ट इलेक्शन है और 1919 में ऐसा हो चुका है, चौरी चौरा के समय पूरा देश अभी गांधी जी विथड्रॉ कर चुके हैं, देश में एक वैक्यूम क्रिएट हो गया है, उस समय बैठक होती है गया में। और जब बैठक गया में होती है तो चितरंजन दास कहते हैं कि हम लोगों को यहीं पर गया में प्रस्ताव लेके आते हैं कि हम लोगों को इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहिए। पर जब इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने की बात करते हैं, यहाँ पे इनका प्रस्ताव हार जाता है और यहाँ पे कांग्रेस में दो गुट बन जाता है, एक है नो चेंजर्स और दूसरा है जो इलेक्शन को प्रोपोगेट कर रहे हैं। नो चेंजर्स कौन है? वो गांधी जी को फॉलो करने वाले लोग हैं, राजेंद्र प्रसाद हैं, अनुग्रह बाबू हैं, इस तरह के बड़े-बड़े नाम हैं, जवाहरलाल नेहरू हैं। ये कह रहे हैं कि नो चेंजर्स हैं। नो चेंजर्स मतलब क्या हुआ कि अभी हमारी जो जनता है वो तैयार नहीं हुई है। किस चीज के लिए? नॉन वायलेंस, नॉन वायलेंट रूप से आंदोलन करने के लिए हमारी जो जनता है वो तैयार नहीं है, उसको तैयार करने की जरूरत है। क्योंकि चौरी चौरा इंसिडेंट्स में आपको पता होगा कि ये एक वायलेंट मूवमेंट था और गांधी जी ने विथड्रॉ किया था। पर कुछ लोगों उन्होंने कहा नो चेंजर्स का ये कहना था कि आप समाज सुधार की बात करें, लोगों को तैयार करें। पर एक ग्रुप ऑफ थॉट जो था चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, इनका कहना था कि चूंकि इनडायरेक्ट इलेक्शन का प्रावधान है, हमें, हमें जाना उन्नीस सौ उन्नीस में, सॉरी 1919 में हमें जाना चाहिए और चीज़ों को अपने अनुकूल मोड़ना चाहिए। और यही पे इलेक्शन तो इसी, और यहाँ पे आप ये पाते हैं कि जब उनका प्रस्ताव गिर जाता है तो 1923 में कहाँ पे, इलाहाबाद में एक नई पार्टी का गठन होता है। उस पार्टी का नाम है कांग्रेस स्वराजिस्ट और कांग्रेस स्वराज पार्टी, इसको स्वराजिस्ट भी कहा जाता है। जब कांग्रेस स्वराजिस्ट पार्टी बनती है तो याद रखिए कांग्रेस स्वराजिस्ट <coughs> सॉरी का जो प्रेसिडेंट होते हैं वो कौन होंगे? चितरंजन दास। इसके जनरल सेक्रेटरी कौन होंगे? मोतीलाल नेहरू। जो कांग्रेस स्वराज पार्टी है जिसको आप स्वराजिस्ट कहते हैं, इसको बिहार में कौन लीड कर रहा है? तो बिहार के पहले मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री श्री, जो बिहार के जो पहले श्री कृष्णा सिंह, एक सेकंड, सॉरी, श्री कृष्ण सिंह पहले मुख्यमंत्री जो बिहार के हैं वो इसको लीड कर रहे हैं। तो यहीं पर आप देखिएगा जब बाद में बिहार हिस्ट्री पढ़ेंगे तो श्री कृष्ण सिंह किस कैंप के हैं? वो मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास वाले कैंप के हैं। और नो चेंजर्स वाले कैंप के कौन हैं? राजेंद्र प्रसाद हैं, अनुग्रह नारायण सिंह हैं, ब्रजकिशोर प्रसाद हैं। इन लोग अभी गांधी कैंप के हैं। पर याद रखिएगा ये जो स्वराजिस्ट पार्टी है, ये Swarajist party was not a party outside the ambit of the Congress, it used to be in the Congress. ये कांग्रेस का ही विंग है।
ये वो कांग्रेस का विंग है, यूनिट है जो इलेक्शन लड़ना चाहता है। चीज को आप समझें, ऐसा मत आप समझिएगा कि जो, जो कांग्रेस स्वराज जिस पार्टी है ये कंप्लीटली अलग पार्टी है मुस्लिम लीग की तरह, बिल्कुल भी नहीं। Congress Swaraj party is a party within the Congress जो इलेक्शन लड़ेगा, और जो लोग नहीं लड़ना चाहते हैं वो तो नो चेंजर्स हैं, वो सामाजिक सुधार की बात करेंगे। इस तरह से आपको हमने पूरा बता दिया formation of Indian National Congress और उसका बिहार में क्या होता है। जब 1885 में आता है तो याद रखिएगा दो और, जब इंडियन नेशनल कांग्रेस की बैठक हो जाती है 1885 में, सॉरी, उसके द्वारा बहुत सारा प्लेज लिया जाता है और लोगों को अवेयर किया जाता है। <coughs> सॉरी, उसके तहत बिहार में दो मेजर ऑर्गेनाइजेशन होते हैं जो नेशनल और नेशनलिज्म को बढ़ावा देना चाहते हैं, ठीक है। वो दोनों जो विंग हैं वो दोनों दरभंगा में थे। एक जो विंग बनता है वो 1901 में बनता है और एक जो है, याद रखिएगा बिहार के लिए इंपॉर्टेंट है, 1909 में बनता है। ये बनता है, दोनों दरभंगा में है, सरस्वती एकेडमी, और 1909 में बनता है बॉयज एसोसिएशन, दोनों दरभंगा में है। 1901 में जो सरस्वती एकेडमी बनता है उसके फाउंडर हैं कमलेश्वरी चरण सिन्हा, और जो बॉयज एसोसिएशन बनता है इसके जो फाउंडर हैं उनका नाम है सूर्यदेव नारायण वर्मा। सूर्यदेव नारायण वर्मा। इनका काम क्या है इन दोनों ऑर्गेनाइजेशन का? बच्चों में, युवाओं में राष्ट्र प्रेम, राष्ट्र प्रेम की भावना को उजागर करना, उद्गार करना। आप एक चीज़ ये पाइएगा, अगर पूरे डिस्कशन को आप देखेंगे तो दरभंगा भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बेल्ट रहा है उस समय स्टार्टिंग में। इसके पीछे कारण क्या है? आप एक तो आप इसको देखिए कि दरभंगा जो है it was in the close proximity to Bengal. Bengal पूरा हब बना हुआ है, जो बंगाल अपना है पूरा हब बना हुआ है राष्ट्रवाद का, पूरा नेशनलिज्म वहां पर पीक पर है। क्योंकि दरभंगा क्लोज प्रॉक्सिमिटी, अगर आप दरभंगा का मैप देखेंगे तो नॉर्थ बिहार में, इस north, north eastern part of Bihar में पड़ता है, तो ये बंगाल से इसके नज़दीक होने के कारण एक बहुत बड़ा हब बन जाता है दरभंगा। और याद रखिएगा यहाँ पे बहुत बड़े राज दरभंगा परिवार हुए, जो राजा हुए, राज दरभंगा स्टेट बनता है और उस तरह के लोग बहुत धनी रहते हैं और वो राष्ट्रहित को, चूँकि अंग्रेज़ों से वो त्रस्त आ चुके हैं, तो वो फंडिंग करना भी स्टार्ट करते हैं और इस तरह के एसोसिएशंस को चलाते हैं परोक्ष रूप से। तो दरभंगा एक इंपॉर्टेंट हब भी रहा है बिहार में, पटना, दरभंगा वगैरह, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब अगले लेक्चर में हम लोग स्वदेशी मूवमेंट से स्टार्ट करेंगे और उसके बाद फॉर्मेशन ऑफ बिहार देखेंगे और इस तरह से ख़त्म करेंगे। Thank you very much. आज हम लोग लेक्चर थ्री स्टार्ट करते हैं Modern History का। जो लेक्चर थ्री है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसमें आज हम लोग इस एरिया से हमेशा आप बिहार के bpsc में देखेंगे कि प्रश्न पूछे जाते हैं। Brief outline of the course है कि आज स्वदेशी मूवमेंट बिहार में कैसे प्रोग्रेस करता है उसको कवर करेंगे। रिवॉल्यूशनरी नेशनलिज्म बिहार में कैसे हुआ, क्या हुआ, कहाँ पर हुआ, इसको देखेंगे और फॉर्मेशन ऑफ बिहार देखेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हर साल इस एरिया से प्रश्न पूछे जाते हैं। पहले हम लोग स्वदेशी मूवमेंट को स्टार्ट करते हैं कि स्वदेशी मूवमेंट कैसे होता है, क्या होता है। आपको पहली बात पता होना चाहिए कि जो स्वदेशी मूवमेंट है वो अंग्रेजी को द्वारा डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को फॉलो करने के लिए किया गया है। डिवाइड एंड रूल पॉलिसी का एक क्लासिक एग्जांपल स्वदेशी मूवमेंट आपको दिखता है। स्वदेशी मूवमेंट में होता क्या है? स्वदेशी मूवमेंट एक एंटी पार्टीशन मूवमेंट के रूप में स्टार्ट होता है। कौन इसको स्टार्ट करते हैं? जो देश के मॉडरेट लीडर्स हैं वो स्टार्ट करते हैं। क्यों स्टार्ट करते हैं? जो बंगाल रहता है, बंगाल का डिवीजन किया जाता है। आपको पता होना चाहिए कि देश के स्वतंत्रता संग्राम में बनार, बंगाल जो है एक एपी सेंटर के रूप में काम किया है और सारा आंदोलन की जो नींव है, जड़ है, यहीं से संचालित होती थी और यहीं रहती है। तो बंगाल का डिवीजन किया जाता है। बंगाल के डिवीजन के पीछे के अंग्रेज सरकार, अंग्रेजी हुकूमत कहती है कि यह एडमिनिस्ट्रेटिव ईज के लिए किया जा रहा है, पर सच्चाई है कि हिंदू और मुस्लिम को दो अलग-अलग, उनके दो हितों को बताया गया है कि आप दोनों का हित अलग है और हिंदू और मुस्लिम में एक डिवाइड पैदा करने के लिए किया गया है। चूंकि बिहार का हिस्ट्री है तो हम लोग ज़्यादा उस पर नहीं जाएंगे। तो डिवाइड एंड रूल का अगर क्लासिक एग्जाम्पल कहीं है तो वो एंटी पार्टी, वो आपको बंगाल का विभाजन है। उस बंगाल का विभाजन रोकने के लिए मॉडरेट लीडर्स ने एंटी पार्टीशन मूवमेंट स्टार्ट किया। आपके जहन में कभी जब एक प्रश्न आता होगा कि एंटी पार्टीशन मूवमेंट है, बाद में आप किताब में देखते होंगे कि इसी को आप स्वदेशी मूवमेंट कहते हैं, फिर बाद में आप कहीं देखते होंगे कि इसको आप बॉयकॉट मूवमेंट कहते हैं। तो प्रश्न ये उठता है कि वही एक मूवमेंट जो एंटी पार्टीशन मूवमेंट है कैसे स्वदेशी मूवमेंट बनता है, बाद में कैसे बॉयकॉट मूवमेंट बनता है। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा कि यह मूवमेंट जो है एंटी पार्टीशन मूवमेंट के रूप में स्टार्ट होता है, पर जब अंग्रेजी हुकूमत जो मॉडरेट लीडर्स हैं इनके डिमांड को निगलेक्ट करता है, जब इनके डिमांड को नेग्लेक्ट किया जाता है तो यह जो मूवमेंट है स्वदेशी मूवमेंट का रूप ले लेता है और लोग बोलते हैं कि हम अब स्वदेशी चीज का खपत करेंगे। और जब अंग्रेजों ने अत्याचार करना स्टार्ट कर दिया, इसके बाद आप देखेंगे कि अंग्रेजों ने इन पर फोर्स करना, फोर्स और अत्याचार करना स्टार्ट करता है, तो यह स्वदेशी मूवमेंट बॉयकॉट मूवमेंट का रूप ले लेता है। जब एट्रोसाइट्स करना स्टार्ट होता है, अत्याचार करना, जो क्रांतिकारी हैं, जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, जब उन पे एट्रोसाइट्स होना स्टार्ट होता है तो यही anti partition movement later part में बॉयकॉट मूवमेंट का रूप ले लेता है। <coughs> सॉरी, तो आपको ये पता होना चाहिए कि यही चीज है, एंटी पार्टीशन मूवमेंट को ही आप स्वदेशी मूवमेंट कह रहे हैं, वही बाद में बॉयकॉट मूवमेंट बनता है। ये तीन चरण से गुजरता है और ये तीन चरण क्यों होता है ये आपको अच्छे से पता होना चाहिए। अब आप देखें कि बंगाल का विभाजन अनाउंस कब होता है। बंगाल का विभाजन 19 जुलाई 1905 को अनाउंस किया जाता है, पर इंप्लीमेंट कब होता है? तो इंप्लीमेंट आपको 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन इंप्लीमेंट किया जाता है। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि आखिर में जब स्वदेशी मूवमेंट चल रहा है, जब स्वदेशी मूवमेंट हो रहा है, तो कौन भारत में उसको लीड कर रहा है और कौन लंदन में इसको लीड कर रहा है? तो याद रखिएगा उस समय कर्जन भारत का वाइसरॉय रहा है और Herbert Risley secretary of state रहे हैं। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट क्या है? वहां की जो क्राउन है उसको इतना टाइम थोड़ी है, उसके तो बहुत सारे गुलाम देश थे, तो उसमें एक आदमी को वो असाइन करती थी कि जो भारत की चीज को, भारत के अफेयर्स को डील करेगा, वो थे <laughs> हर्बर्ट रिजली, सॉरी हर्बर्ट रिजली। तो ये थोड़ा सा पता होना चाहिए। अब हम लोग सीधा घुसते हैं बिहार में जो स्वदेशी मूवमेंट भी। अच्छा, एक चीज और इसमें हम लोग देख लेते हैं, चूंकि ये डिवाइड एंड रूल पॉलिसी का था, डिवाइड एंड रूल पॉलिसी का एक क्लासिक उदाहरण है, तो टैगोर ने कहा कि तुम डिवाइड एंड रूल करना चाहते हो तो भारत में हम लोग उस दिन को, जिस दिन डिवीजन ऑफ बंगाल होता है, उसको राखी दिवस के रूप में मनाएंगे। क्यों? हिंदू और मुस्लिम एक दूसरे के कलाई पर राखी बांधेंगे, ये टैगोर का आइडिया था। अब यहां से इंपॉर्टेंट है कि बिहार में राखी दिवस कहां मनाया गया। याद रखिए, बिहार में राखी दिवस दरभंगा में मनाया गया। हमने पिछले लेक्चर्स में बताया है कि दरभंगा बहुत एक इंपॉर्टेंट सेंटर रहा है शुरू वाले एरा में, इसलिए इंपॉर्टेंट सेंटर रहा है कि it is because of its proximity, ये बंगाल के नज़दीक रहा है। तो बंगाल के अगर आप लोकेशन देखेंगे तो दरभंगा बंगाल के नज़दीक है, जब उसके नज़दीक है तो वहाँ से इन्फ्लुएंस्ड रहा है। यहाँ पे राज दरभंगा है, जो अंग्रेजों से विद्रोह करते हैं तो वो भी वहाँ के जो आंदोलन है उसको फंड करते थे, इसलिए दरभंगा एक इंपॉर्टेंट सेंटर के रूप में निकलता है। तो आपको ये चीज़ें थोड़ी सी पता होनी चाहिए। अब आप देखें कि बिहार को लीड कौन कर रहा है। स्वदेशी मूवमेंट बंगाल में जब चल रहा है तो बिहार में जो उसको लीड करने की जिसको जिम्मेवारी दी गई थी उनका नाम है सतीश चंद्र चक्रवर्ती। सतीश चंद्र चक्रवर्ती उसको लीड कर रहे हैं बिहार में। और याद रखिएगा कि बिहार में उन्नीस सौ बहुत सारे फिर इंस्टीट्यूशंस बनना स्टार्ट होते हैं, तो उस इंस्टीट्यूशन में आप देखेंगे कि 1904 में जब आप देवघर में आप जाते हैं तो देवघर में एक गोल्डन लीग का स्थापना होता है। आपके जहन में आ रहा होगा कि स्वदेशी मूवमेंट तो 1905 में है, उसके पहले देवघर में 1904 में, उस समय देवघर याद रखिएगा कि देवघर एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर रहा है। हम आगे भी पढ़ेंगे कि देवघर में आप देखेंगे तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की बिहार में जो नींव रखी गई थी वह देवघर की रोहिणी विलेज में रखी गई थी। आप बाद में देखेंगे कि देवघर में आप, अ, गणेश देउस्कर हम आगे उसको लेते हैं, वो एक देवघर एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर रहा है रिवोल्यूशनरी नेशनलिज्म का और संतावन की क्रांति का। और <coughs> सॉरी, तो देवघर में 1904 में ही गोल्डन लीग की स्थापना कर दी गई थी। और यह गोल्डन लीग का काम क्या था? यह स्वदेशी को प्रोपोगेट करता था कि स्वदेशी चीज का यूज करिए और स्वदेशी को करता था। याद रखिए स्वदेशी का जो प्रचलन है देवघर में पहले ही 1905 से पहले ही स्टार्ट हो चुका था। फिर आप देखते हैं कि 1906 में आप आते हैं तो बाबाजी ठाकुर दास जो हैं पटना में रामकृष्ण मिशन की स्थापना करते हैं। क्यों करते हैं? रामकृष्ण मिशन से राष्ट्रवाद, नेशनल रामकृष्ण मिशन की स्थापना होगी। और क्यों किया जाएगा? नेशनलिज्म के लिए, शिक्षा के लिए, शिक्षा का प्रसार के लिए। तो इस तरह से आप देखेंगे कि बिहार में ये मेजर डेवलपमेंट होना स्टार्ट करते हैं। और एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट है, जब बिहार में मेजर डेवलपमेंट को देखेंगे तो ये हैं हमारे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। इनको आप कभी जब अगर मेन हिस्ट्री पढ़ेंगे तो उसमें इनको सरेंडर नॉट बनर्जी भी कहा गया है, क्योंकि ये आईएएस की परीक्षा को क्वालिफाई करते हैं और अंग्रेजों द्वारा इनको प्रताड़ित कर कर बिना मतलब का नुक्स निकाल कर इनको हटाया जाता है। ये सर सुरेंद्रनाथ बनर्जी 1906 में स्वदेशी मूवमेंट के दरमियान उसको स्वदेशी का बढ़ावा देने के लिए मुंगेर का विजिट करते हैं। याद रखिएगा उस समय का सुरेंद्रनाथ बनर्जी बहुत बड़ा नाम है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी इसलिए भी बड़े नाम हैं कि यही सुरेंद्रनाथ बनर्जी हैं जो इंडियन नेशन एसोसिएशन, जो नेशनल हिस्ट्री का पार्ट पढ़ेंगे, उसके फाउंडर हैं। इंडियन नेशनल एसोसिएशन के फाउंडर हैं। तो इतना हम लोग के लिए काफ़ी होगा। अब आप ध्यान से देखिए, आपको एक दरभंगा वाला पता होना चाहिए। इंडियन नेशन सुरेंद्रनाथ बनर्जी 1906 में आते हैं। देवघर वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर प्रश्न bpsc पूछ चुका है, हम लोग और डिटेल में पढ़ लिए हैं। बाबा, बाबाजी ठाकुर दास वाला भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप तैयार रखिएगा। अब आप ध्यान में देखिए 1906 तक तो हम पहुंच गए हैं। अब नेशनल लेवल पे आप देखिए तो 1907 में अगर आप <coughs> पहुंचते हैं तो आप पाते हैं कि 1907 में क्या हो रखा है, सूरत स्प्लिट हो रखा है। 1907 में जो सूरत स्प्लिट हो रखा है उसमें होता बेसिकली क्या है, मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट, गरम दल और नरम दल अलग हो जाते हैं।
दोनों अलग हो जाते हैं, कहते हैं कि हम लोगों का रास्ता अब अलग रहेगा। तो इसकी सूरत स्प्लिट का थोड़ा सा आप देख ले कि जब सूरत स्प्लिट होता है तो उस समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन रहता है, तो रसबिहारी घोष रह-, रसबिहारी घोष रहते हैं। ठीक है, रसबिहारी घोष रहेंगे, उसकी अध्यक्षता करेंगे सूरत स्प्लिट का। और यहां पे आप देखें कि मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट अलग-अलग हो जाएंगे। <coughs> सॉरी, और ये बहुत अब इंपॉर्टेंट होगा। अब आप चीजों को परिप्रेक्ष्य में समझना स्टार्ट करेंगे, चीजों को कोरिलेट करना स्टार्ट करें। जब मॉडरेट क्या कह रहा है कि हमें शांति रूप से आजादी चाहिए, एक्सट्रीमिस्ट अब क्या कह रहा है कि अब हम बंदूक की दम पर लेंगे। अब आप आगे आप ये पाएंगे, एक मैं टर्म यूज करूंगा, अनुशीलन समिति। हो सकता है कि आपको पता हो, पर दोनों में अंतर समझना बहुत ही बारीक अंतर है। बहुत लोगों को ये नहीं पता है कि एक्सट्रीमिस्ट और अनुशीलन समिति में क्या अंतर है। तो याद रखिएगा, जो एक्सट्रीमिस्ट के नेता हैं ये कुछ नहीं हैं, ये थिंक टैंक हैं। और उसी विचारधारा को इंप्लीमेंट करने वाला जो विंग है वो है अनुशीलन समिति। अगर आप उदाहरण के तौर पर देखें तो आप एक आरएसएस है और एक भारतीय जनता पार्टी है। आरएसएस क्या है? आरएसएस एक विचारधारा को फॉलो करता है, एक आइडियोलॉजी को फॉलो करता है, वह राजनीति में नहीं है। इस आइडियोलॉजी को इंप्लीमेंट कौन करता है? बीजेपी इंप्लीमेंट करता है, इंप्लीमेंट करता है। उसी तरह से एक्सट्रीमिस्ट का आइडियोलॉजी है कि हम लोग अपनी ताकत के बलबूते अंग्रेजों को खदेड़ेंगे, और उसको इंप्लीमेंट कौन करेगा? अनुशीलन समिति इंप्लीमेंट करेगा। तो इन दोनों का अंतर आपको समझ में आना चाहिए। वैसे आपको हम बताते चले कि अनुशीलन समिति का फाउंड, जो फाउंडर 1902 में सतीश चंद्र बसु हैं। यह नेशनल हिस्ट्री का पार्ट है, पर मैंने आपको बता दिया। अब ध्यान दीजिए, सॉरी, अब ध्यान दीजिए, सूरत स्प्लिट हो चुका है। अंग्रेज अब क्या करेगा? एक तरफ मॉडरेट्स हैं और एक तरफ एक्सट्रीमिस्ट्स हैं। ठीक है, जब मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट हैं, अब अंग्रेज क्या करेगा कि मॉडरेट को भी खुश करना है और एक्सट्रीमिस्ट को यहां क्या करना है। अब एक्सट्रीमिस्ट अपनी ताकत दिखाना स्टार्ट करेंगे कि भाई अब देखो हम अपनी कुछ ताकत दिखाएंगे। मॉडरेट को खुश करने के लिए अंग्रेज क्या करेगा, ये तो बोल रहे हैं कि हमको नॉन वायलेंट तरीका से आजादी चाहिए। यहां पर आप देखेंगे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 लेके आएगा। इसी को आप मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स कहते हैं। जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 लेके आएगा तो इसमें उनको क्या देगा? एक लॉलीपॉप के रूप में अंग्रेज देगा और कहेगा कि अब आप इलेक्शन में पार्ट लीजिएगा। वो इलेक्शन जो रहेगा इनडायरेक्ट इलेक्शन रहेगा, पर मॉडरेट को यहाँ पे अंग्रेज शांत कर देगा। अब एक्सट्रीमिस्ट को अपनी ताकत दिखानी होगी कि अब हम अपनी ताकत से तुमसे आज़ादी लेंगे। तो एक्सट्रीमिस्ट इसी समय एक बहुत बड़ा कांड करते हैं और वो कांड अपने बिहार में होता है। उस कांड का नाम है मुजफ्फरपुर बॉम्ब केस।
ये उसके पीछे का बैकग्राउंड है। छह में सूरत सूरत स्प्लिट हो चुका है सात में, अब सूरत स्प्लिट सात में हुआ, अपनी ताकत एक्सट्रीमिस्ट दिखाएंगे और एक्सट्रीमिस्ट ताकत बिहार के मुजफ्फरपुर में दिखाते हैं। और याद रखिए हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अपना मुजफ्फरपुर बिहार में है। अब देखिए मुजफ्फरपुर बॉम्ब केस में होता क्या है। जब मुजफ्फरपुर बॉम्ब केस को आप देखेंगे तो मुजफ्फरपुर बॉम्ब केस 30 अप्रैल 1908 को दो योद्धाओं के द्वारा घटित घटना है। उन योद्धाओं का नाम है खुदीराम बोस और दूसरा बड़ा नाम है प्रफुल्ल चाकी। और ये दोनों बहुत बड़े नाम हैं और क्रांतिकारी इतिहास में इनकी जितनी प्रशंसा की जाए वो कम है। होता क्या है मुजफ्फरपुर बॉम्ब केस में, यहां पर एक आदमी है, उस आदमी का नाम है किंग्सफोर्ड, जज है, उस आदमी का नाम है किंग्सफोर्ड। ये जो जज है ये इतना बायस्ड आदमी है कि अगर कोई काम एक अंग्रेज कर रहा है और एक इंडियन कर रहा है तो इंडियन वाले को फांसी दे देगा, अंग्रेज को बरी कर देगा, जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स है उसको काला पानी का सजा दे देगा बिना मतलब का। तो ये बहुत ही बायस्ड जजमेंट देता था। अब एक्सट्रीमिस्ट को दिखाना है कि हम अंग्रेज को चैलेंज करेंगे, वो क्या कहते हैं कि वो डिसाइड करते हैं कि किंग्सफोर्ड की हम लोग हत्या करेंगे। कैसे किंग्सफोर्ड की हत्या करेंगे? तो हम बॉम्ब उन पर देंगे। वो बग्घी से जा रहे थे, पर दिक्कत क्या होता है कि जब बॉम्ब फेंकने जाते हैं तो गलती से कंफ्यूजन हो जाता है, ढेर सारी बग्घियां चल रही होती हैं, गाड़ियां चल रही होती हैं। बम फेंकना था, किंग्सफोर्ड इसमें जा रहा था, इसके पीछे एक गाड़ी चल रही थी, बॉम्ब इस पर फेंकना था, खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी कंफ्यूज हो जाते हैं और बॉम्ब इस वाली बग्घी पर फेंक देते हैं। तो मरना था किंग्सफोर्ड को, मर गया कोई और, और जो व्यक्ति मरा वो बहुत ही हिंदुस्तान के क्रांतिकारियों का हितैषी था और वो बहुत बड़ा वकील भी था। उस आदमी का नाम है पिंगले किनेडी। ठीक है, तो पिंगले किनेडी की वाइफ मर जाती हैं और इनकी बेटी मर जाती है, दोनों मर जाते हैं। याद रखिए कि इससे इतने आहत होते हैं कि प्रफु-, जो, अ, प्रफुल्ल चाकी हैं बहुत आहत होते हैं और प्रफुल्ल चाकी खुद का सुसाइड कर लेते हैं। इतने दुखी हो जाते हैं कि सुसाइड कर लेते हैं और खुदीराम बोस को फांसी लगती है और फांसी पर चढ़ते हैं 11 अगस्त 1908 को। ये जो मुजफ्फरपुर बॉम्ब केस है, इसकी जो बहादुरी इन योद्धाओं ने दिखाई थी, ठीक है उसमें कुछ मिस्टेक हुआ, पर पहली बार किसी ने अंग्रेजों को चैलेंज किया और उस चैलेंज की उसकी प्रशंसा जो है शांति स्वरूप नारायण ने अपनी एक पत्रिका लिखते थे, उस पत्रिका का नाम था स्वराज। इन योद्धाओं की बहादुरी की चर्चा की स्वराज पत्रिका में और फिर इन पर फाइन इनको किए, फाइन किया गया और फिर इनको जेल में भी डाला गया। तो ये मुजफ्फरपुर बॉम्ब केस की पूरी <coughs> घटना है। चूंकि अभी हम रिवोल्यूशनरी नेशनलिज्म पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा और आपको बताते चले, यहाँ पर देवघर हमेशा से एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर रहा है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की जो पहली चिंगारी है वो देवघर के रोहिणी विलेज से हुआ है। देवघर उस समय बिहार का पार्ट था, वो बाद में अभी झारखंड में चल गया है, जो बाबा धाम के लिए बहुत फेमस है। देवघर में जो आप अगर पाएंगे तो यहाँ पर एक बहुत बड़े क्रांतिकारी नेता हुए सखाराम, आपने नाम सुना होगा, सखाराम गणेश देउस्कर। ये बहुत बड़ा नाम है। जब सखाराम गणेश देउस्कर देवघर वाले सेंटर को लीड करते थे, देवघर वाले अनुशीलन समिति को लीड करते थे, सखाराम गणेश देउस्कर की एक किताब है दसेर कथा, और ये बहुत फेमस किताब है दसेर कथा। तो सखाराम गणेश देव गणेश देउस्कर की किताब है दसेर कथा, और ये देवघर वाले अनुशीलन समिति सेंटर को लीड करते थे। इसी बीच एक क्रांतिकारियों के बहुत बड़े फेमस हुए सचिंद्रनाथ सन्याल। सचिंद्रनाथ सन्याल बहुत बड़े फेमस लीडर हुए क्रांतिकारियों के, एक्सट्रीमिस्ट के। इन्होंने अनुशीलन समिति की गठन किया। कहाँ पे? पटना में गठन करते हैं। उन्नीस सौ तेरह में सचिंद्रनाथ सन्याल आकर गठन करते हैं और यहीं पर एक बीएन कॉलेज के स्टूडेंट रहते हैं, अभी भी बीएन कॉलेज है पटना में, बीएन कॉलेज पटना के स्टूडेंट हैं, उनका नाम है बंकिम चंद्र मित्रा। और बंकिम चंद्र मित्रा को पटना वाले अनुशीलन समिति का हेड बनाते हैं कि आप इसको लीड करिए। इस तरह से रिवोल्यूशनरी नेशनलिज्म बिहार में पीक पर रहता है और बिहार एक इंपॉर्टेंट सेंटर के रूप में निकलता है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट पर अगर हम लोग चले तो बहुत एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है जहां से भरपूर क्वेश्चंस आता है, उस सेगमेंट को आपको कर लेना है, वो है फॉर्मेशन ऑफ सेपरेट बिहार। जब फॉर्मेशन ऑफ सेपरेट बिहार देखेंगे तो कौन फॉर्मेशन होता है, कैसे फॉर्मेशन होता है, ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप फॉर्मेशन ऑफ बिहार का बात करते हैं तो उसका जो सबसे बड़ा नाम है उस आदमी का नाम है सच्चिदानंद सिन्हा। इनके नाम पे ढेर सारे बिहार में कॉलेजेस वगैरह भी हैं। सच्चिदानंद सिन्हा बहुत बड़े नाम हैं और सच्चिदानंद सिन्हा को क्रिएटर ऑफ मॉडर्न बिहार भी बोलते हैं। क्रिएटर ऑफ, ये bpsc में पूछा हुआ क्वेश्चन है और bpsc बहुत क्वेश्चंस को रिपीट करता है, तो आपको पता होना चाहिए he is a creator of modern Bihar. आखिर में इसकी फॉर्मेशन करते कैसे हैं, तो याद रखिए इसकी फॉर्मेशन की नींव अठारह सौ चौरानवे में लिखी जाती है। इसकी इबादत सचिन, सच्चिदानंद सिन्हा बैरिस्ट्री की पढ़ाई लंदन से करके आते हैं, तो इन्हें लगता है कि <coughs> सॉरी, सॉरी इन्हें लगता है कि बिहार का डेवलपमेंट बंगाल के साथ अटैच्ड नहीं हो पा रहा है और उसकी न्यू बिहार टाइम्स के रूप में रखते हैं और बिहार टाइम्स का गठन करते हैं, एक पत्रिका है, और बिहार टाइम्स जो है पत्रिका ये पहली बार पृथक बिहार सेपरेट बिहार, पृथक बिहार का डिमांड उठाता है। पृथक मतलब सेपरेट बिहार का, और उस पर आर्टिकल लिखना स्टार्ट करता है। जो बिहार टाइम्स है इसकी गठन सचिन, सच्चिदानंद सिन्हा ने अपने मित्र नंदकिशोर लाल, कृष्णा सहाय, महेश नारायण के साथ मिलकर करते हैं। याद रखिएगा, ये महेश नारायण पत्रकारिता के दुनिया में उस समय एक बहुत बड़ा नाम रहा है और महेश नारायण ये जो बिहार टाइम्स है इसके पहले एडिटर बनते हैं और ये तब सबसे बड़े लॉन्गेस्ट सर्विंग एडिटर रहते हैं। और आप पाएंगे कि 1907 में महेश नारायण मरेंगे और तब, तब तक ये लगातार एडिटर रहे हैं। और जो पृथक बिहार का जो स्लोगन है, जो पृथक बिहार स्लोगन देते हैं, वो महेश बाबू के द्वारा दिया जाता है, महेश नारायण के द्वारा दिया जाता है। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा इसके बारे में पता होना चाहिए। फिर ये जो बिहार टाइम्स जो पत्रिका है इसका फिर से नाम बदला जाएगा और इसका पूरा नाम को ही चेंज करके बिहार टाइम्स को 1906 में, 1906 में बिहार टाइम्स वाला जो अखबार है, देखिएगा जो मैगजीन वाला एरिया है वहाँ से bpsc हमेशा प्रश्न पूछता है, तो आप तैयार होइएगा। थोड़ा सा आपको बोरिंग भले लगे पर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 1906 में इसका नाम, पत्रिका का नाम बिहारी कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा पता होना चाहिए। 1907 में महेश नारायण मर जाएंगे और लॉन्गेस्ट सर्विंग एडिटर रहेंगे। अब क्या होता है कि 1906 में एक और बहुत बड़ा घटना होता है। उस समय बिहार बंगाल का पार्ट है और जब बिहार बंगाल का पार्ट है तो कलकत्ता में, जो बंगाल की उस समय राजधानी थी, तो कलकत्ता में एक बिहार स्टूडेंट क्लब था। उसकी अध्यक्षता कौन करते थे, उसके चेयरमैन कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, हमारे पहले राष्ट्रपति। तो जब ये देखे कि सच्चिदानंद सिन्हा डिमांड बिहार की बढ़ा रहे हैं, महेश नारायण, नंद किशोर लाल बड़े-बड़े नाम बढ़ा रहे हैं, तो 1906 में पटना में एक बिहारी छात्र सम्मेलन किया गया। बिहारी छात्र सम्मेलन किया गया। कहां पर किया गया? पटना में। कौन-कौन किए? राजेंद्र प्रसाद, सच्चिदानंद सिन्हा, एक और बहुत बड़ा नाम है मजहरुल हक। इनके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत बड़ा नाम है मजहरुल हक। तो इस तरह के लोगों ने मिलके एक पटना में बिहारी छात्र सम्मेलन करते हैं और यहाँ से जो सेपरेट बिहार है, मांग है, वो स्टूडेंट के द्वारा बहुत ही तीव्र रूप से उठकर सामने आती है। तो ये हमारा बैकग्राउंड हो गया। फिर आप पाते हैं कि जो बिहार का जो फॉर्मेशन है, फाइनल बिहार का फॉर्मेशन 22 मार्च 1912 को बिहार जो है बंगाल से अलग होता है और बिहार उड़ीसा साथ में मिलके बाहर होते हैं और उसका कैपिटल पटना को बनाया जाता है, बिहार उड़ीसा कंबाइंड को। लेकिन इसका जो नोटिफिकेशन है, सॉरी, इसका जो नोटिफिकेशन है वो दिसंबर 12 1911 इस समय इसका नोटिफिकेशन कर दिया जाता है। और हम लोग याद रखिएगा कि उन जो बिहार जो फॉर्मेशन जो बना है, this is nothing but it is the outcome of third Delhi Darbar. कैसे है वो हम आपको बताते हैं। उन 22 मार्च 1912 को बिहार अलग होगा और आप देखेंगे कि 1 अप्रैल 1936 को बिहार से एक और पार्ट टूटेगा, वो है उड़ीसा। और 15 नवंबर 2000 को बिहार का फिर से एक डिवीजन होगा और बिहार से झारखंड राज्य का गठन हो जाएगा और ये 28वां राज्य के रूप में देश में आ जाएगा। तो बिहार इज द आउटकम. हाँ, याद रखिएगा कि 22 मार्च 1912 अपना जो डेट है, 22 मार्च 1922 मार्च है, 22 मार्च वो डेट है जब बिहार अलग बनता है, ना ही कि उड़ीसा वाला या और ये वाला। याद रखिएगा 22 मार्च 1912। जो 1936 में बनता है Orissa, Orissa is the outcome of government of India act 1935। This Jharkhand is the outcome of Bihar reorganisation act. <coughs> होता क्या है, जब बिहार का सेपरेट मांग उठता है तो देश में 3 दिल्ली दरबार होते हैं। जो पहला दिल्ली दरबार होता है वो लिट्टन के वाइसरायशिप में होता है, दूसरा दिल्ली दरबार कर्जन के वाइसरायशिप में होता है और तीसरा दिल्ली दरबार हार्डिंग के वाइसरायशिप में होता है। ये वही हार्डिंग है जिसके नाम पे Kings George Kings sorry Lady Hardinge medical college Delhi वगैरह में है। तो 1911 वाला में तो दिसंबर 12 को यह डिसाइड कर दिया जाता है कि बिहार को अलग राज्य बनाएंगे, पर फाइनल वो आउटकम आता है 22 मार्च 1912 को। इस तरह से हम लोग बिहार का जो पूरा फॉर्मेशन है उसको हम लोगों ने कवर कर लिया है। अगली बार हम लोग होम रूल लीग बिहार में कैसे डेवलप होता है और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो बिहार उसका हब रहा है वो कैसे होता है, उसको हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। Thank you very much. Rohit है। आज हम लोग जो टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जो सिक्सटी सेवेंथ BPSC के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप सिक्सटी सेवेंथ BPSC का नेचर देखेंगे तो तीन सेगमेंट है जहां से क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। जो पहला सेगमेंट है वो है चंपारण सत्याग्रह। अगर आप देखेंगे तो कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं है जहां पर चंपारण सत्याग्रह से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं हैं। फिर तीसरा इंपॉर्टेंट है द इन्वेजन ऑफ बख्तियार खिलजी।
बख्तियार खिलजी का इन्वेजन है। और तीसरा आप देखेंगे तो चंपारण सत्याग्रह से पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है, the revolt of 1857 and role of Babu Kunwar Singh. The fact of the matter is today we will study the Champaran Satyagraha in great detail. इसलिए चंपारण सत्याग्रह को ग्रेट डिटेल में करना है क्योंकि जो बेसिक क्वेश्चंस हैं अभी तक पूछे जा चुके हैं। किसने गांधी जी को इनवाइट किया, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सक-, जा चुके हैं। तो what we have to do now is कि इसको हम लोग ग्रेट डिटेल में पढ़े ताकि जो भी क्वेश्चंस आए चंपारण सत्याग्रह से, we should be in position to answer them under any circumstances. तो विदाउट गिविंग ज़्यादा ज्ञान, अब आप सीधा हम लोग टॉपिक को स्टार्ट करते हैं चंपारण सत्याग्रह को। जो पहला हम लोग का स्टार्ट करेंगे चंपारण सत्याग्रह को, तो उसमें आप पाएंगे कि जो गांधी जी हैं, गांधी जी का दो चीज फेमस है। एक, गांधी जी लोकल सत्याग्रह करेंगे और एक गांधी जी ऑल इंडिया सत्याग्रह करेंगे। What is the difference between the two? जो गांधी जी ऑल इंडिया सत्याग्रह करेंगे, इसका मतलब Gandhi ji all India level पे सत्याग्रह कर रहे हैं। गांधी जी जब लोकल सत्याग्रह की हम बात करते हैं तो गांधी जी कुछ लोकल इश्यूज पर वहां पर सत्याग्रह कर रहे हैं। तो गांधी जी का अगर आप देखेंगे कि ऑल इंडिया का पहला सत्याग्रह गांधी जी का कब होता है, तो you will find this in the Rowlatt Act. कब होता है रॉलेट एक्ट? 1919 में। तो अगर क्वेश्चन पूछता है कि which one of the following was the first all India satyagraha of the Gandhi ji, it is Rowlatt Act. But if the question is asked what are the important local satyagraha, कौन कौन हैं, तो गांधी जी का पहला लोकल सत्याग्रह जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है उसका नाम है चंपारण सत्याग्रह। दूसरा जो इंपॉर्टेंट सत्याग्रह है गांधी जी का, उसका नाम है लोकल सत्याग्रह, उसका नाम है अहमदाबाद मिल स्ट्राइक। जो तीसरा सत्याग्रह गांधी जी का लोकल सत्याग्रह इंपॉर्टेंट है उसका नाम है Kheda Satyagraha. Where is Kheda? Kheda is in Gujarat. ठीक है, चंपारण सत्याग्रह यही सीरियल ऑर्डर है। पहले होता है चंपारण सत्याग्रह गांधी जी का 1917 में, उसके बाद अहमदाबाद मिल स्ट्राइक होता है 1918 में, उसके बाद खेड़ा सत्याग्रह होता है 1918 में ही। पर पहले अगर आपसे ऑर्डर पूछता है तो पहला है चंपारण सत्याग्रह, दूसरा है अहमदाबाद मिल स्ट्राइक और तीसरा है खेड़ा, खेड़ा सत्याग्रह। आपके जहन में पहला प्रश्न ये आना चाहिए कि which were the tools which were used by the Gandhi ji. Gandhi ji किस टूल को यूज करते थे? तो अगर आप गांधी जी के टूल्स को आप देखेंगे तो गांधी जी का टूल क्या है? पहला जो गांधी जी टूल यूज करते थे वो है civil disobedience. What do mean by civil disobedience? Civil disobedience का मतलब होता है नागरिक अवज्ञा। आपने कोई कानून बनाया, मैं उससे सहमत नहीं हूं, मैं उसकी अवज्ञा कर दूंगा इन अ पीसफुल वे। दूसरा जो गांधी जी टूल यूज करते थे उसका है हंगर स्ट्राइक। तीसरा जो टू, टूल गांधी जी यूज करते थे वो है नॉन कॉपरेशन। नॉन कॉपरेशन क्या होता है? असहयोग। आप बाद में देखें कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट भी चलता है, असहयोग आंदोलन गांधी जी चलाते हैं। ये ऑल जो टूल्स हैं, this all are the peaceful means. अगर आपको कभी वक्त मिलता है तो एक किताब आप पढ़िए, उसका नाम है फ्रीडम एट मिडनाइट। बहुत खूबसूरत बुक है फ्रीडम एट मिडनाइट। उस किताब में लिखा गया है कि गांधी जी, आप मेंस में इसको लिख सकते हैं, Gandhi ji forced Britishers to flee India by sipping water. आप इस लाइन का महत्व आप समझिए, बाय सिपिंग वाटर। आप इस लाइन का महत्व समझिए, गांधी जी के टूल्स का आप महत्व समझिए कि कितना टूल इंपॉर्टेंट रहा है गांधी जी का। फिर आपके जहन में आ रहा होगा आप ये क्या बता रहे हैं, तो मुझे पता है। देखिए, जो टूल जो गांधी जी पहला टूल यूज करते हैं वो है सिविल डिसोबीडियंस का, नागरिक अवज्ञा का। तो अगर क्वेश्चन पूछता है कि where was the first tool of civil disobedience movement, civil disobedience use by the Gandhi ji, it was the Champaran. तो first civil disobedience movement Gandhi ji का चंपारण सत्याग्रह में प्रयोग होता है। फर्स्ट हंगर स्ट्राइक गांधी जी कहाँ करते हैं? अहमदाबाद मिल स्ट्राइक में करते हैं। और गांधी जी का पहला नॉन कॉपरेशन का असहयोग गांधी जी कब करते हैं? तो गांधी जी का पहला नॉन असहयोग होता है फर्स्ट नॉन कॉपरेशन खेड़ा सत्याग्रह में होता है। What I am trying to emphasize over here is through the local satyagraha Gandhi ji sharpened the tools, जो इनके टूल्स हैं गांधी जी के सिविल डिसोबीडियंस का, हंगर स्ट्राइक का, नॉन कॉपरेशन का, उस टूल का एक तरह से लेबोरेटरी के रूप में इस्तेमाल करते हैं लोकल सत्याग्रह पे। उन, उन टूल्स को देखते हैं कि ये कितने कारगर हैं और उसके बाद ही extrapolates that tool to the national level, और फिर गांधी जी गांधी जी के रूप में, फिर महात्मा गांधी और बापू के रूप में उभर के आते हैं। If a question is asked कि the civil disobedience movement was first used by the Gandhi ji, where the answer has to be Champaran Satyagraha. Hunger mill, hunger tool जो है गांधी जी ने कहाँ इस्तेमाल किया? तो अहमदाबाद मिल स्ट्राइक पर किया। और इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। क्योंकि हम लोग चंपारण सत्याग्रह पढ़ रहे हैं तो हमारे जहन में पहला क्वेश्चन होना चाहिए कि what was the problem in Champaran, आखिर में प्रॉब्लम क्या था, क्या था वहां पर।
What was the problem in Champaran, है ना, वहाँ पे प्रॉब्लम था क्या? पहले तो आपको पता होना चाहिए चंपारण है कहाँ। बिहार में एक जगह है, अगर आप रफली मैप को अगर ऐसे बना लेना तो ये है बिहार का मैप, ये है आपका चंपारण, इसको आप कहते हैं पश्चिमी चंपारण। उसके बाद यहाँ पे आपको आ गया ईस्ट चंपारण जिसका हेडक्वार्टर मोतिहारी है। उसके बाद आपको यहाँ पे आ गया सीतामढ़ी, सीतामढ़ी के बाद मधुबनी, यहाँ पर है सुपौल, और यहाँ पर एक छोटा सा जिला है उसका नाम है शिवहर। तो चंपारण की हम बात कर रहे हैं तो ईस्ट चंपा, ये पूरा चंपारण की बात कर रहे हैं जिसका ईस्ट चंपारण का आपको हेडक्वार्टर है मोतिहारी, है ना। तो what was the problem in the Champaran? तो प्रॉब्लम इन चंपारण देखने के पहले आप हम लोग ये देख लें कि <clears throat> देखो 1860 में एक किताब लिखी जाती है, उस किताब का नाम है नील दर्पण। ये नील दर्पण जो किताब है कौन लिखता है? जो नील दर्पण जो किताब है ये लिखते हैं दीनबंधु मित्रा, और ये किताब बहुत फेमस हो जाती है। ये किताब किस चीज से रिलेटेड है? This book is related to the plight of indigo farmers. Indigo farmers कौन है? जो नील की खेती करते हैं, और जो लोग नील की खेती करवाते हैं, जो अंग्रेज थे, उसको कहा जाता है नीलहे साहब, उनको कहा जाता है नीलहे साहब। तो ये किताब इतनी फेमस हो जाती है दीनबंधु मित्रा की कि इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन होता है। कौन करता है इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन? उनका नाम है मधुसूदन दत्ता, उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। जब ये बुक बहुत फेमस हो जाती है तो लोग अवेयर होते हैं, और जब अवेयर होते हैं तो आप ये देखते हैं कि 1863 में जो नील की खेती है, it shifted from Bengal to Bihar. फिर आपके जहन में प्रश्न ये उठ रहा है कि आखिर में नील की खेती से प्रॉब्लम क्या हो रहा है। देखो, ये पार्सल ऑफ लैंड है, मानते हैं कि इसकी फर्टिलिटी 100% है। किसानों का ये मानना है कि जब एक सीजन वो नील की खेती करते हैं तो इसकी फर्टिलिटी घट के 50% हो जा रही है, फिर खेती कर रहे हैं नील की 25% हो रही है, और इस तरह से घटते घटते ये जो जमीन इनका हो जा रहा है वो बैरन लैंड के रूप में चला जा रहा है। It becomes a barren land. तो कोई किसान क्यों ऐसा खेती करना चाहेगा जिससे उसकी जमीन की उर्वरक क्षमता जो है, उसकी जो फर्टिलिटी है उसकी फर्टिलिटी चली जाए। तो इसलिए किसान इंडिगो की खेती करना ही नहीं चाहता था। पर अंग्रेजों को इंडिगो की खेती की जरूरत थी क्योंकि उन्हें कपड़ों को रंगना रहता था उस समय, फिर उस चीज़ को, प्रोडक्ट को मॉडिफाई करके फिर भारत में डंप करना होता था। तो पहला प्रश्न ये हो गया कि प्रॉब्लम क्या है, तो फर्टिलिटी चली जा रही थी। देखो जो सबसे इंपॉर्टेंट है, आपने बार बार अभी जो हाल में जो bpsc का एग्जाम हुआ उसमें आपने देखा होगा तीन कठिया प्रणाली के बारे में पूछता है। व्हाट व्हाट इज तीन कठिया सिस्टम? देखो तीन कठिया सिस्टम का क्या है ना, अगर आप बिहार वगैरह में जाएंगे तो वहाँ बीघा सिस्टम चलता है। जैसे अगर आप बात करेंगे तो एक बीघा में कितना कट्ठा होता है, बीस कट्ठा होता है। तीन कठिया सिस्टम, बीस कट्ठा का मतलब क्या हो गया, ये आपका लैंड है मानते हैं, ठीक है, एक दो तीन चार बीस हो गया ना। तीन कठिया सिस्टम का मतलब है ये बीस पार्ट में एक बीघा का लैंड है जिसको हमने बीस पार्ट में डिवाइड किया है। एक कट्ठा, दो कट्ठा, तीन कट्ठा। तीन कठिया प्रणाली का मतलब है कि इस तीन कट्ठा में you are force to grow indigo. आप इसमें कुछ और फसल करेंगे, लेकिन इस पार्ट में जो तीन कट्ठा सिस्टम है इसमें आपको इंडिगो का रोपाई करना ही करना है। देखो उस समय इसी को कहते हैं तीन कठिया सिस्टम। तीन कठिया सिस्टम का मतलब तुम ऐसे लिख सकते हो तीन बटे बीस, मतलब बीस जो पार्ट है एक बीघा का उसका तीन कट्ठा में आपको खेती करना है इंडिगो का, जिससे फर्टिलिटी लूज होता था और किसानों में बहुत इसकी रोष थी। देखो वहां पे जो एक क्वेश्चन अगर तुमसे पूछता है, अगर आप इसका डिटेल में देख लें कि किस तरह के लैंड पर तीन कठिया सिस्टम चलता था, तो उसका नाम है असामी वार। फिर आपके जहन में आ रहा होगा ये असामी वार क्या है। देखो लैंड का बहुत प्रकार था, लैंड का बहुत प्रकार में जैसे एक लैंड का प्रकार है जिसका नाम है जिरायत, इसका कोई मतलब नहीं है पर फिर भी आपको बता देते हैं। दूसरा नाम है, दूसरा जमीन का नाम था खुश्की, तीसरा जमीन का नाम है असामी वार। जिरायत का मतलब है कि जमीन अंग्रेज का है, वो आपको सब पैसा देगा, माल देगा कि क्या ग्रो करना है और आपको केवल ग्रो करना है, उसके बदले आपको पैसा मिलेगा। That is called जिरायत लैंड। असामी वार का मतलब है कि जमीन आपका है और you are forcefully, you are forced to grow in the three part. तो तीन बटे बीस मतलब आपका जमीन है पर आप कानूनबद्ध हैं कि आपको तीन भाग में, तीन कट्ठा में आपको ग्रो करना है। तो if a question is asked कि on which type of the land तीन कठिया system use to get imposed upon, तो इट इज असामी वार। इससे ज़्यादा की जरूरत भी नहीं है, है ना। अब ध्यान से देखें कि प्रॉब्लम कहाँ होती है। देखो उस समय एक मैगजीन बहुत फेमस था, मतलब हिंदी वीकली बहुत फेमस था, उसका नाम था प्रताप। ये बहुत फेमस है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, देखो इस एरिया से अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा जा चुका है, तो this becomes very important. Pratap एक अखबार था, वो प्रताप अखबार कौन निकालते थे, उसके एडिटर कौन थे, उनका नाम था गणेश शंकर विद्यार्थी। जो गणेश शंकर विद्यार्थी थे वो प्रताप अखबार निकालते थे। प्रताप में एक आर्टिकल छपा जिसका बहुत नाम है, जिसका उस आर्टिकल का नाम, नाम था चंपारण में अंधियार, चंपारण में अंधकार। आप और देखते हैं कि प्रताप इतना फेमस अखबार है कि इसमें एक बेतिया, देखिए चंपारण, पश्चिमी चंपारण का हेडक्वार्टर है बेतिया। बेतिया में एक मदरसा है, उस मदरसा के एक टीचर हैं, उनका नाम है पीर मोहम्मद मुनीस। मदरसा के टीचर हैं, शिक्षक हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं। ये उस अखबार में प्रताप में, प्रताप निकलती कहाँ से थी? तो इलाहाबाद से निकलती थी। तो पीर मोहम्मद मुनीस आर्टिकल लिखते हैं, उसका नाम है दुखी आत्मा। किसका दुख? किसानों का बारे में लिखते हैं, दुखी आत्मा। दूसरा आर्टिकल उस तरह का लिखते हैं, दुखी हृदय। यह अखबार में आर्टिकल निकल रहे हैं। चंपारण में अंधियार प्रताप में निकलता है, जिसका गणेश शंकर विद्यार्थी एडिटर रहते हैं। इस दरमियान क्या होता है कि वहां का एक लोकल नेता आप कह सकते हैं और लोकल किसान कह सकते हैं, उस किसान का नाम है राजकुमार शुक्ला। बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, राजकुमार शुक्ला। राजकुमार शुक्ला वो आर्टिकल्स पढ़ते हैं और राजकुमार शुक्ला बहुत ही द्रवित होते हैं। राजकुमार शुक्ला रहने वाले कहाँ के हैं, पहली बात तो ये इंपॉर्टेंट है। उनका नाम का गांव का नाम है सतवरिया। देखिए bpsc इस तरह का प्रश्न पूछ लेता है। और उनका जो जमींदारी वगैरह था या जो जमीन था उसका नाम है मुरली भरहवा जगह में, तो अगर दोनों पूछ ले तो वही मारना है, मुरली भरहवा, सतवरिया या मुरली भरहवा उनका गांव का नाम है। राजकुमार शुक्ला क्या करते हैं कि ये डिसाइड करते हैं कि यार बहुत प्रॉब्लम है चंपारण में, हम लोग चलते हैं कुछ कांग्रेस के नेता से मिलते हैं। उस समय 1916 में लखनऊ सेशन चल रहा था। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है Lucknow session from the national point of view. Lucknow session चल रहा था। लखनऊ सेशन कौन उसकी अध्यक्षता कर रहे थे? लखनऊ सेशन कब चलता है? 1916 में चलता है। कौन उसकी अध्यक्षता करते हैं? अंबिका चरण मजुमदार। थोड़ा सा बता देता हूं लखनऊ सेशन के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। लखनऊ सेशन में होता क्या है, हिंदू और मुस्लिम यूनिटी हो जाती है। और लखनऊ सेशन में क्या होता है, आपको पता होगा कि मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट में थोड़ी लड़ाई थी, वो भी यूनिटी हो जाती है। जो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट की जो यूनिटी होती है उसमें कैटलिस्ट के रूप में काम कौन करते हैं?
उसमें कैटलिस्ट जो हैं वो तिलक काम करते हैं। हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो होता है, इसी लखनऊ सेशन में सरोजनी नायडू जो हैं वो जिन्ना को कहती हैं he is a ambassador of Hindu Muslim unity. तो बहुत बार प्रश्न पूछ लिया जाता है कि who said that Jinnah is a ambassador of the Hindu Muslim unity, it was said by Sarojini Naidu in the Lucknow session. तो लखनऊ सेशन हमारे लिए ऐसे भी इंपॉर्टेंट है national history point of view से। तो लखनऊ सेशन में राजकुमार शुक्ल जाते हैं और गांधी जी को चंपारण की पीड़ा बताते हैं कि चंपारण में प्रॉब्लम क्या है, और गांधी जी से कहते हैं कि आप हमारी दर्द का निवारण करिए। पर आप देखेंगे जो भी सेशन होता है उस सेशन में कुछ ना कुछ रिजोल्यूशन पास होता है। तो रिजोल्यूशन जो चंपारण सत्याग्रह पे जो पास करवाते हैं उनका नाम है Brajkishore Prasad. Now try to understand the gravity. Brajkishore Prasad resolution को पास करवाते हैं चंपारण सत्याग्रह पे। Now try to understand the beauty. देखो अगर प्रश्न पूछता है कि who invited Gandhi ji to come to Champaran, answer is Rajkumar Shukla. But the question is who got the resolution passed in Lucknow session, the answer is Brajkishore Prasad. यही ब्रजकिशोर प्रसाद हैं जो राजेंद्र राजेंद्र बाबू के जो पहले राष्ट्रपति उनके ससुर हैं, ब्रजकिशोर प्रसाद। तो कहने का मतलब है कि आप क्वेश्चन का लैंग्वेज को पकड़ना होगा और फिर आपको आंसर देना होगा। आपने बताया लखनऊ से सतवरिया के रहने वाले हैं, तो आपको ये बात एकदम क्लियर कट होना चाहिए कि रिजोल्यूशन कौन पास करवाता है, तो it was Brajkishore Prasad. Now we will go into the detail कि अब गांधी जी का मूवमेंट कैसे होता है। अब तुम गांधी जी का डिटेल के बारे में तुम देखो तो पहले तुम दो तीन डेट देख लो। ये है 9 अप्रैल 1917, ये तुमको है 10 अप्रैल 1917, 10 से 14 अप्रैल 1917, और यहाँ पे मानते हैं 15-16 अप्रैल है, 15 एंड 16 अप्रैल है, है ना। देखो 9 अप्रैल को गांधी जी कोलकाता से चलेंगे, 10 अप्रैल को गांधी जी पटना पहुंचेंगे। देखो पटना में उस समय रहने का जगह तो होता, उतना बड़े-बड़े लोग थे, तो वहां का सबसे बड़े आदमी थे मौ-, मौलाना मजहरुल हक, जो सदाकत आश्रम बनवाते हैं, हक साहब। हक साहब वहां के बहुत ही बड़े राज परिवार के हैं। तो हक साहब का जो पैलेस है उसका नाम है सिकंदर महल। तो गांधी जी पटना आएंगे कलकत्ता से, और जो उनका पैलेस का नाम है, जो घर में रहते हैं मजहरुल हक, उनका नाम है सिकंदर महल। मौलाना मजहरुल हक बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर हैं। सिकंदर महल में गांधी जी रुकेंगे 10 अप्रैल को। 10 अप्रैल के रात को ही गांधी जी मुजफ्फरपुर के लिए निकल जाएंगे। जब गांधी जी मुजफ्फरपुर के लिए निकलेंगे तो यहां पर आप देखेंगे कि जेबी कृपलानी, इनका मुजफ्फरपुर में स्वागत करेंगे। जेबी कृपलानी कौन है? अगर आप जेबी कृपलानी के बारे में आप देखेंगे ना तो 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे। बाद में ये हटते हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट से और बाद में फिर राजेंद्र प्रसाद प्रेसिडेंट बन जाएंगे। लेकिन जब भारत आज़ाद हुआ तो हुआ the president of the INC, it was JB Kripalani. JB Kripalani क्या थे? He was a principal, he was a principal of a college. उस कॉलेज का क्या नाम था? भूमिहार ब्राह्मण कॉलेज मुजफ्फरपुर। तो गांधी जी का स्वागत मुजफ्फरपुर में 10 अप्रैल को रात को जेबी कृपलानी करेंगे। 10 से 14 अप्रैल का जो समय है गांधी जी किसानों से मिलेंगे, उनकी समस्या को समझेंगे। 15 और 16 अप्रैल को गांधी जी मोतिहारी पहुंचेंगे। What is Motihari? That is East Champaran as of now, ठीक है। तो मोतिहारी पहुंचेंगे। यहां पर गांधी जी को वो कहेगा कि आप नहीं जा सकते हैं। अब देखो, try to understand the beauty. जब गांधी जी को कहेगा कि आप नहीं जा सकते हैं, गांधी जी उस कानून को तोड़ देंगे। और जब उस कानून को तोड़ेंगे तो आप क्या कर रहे हैं? आप जो आदेश दे रहे हैं उसको हम मना कर रहे हैं, हम नहीं मानेंगे। जब हम नहीं मान रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? कर रहे हैं नागरिक अवज्ञा कर रहे हैं। Hence the Champaran Satyagraha is called as first civil disobedience. आपको रटना नहीं है। Why Champaran Satyagraha is called as the first civil disobedience movement of the, it is a crucible है। क्यों? क्योंकि गांधी जी को 15-16 अप्रैल को मोतिहारी पहुंचते हैं, वहां का कलेक्टर बोलता है कि आप नहीं जा सकते हैं आगे, गांधी जी उस कानून को तोड़ देते हैं। Hence it is called as the first civil disobedience movement of the Gandhi ji. इसलिए रटना नहीं है, इसको कंसेप्ट को आपको थोड़ा सा समझ के चलना है कि कैसे उसको कहा जाता है। जब गांधी जी वहां जाते हैं तो कुछ नाम हैं जो बहुत ही नोटेबल जो नाम है, जो people who were with the Gandhi ji during the Champaran Satyagraha. पहला जो नाम है वो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का, जो पहले राष्ट्रपति हमारे हुए। दूसरा बड़ा नाम अगर आप देखेंगे तो doctor Anugrah Narayan Singh. Doctor Anugrah Narayan Singh was the first deputy CM of the Bihar and he is called as the Bihar Vibhuti. तीसरा नाम ब्रजकिशोर प्रसाद, चौथा नाम राजकुमार शुक्ला, पांचवा नाम मजहरुल हक। इस तरह के श्री कृष्ण सिंह, इस तरह के नाम हैं जो गांधी जी के साथ वहां पे रहे हैं। आपके देखिए एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट है कि देखिए सबसे नोटेबल एब्सेंटी पढ़ लीजिए, पढ़ लीजिए, आपको छांटना होगा। नोटेबल एब्सेंटी कौन है जो यहां पर नहीं है चंपारण सत्याग्रह में? नोटेबल एब्सेंटी है जेपी, जयप्रकाश नारायण। गांधी जी के साथ जेपी नहीं है, जेपी उस समय एक्टिव नहीं है, और इसी जेपी के नाम पर पटना का एयरपोर्ट है लोकनायक। जेपी को टाइटल दिया गया है लोकनायक। जेपी के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, कैसे आज़ाद दस्ता बनाते हैं, कैसे क्या होता है। लोकनायक कहते हैं जिसके नाम पर पटना एयरपोर्ट का नाम है Loknayak Jayaprakash Narayan, he is famously called as the Loknayak. तो notable absentee during the Champaran Satyagraha it is JP. लोग कौन है? श्री कृष्ण सिंह है, अनुग्रह बाबू हैं, राज, राजेंद्र प्रसाद हैं, नरहरि पारिख हैं, ठीक है, इस तरह के सारे लोग हैं, है ना। अब देखो होता क्या है, जब गांधी जी पहुंचते हैं तो पूरा माहौल बन जाता है चंपारण में, और जब माहौल बन जाता है तुम यहीं से फिर देखो कि उस समय बिहार का लेफ्टिनेंट गवर्नर है, जिसको आप हिंदी में लिख सकते हैं उपराज्यपाल। थोड़ा सा हिंदी में प्रॉब्लम है, आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, हिंदी में कम आता है। उपराज्यपाल जो हैं उनका नाम है एडवर्ड गेट। वो देखता है कि इतना जन समर्थन गांधी जी को मिलता है, बोलता है कि गांधी जी आखिर में आप हम लोग एक कमेटी बना लेते हैं और इस कमेटी पर डिस्कस कर लेते हैं कि क्या इसका किया जा सकता है इंडिगो फार्मर्स का। Gandhi ji got so much love from the people of the Bihar, तो एक कमेटी बनती है, एडवर्ड गेट बोलते हैं उपराज्यपाल की एक कमेटी बनाते हैं और उस कमेटी का नाम है चंपारण एग्रेरियन कमेटी। ये जो कमेटी बनती है चंपारण एग्रेरियन कमेटी, पहला प्रश्न तुमको ये बनता है कि ये क्या करेगा, उस प्रॉब्लम के को देखेगा। कौन इसको प्रिसाइड करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। देखो इस तरह का भी क्वेश्चन नहीं पूछा जा चुका। एफ जी सिलाई, ठीक है, एफ जी सिलाई, इसके मेंबर्स कौन कौन हैं? गांधी जी तो मेंबर रहेंगे ही। किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं गांधी जी? इंडिगो फार्मर्स को, इंडिगो फार्मर्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और इसके कौन मेंबर्स हैं? दूसरा है राजा हरिप्रसाद, तीसरा है जी रैनी, चौथा है एलसी अतामी। देखो इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है कि विच अमंग द फॉलोइंग जो नहीं मेंबर्स हैं, और जी रीड उसके मेंबर हैं। चंपारण एग्रेरियन कमेटी करता क्या है? सबसे बड़ी बात है कि चंपारण एग्रेरियन कमेटी करेगा क्या? तो चंपारण एग्रेरियन कमेटी ये कहेगा कि भाई पहले तो जो तुम ये फोर्सफुल इंडिगो का कल्टीवेशन है इसको स्टॉप करो। तो चंपारण एक्ट आएगा 1918 में और तीन कठिया सिस्टम को खत्म कर देगा, ठीक है। दूसरी बात यह है कि गांधी जी ये कहते हैं कि जो इंडिगो जो आ, किसानों से जो तुमने इलीगल टैक्स लिया है उस पैसा को लौटाओ। गांधी जी कहेंगे कि जितना इलीगल तुमने टैक्स लिया है हंड्रेड परसेंट पैसा लौटाओ, पर सहमति बनती है कि पच्चीस परसेंट जो तुमने इलीगल पैसा कलेक्ट किया है इंडिगो फार्मिंग से उस पैसा को लौटाओ। तो कुछ लोग कहेंगे कि गांधी जी की ये हार है कि सौ परसेंट मानते हैं, पच्चीस परसेंट पे तैयार होते हैं। गांधी जी कहते हैं कि टोकनिस्टिक मेजर है, उसको हमने ढकेल तो दिया, उसको हमने पीछे तो कर दिया, उसको मजबूर तो हमने किया, तो पच्चीस परसेंट इलीगल टैक्स जो लिया था उसको लौटाने की बात होती है। अब देखो चंपारण सत्याग्रह से जितने प्रश्न आएंगे तुम्हारे से बन जाना चाहिए, लेकिन और कुछ छोटे छोटे फैक्ट्स देख लो। देखो कभी जब bpsc उन छोटे छोटे फैक्ट्स में घुस जाता है।
पहला फैक्ट ये है, फैक्ट नंबर वन, कि चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी 21 दिन के लिए रांची जाते हैं। तो जेपीएससी वगैरह में पूछता है कि कितने चंपारण सत्याग्रह के लिए कितने दिन आए, तो 21 दिन के लिए रांची गांधी जी जाते हैं। दूसरा इसमें एक इंपॉर्टेंट फैक्टर तुम्हारा ये बचता है कि गांधी जी कुछ स्कूल्स ओपन करते हैं। गांधी जी दो स्कूल ओपन करेंगे चंपारण सत्याग्रह के दौरान। जो पहला गांधी जी स्कूल ओपन करेंगे उसका नाम है बड़हरवा लखनवा, एक जगह है वहां पे स्कूल ओपन करेंगे। कहाँ पे है? मोतिहारी के पास है, 20 किलोमीटर मोतिहारी से दूर है, जो भी ईस्ट चंपारण में है ना। बड़हरवा लखनवा में एक स्कूल ओपन करेंगे और दूसरा स्कूल जो गांधी जी ओपन करेंगे वो है भीतरवा। वो कहाँ पे है? भीतरवा, ये नरकटियागंज में है। नरकटियागंज जो कि पश्चिमी चंपारण में है, तो वहां पे एक स्कूल को ओपन करेंगे भीतरवा में। देखो, गांधी को गांधी बनाने में अगर सबसे बड़ा योगदान है तो उस बिहार की भूमिका है वो है चंपारण। तुम ये बात देखना कि इसी चंपारण के बाद गांधी जी को लोग बापू कहना स्टार्ट करता है, इतना हिट होता है। इसी चंपारण सत्याग्रह के बाद टैगोर, देखो इस पर थोड़ा सा विवाद है, पर बहुत लोगों का कहना है कि किताब में लिखा हुआ है कि टैगोर इनको महात्मा की उपाधि देंगे और यहाँ से मोहनदास करमचंद गांधी महात्मा गांधी बन जाएंगे और महात्मा की इनको उपाधि मिलेगी। 1915 के आसपास टैगोर देते हैं। तो कुछ लोगों का ये थोड़ा डिस्प्यूटेड है, इस पर अभी कुछ लोगों ने आरटीआई भी फाइल किया था कि आ, कब देते हैं। तो ये मानना कि बापू और महात्मा अगर गांधी जी बनते हैं तो वो चंपारण की देन है, उस बिहार की मिट्टी की देन है, है ना। तो this Champaran movement was huge success and it projected Gandhi ji on the national stage. और मैं समझता हूँ कि जितने भी आपके प्रश्न आएंगे ना, आपके सारे बन जाने चाहिए, जितने भी क्वेश्चन इसके आएंगे, ठीक है। बाकी इस पर हम लोग शाम में एक सीरीज रखेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आए हैं चंपारण सत्याग्रह पे, उस पर डिस्कशन कर लिया जाएगा और कुछ फ्रेश क्वेश्चंस देखेंगे। देखो छः लाख बच्चे इस बार बैठ रहे हैं, तो डोंट एक्सपेक्ट कि ट्रिवियल क्वेश्चंस आएगा और आप मार के निकल जाएंगे। तो अभी आप छोटे छोटे एग्जाम्स का देखिए, बिहार दरोगा वगैरह में कितने जटिल क्वेश्चन आए हुए हैं, तो you should be prepared for the worst. तो इस तरह की तैयारी रखनी है ना कि एकदम किसी तरह का क्वेश्चन आएगा तो हो जाना चाहिए। और हमको लगता है कि हम लोग जितना डिटेल से पढ़ा है वो सारा आपको मिल जाएगा और इसको हम लोग टेलीग्राम चैनल पे अपने डाल देंगे। चलिए, thank you very much. Evening everyone. आज आपको पता है कि हम लोगों ने चंपारण सत्याग्रह को स्टार्ट किया है, जहां से हमेशा क्वेश्चन BPSC का वो फेवरेट एरिया है जहाँ से वो क्वेश्चन हमेशा पूछता है। तो आपको एक थॉरो आइडिया होना चाहिए चंपारण सत्याग्रह इन बिहार का, जब भी क्वेश्चन आए तो आपसे मिस नहीं होना चाहिए। तो देखो जो चंपारण सत्याग्रह इन बिहार है ना, उसको दो सेगमेंट में हम लोग को पढ़ना है। एक तो प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से पढ़ना है और एक मेंस के पर्सपेक्टिव से पढ़ना है। तो मैं दोनों का क्वेश्चन आपको दिखाता हूं और आपको बताता हूं कि जो आपने वीडियो देखा है उससे आप क्वेश्चंस मार पा रहे हैं कि नहीं, आपसे बन पा रहा है कि नहीं, है ना। तो कुछ हम लोग प्रीलिम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेंगे और कुछ फ्रेश क्वेश्चंस लेंगे और मेंस का एक क्वेश्चन लेंगे और जिसका हम एक ब्रॉडर आउटलाइन आपको दे देंगे और आप उसका आंसर लिख के हमें टेलीग्राम पर आप भेज सकते हैं और आप उसको लिखेंगे। जैसे अगर मेंस का तुम क्वेश्चन देखो और प्रीलिम्स का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको दिखाते हैं, मेंस का तुम क्वेश्चन देखो तो क्वेश्चन है कि जैसे एक क्वेश्चन हम फ्रेम करते हैं, Champaran Satyagraha was a watershed, was a watershed moment in India's struggle for freedom. Comment. ठीक है, इस क्वेश्चन का आप आंसर लिखें और हमें टेलीग्राम चैनल पे आप आंसर भेजें, जिसको हम इवेल्युएट भी कर देंगे। देखो इसका मेंस के पर्सपेक्टिव से है, चार पाँच सौ वर्ड में लिखो। पहली बात ये उठती है कि जो आज हमने पढ़ाया है क्या उसको आप बेस बनाकर लिख सकते हैं। इसके बारे में हम लोग इसको थोड़ी देर बाद इस वीडियो के अंत में हम लोग इसको डिस्कस कर लेंगे, इसका ब्रॉडर आउटलाइन। उसके पहले तुम प्रीलिम्स का सेगमेंट देखो कि हमने जो वीडियो बताया है क्या उससे प्रश्न बन पा रहे हैं कि नहीं बन पा रहे हैं। हर एग्जाम में तीन क्वेश्चंस हैं मिनिमम। जैसे देखो प्रीलिम्स के लिए हम लोग क्वेश्चंस लेते हैं और देखो बन पा रहा है कि नहीं बन पा रहा है। जैसे देखो ये क्वेश्चन है कि 1866 और 67 के नील खेतीहरों को बिहार में हुए विद्रोह के क्षेत्र की पहचान करें। मुजफ्फरनगर एवं छपरा, कोई मतलब नहीं है, मुजफ्फरनगर तो है ही नहीं, उत्तर प्रदेश का जगह है। मधुबनी एवं बेगूसराय, मानते हैं हमको ये क्वेश्चन नहीं पता है, पर देखो इसको कैसे मारना है। मधुबनी एवं बेगूसराय, ठीक है, आगे देखते हैं। तीसरा ऑप्शन देता है दरभंगा एवं चंपारण, हो सकता है। चंपारण एवं मुजफ्फरपुर हो सकता है। अब ध्यान से देखो कि तुम्हें नहीं पता है और तुमको हिट करना है, तो पहला ऑप्शन तो तुम काट दो, मुजफ्फरनगर यूपी का है तो वहां पे क्यों होगा। तुमको ये पता है कि चंपारण जो नील खेतीहरों का विद्रोह चंपारण में तो हुआ है, तो you have to come to the answers either C और डी।
अब तुम देखो दरभंगा हो सकता है और चंपारण हो सकता है क्या, चंपारण एवं मुजफ्फरपुर हो सकता है क्या? पर तुम अगर वीडियो को ध्यान से देखे हो तो उसमें हमने बताया है कि 10 तारीख की रात को गांधी जी मुजफ्फरपुर पहुंचते हैं। वहाँ पे जेबी कृपलानी जो भूमिहार ब्राह्मण इंटर कॉलेज के प्रधानाध्यापक हैं उनकी खिदमत करते हैं। तो भाई मुजफ्फरपुर तो उस बेल्ट में आ रहा है ना, मुजफ्फरपुर तो कहीं ना कहीं उस पूरे रूट में आ रहा है जहाँ पे गांधी जी गए हैं। चंपारण तो है ही। तो अगर मुझे नहीं भी पता है और हिट करना है तो मुझे डी के साथ हिट करना चाहिए और डी ही इसका सही आंसर है। तो इस तरह से आप इनकलकेट करेंगे, जरूरी नहीं कि आपको सब चीज़ पता रहे। तो अगर आप वीडियो को देखे होते तो आप इसको हिट कर लेते और आराम से सही आंसर पे पहुंच जाते। Let's go to the next question. जैसे है राजकुमार शुक्ल किस गांव के निवासी थे? अगर आपने वीडियो देखा है तो हमने बताया कि मुरली भरहवा के थे, जिसको सतवरिया भी बोलते हैं वहां पे, है ना। तो मुरली भी थे, सब गलत हो गया, आंसर इज ए। दूसरा क्वेश्चन है किसने दुखी दुखी आत्मा दुखी हृदय जैसे छदनामों के तहत चंपारण के किसानों की दुर्दशा पर प्रकाश डाला? तो आपको पता है पीर मोहम्मद मुनीस थे, जो बेतिया में एक मदरसा था उसके शिक्षक थे। प्रताप मैगजीन में इनकी आर्टिकल छपती है। ये प्रताप मैगजीन इलाहाबाद से छपती थी और प्रताप मैगजीन के एडिटर थे गणेश शंकर विद्यार्थी। प्रताप मैगजीन में ही एक आर्टिकल निकलती है चंपारण में अंधियार, जो बहुत उद्वेलित करती है राजकुमार शुक्ला को, और he goes to Lucknow session और गांधी जी को इन्वाइट करते हैं। तो आंसर इज पीर मोहम्मद मुनिश। ठीक है, जैसे ये पिछली बार का क्वेश्चन आया हुआ 66 bpsc में, who invited Gandhi ji to Champaran Satyagraha? This is this is a very low hanging fruit, Rajkumar Shukla, है ना। दूसरा देखो, इन तीन कटिया system in Bihar how much land was to be reserve for the indigo cultivation. तो तीन बटे बीस तुमको बताए थे, तीन कटिया मतलब तीन, एक बीघा मतलब बीस कट्ठा, तो तीन बटे बीस इसका आंसर हो जाएगा। ये सब बहुत सिंपल क्वेश्चन हैं। देखो, which of the following was the Gandhi ji first satyagraha satyagraha movement in India which is used as a civil disobedience. तो हमने वीडियो में भी आपको बताया जो आज आपको सुबह में दिया हूँ कि it was Champaran Satyagraha was the first civil disobedience movement. Civil disobedience movement in the sense नागरिक अवज्ञा, आपने अवज्ञा किया, डीएम ने बोला कि आप नहीं जा सकते हैं, इसका अवज्ञा इन्होंने कर देता है, कर देते हैं। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक देखे तो पहला हंगर स्ट्राइक है, है ना। और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का अगर आप देखते हैं तो खेड़ा सत्याग्रह इसका आंसर होता है। These are very low hanging fruits जिसको आपको हिट करना ही करना है। जैसे देखो, who wrote the famous play Neel Darpan in which the operation of indigo farmer is displayed. आप वीडियो देखो, उसमें हमने साफ बताया कि 1860 में नील दर्पण लिखते हैं दीनबंधु मित्रा। बुक इतनी फेमस होती है कि उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाता है मधुसूदन दत्ता के द्वारा। फिर आप देखो कि वहाँ से अठारह से कैसे आपको फिर बिहार में कल्टीवेशन शिफ्ट होता है एंड थिंग्स मूव ऑन। तो ये सब जो है ना इजी क्वेश्चंस हैं। जैसे अभी एक जो हमने क्वेश्चन डिस्कस किया ना, लेट डिस्कस दैट नो, हम लोग उस क्वेश्चन को देख लेते हैं थोड़ा सा, जो मेंस वाला है कि Champaran Satyagraha was a watershed movement in the India struggle for freedom. इस पर कमेंट करो। अब बताओ, इस पर कमेंट करना बहुत ही आसान है। अगर तुमने उस वीडियो को देखा है तो तुमको दो तीन फॉर्डर हम एक ब्रीफ आउटलाइन दे देते हैं। तुम ब्रीफ आउटलाइन देखो क्या लिखोगे। पहला जो फॉर्डर तुम्हारे पास पॉइंट होना चाहिए कि बिहार acted, Bihar specifically in Champaran, Champaran acted as a laboratory for testing the Gandhian methods और टूल्स। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो बाद में आप देखते हैं कि 1930 के आसपास इतना बड़ा मूवमेंट बनता है जो पूरी बुनियाद हिला देती है ब्रिटिशर्स की, उसकी नींव और उसका टेस्टिंग कहां पे होता है? उसकी टेस्टिंग कहां गांधी जी करते हैं? चंपारण में करते हैं। भाई एक ऐसा चीज का आप परीक्षण चंपारण में करते हैं, बाद में वो इतना बड़ा आंदोलन आप खड़ा करते हैं उन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के रूप में, तो इसका मतलब कि Champaran Satyagraha was a watershed movement in the history of the India's freedom struggle, क्योंकि उसका टेस्टिंग वहां पे हो जाता है। दूसरा, अगर आप ध्यान से देखें हो तो हमने बताया कि गांधी जी को मोहनदास करमचंद गांधी से महात्मा गांधी बापू बनाने में अगर किसी आंदोलन का अगर आप बोलते हैं कि मुख्य रोल है तो इट इज चंपारण सत्याग्रह। क्यों भाई? पहला कि गांधी जी की जीत होती है, जीत in the sense Champaran agrarian committee बनती है, फिर चंपारण एक्ट पास होता है और उसको रिपील कर दिया जाता है। तो गांधी जी यहां से आप देखेंगे कि ही emerges as a mass leader, और वही गांधी जी को श्रेय जाता है कि भारत को आजाद कराते हैं। बहुत लोग कराते हैं पर गांधी जी उसमें मुख्य रूप में रहते हैं। तो गांधी जी की क्रेडिबिलिटी कहां बिल्ड होती है? Credibility as a mass leader कहां बिल्ड होती है? इट्स इन चंपारण। तो वाटरशेड मूवमेंट तो है ही हिस्ट्री का। ये सब हमने वीडियोस में बताया है जिसको आप लिंक कर सकते हैं, है ना। तो इस तरह से आप इसको बहुत ही अच्छे से आप आंसर लिख सकते हैं मेंस के लिए उस वीडियो के माध्यम से। तो जो हम लोग वीडियो बना रहे हैं वो मेंस और प्रीलिम्स दोनों को कवर करेगा, और हम लोग इतना थोड़ा सा ज़्यादा बना रहे हैं कि उसमें क्या है कि आपका प्रीलिम्स का देखो क्वेश्चन फंसना नहीं चाहिए, और हमने जो वीडियो बताया ना उसमें आप थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे ना तो आप उसमें आंसर निकाल लेंगे। और मेंस के लिए भी जैसे मैंने दो पॉइंट बताया उसमें और बहुत सारे पॉइंट्स बताए, उस वीडियो को देख लेना, तो उसमें you by that video you can answer this question आराम से, है ना। चलो ठीक है, कल फिर कुछ नए वीडियो के साथ आएंगे, है ना। देखो भाई कुछ मैसेज लोग दरोगा वाले कर रहे हैं कि सर कट ऑफ बताओ, हम लोग तो दरोगा के लिए नहीं है bpsc पर, उसके क्वेश्चंस अच्छे हैं, तो मैं किसी को निखिल सर को बोलता हूँ, वो हो सकता है उसका वीडियो आपको बना दें, पर वो उसके क्वेश्चंस अच्छे हैं, उसको देखा जा सकता है। Thank you.
आज हम लोग बिहार के Modern History वाले पार्ट को कंटिन्यू करेंगे। तो ये हमारा लेक्चर फाइव होगा और आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज़ को कवर करेंगे। उस इश्यूज़ में होम रूल लीग आएगा, खिलाफत मूवमेंट आएगा और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आएगा, असहयोग आंदोलन आएगा और इसको हम लोग ग्रेट डिटेल में पढ़ेंगे और बिहार का इसमें कितना योगदान रहा है इन इश्यूज़ को डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग आज होम रूल लीग से स्टार्ट करेंगे। होम रूल लीग जो मूवमेंट है 1916 के आसपास पूरे देश में चलता है। होम रूल लीग के दो बड़े लीडर हैं जो इसको होम रूल मूवमेंट को स्टार्ट करेंगे। एक है एनी बेसेंट, जिनको आप जानते होंगे, और एक हैं तिलक, जिनसे हम सब वाकिफ हैं और हमारे नेशनल हीरो हैं। ये पिक्चर बहुत लोग नहीं जानते होंगे, पर ये हैं, अगर बिहार के गौरवशाली इतिहास की अगर चर्चा की जाएगी तो उसमें कुछ लोगों के नाम स्वर्णिम अक्षरों में लिखे जाएंगे। उसमें एक नाम जिनके स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाएगा और हम लोग पढ़ते हैं, वो है मौलाना मजहरुल हक। आप अगर बिहार के रहने वाले हैं तो आपको पता होगा कि पटना में एक स्टेडियम है, Maulana Mazharul Haq stadium, cricket stadium है, और इनके नाम पर अनगिनत विश्वविद्यालय हैं। और मौलाना मजहरुल हक लीगल स्टडीज जो अपनी वकालत की पढ़ाई हैं वो लंदन से करते हैं और गांधी जी के बैचमेट रहते हैं। तो ये है मौलाना मजहरुल हक और बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर हैं। देखिए, होम रूल लीग स्टार्ट करने के पहले हम लोग को उसके बैकग्राउंड में जाना होगा। होम रूल लीग में होता क्या है? होम रूल लीग 1916 के आसपास हो रहा है। इसके बैकग्राउंड में यह है कि 1914 से लेके 1918 तक फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा है। जब फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा है, फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा है, जब फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा है तो अंग्रेजों को अपने कॉलोनी से पैसा उगाही करना है ताकि वो विश्व युद्ध को लड़ सके। भारत एक कॉलोनी रहता है, लोगों पर टैक्स बढ़ा दिया जाता है। जब लोगों पर टैक्स बढ़ाएंगे तो लोगों में अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ एक द्वेष की भावना पैदा होती है। और 1916 हमारे लिए बहुत ही एक watershed movement of the Indian history है, क्योंकि यहाँ पे लखनऊ पैक्ट हो चुका है। जब लखनऊ पैक्ट हो चुका है तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी पीक पर है, दोनों में हिंदू और मुसलमानों में दोस्ती पीक पर है और इसी चीज़ को यूटिलाइज किया जाएगा। ये चीज़ आपको ख्याल में बैकग्राउंड में रख के आपको आगे पढ़ना है। तो होम रूल लीग जो मूवमेंट है, मूवमेंट है, उस समय आप देखते हैं कि जब वर्ल्ड वार वन चल रहा होता है तो अंग्रेजों द्वारा कुछ कॉलोनी को डोमिनियन स्टेटस का, डोमिनियन स्टेटस दिया जाता है, जिसमें उदाहरण के तौर पर कनाडा है, न्यूजीलैंड है। तो होम रूल लीग के दौरान एनी बेसेंट और तिलक लोगों का मांग ये, मांग ये है कि भारत को भी ब्रिटिश साम्राज्य के अंदर डोमिनियन स्टेटस दे दिया जाए। अगर कनाडा को दिया जा सकता है, न्यूजीलैंड को दिया जा सकता है, तो भारत को भी डोमिनियन स्टेटस मिल सकता है। ये है हमारा होम रूल लीग का बैकग्राउंड और इसी बैकग्राउंड में हम लोग आगे मूव करते हैं। होम रूल लीग की स्थापना बिहार के पटना में होती है।
जो होम रूल लीग का एक यूनियन, एक यूनिट रहेगा जो बिहार में, उसकी स्थापना 16 दिसंबर 1916 को पटना में होगा और उसकी स्थापना करने वाले मौलाना मजहरुल हक होंगे। इसके प्रेसिडेंट मौलाना मज, जो होम रूल लीग जो पटना में बनेगा उसके मौलाना मजहरुल हक हैं और vice president Sarfaraz Khan and Purnendu Narayan Sinha हैं। और इसके होम रूल लीग जो पटना वाला यूनिट है उसके सेक्रेटरी रहेंगे B N Singh and Chandravanshi Sahay. Annie Besant जब होम रूल लीग चल रहा होता है तो एनी बेसेंट जो है बिहार में दो बार विजिट लेती हैं। इस तरह के फैक्ट कभी जब भी पूछ लेते हैं तो हमें तैयार रहने में कोई दिक्कत नहीं है। पहला विजिट जो लेंगी एनी बेसेंट वो 18 जुलाई 1918 को लेंगी और फिर सात दिन बाद दूसरा विजिट लेंगी वो है 25 जुलाई। पटना आएंगी Annie Besant home rule league को बढ़ाने के लिए 25 जुलाई 1918 को लेंगी। एक चीज, चूंकि एनी बेसेंट का जिक्र हो रहा है तो थोड़ा सा अगर एनी बेसेंट के बारे में जानकारी रहे तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। एनी बेसेंट जो है पहली 1917 का जो सेशन होता है कैलकटा सेशन कांग्रेस का, उस कैलकटा सेशन की अध्यक्ष होती हैं एनी बेसेंट और इस तरह से वो पहली women president of Indian National Congress बनती हैं। ये चीज़ ध्यान में रखना होगा आपको कि एनी बेसेंट जो है किस चीज़ की प्रमोटर हैं, तो एनी बेसेंट फैबियनिज्म को प्रमोट करती हैं। क्या है फैबियनिज्म? फैबियनिज्म कहता है कि सोशलिज्म तो आए, फैबियनिज्म कहता है कि सोशलिज्म आए पर धीरे धीरे आए। Socialism in a slow manner is a Fabianism. Socialism जब जनता तैयार हो जाए, सरकार तैयार हो जाए तो सोशलिज्म आए पर धीरे धीरे आए, तो फैबियनिज्म की बहुत बड़ी सपोर्टर हैं। और जो डोमिनियन स्टेटस की बात करती हैं वो आयरिश मॉडल है कि आप हुकूमत रहेगा अंग्रेज का पर उसी में एक, एक स्वायत्त इकाई, एक इंडिपेंडेंट इकाई बनेगा जिसको हम डोमिनियन स्टेटस कहेंगे। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और इससे ज़्यादा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं हैं और नेशनल हिस्ट्री का ही पार्ट है। एक चीज़ आपको बता दें कि 1920 में all India home rule league जो है इसको मर्ज कर दिया जाएगा कांग्रेस में। ये नेशनल हिस्ट्री का पार्ट है, पर थोड़ा सा आप जान लें। यहाँ पे मौलाना मजहरुल हक का हम लोगों ने जिक्र किया, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि अगर कुछ लोगों के नाम अगर स्वर्णिम अक्षरों में लिखे जाएंगे तो उसमें मौलाना मजहरुल हक का नाम रहेगा। इनके बारे में एक बहुत ही सुंदर एक एनेक्डोट है। जब चंपारण सत्याग्रह चल रहा होता है, चंपारण सत्याग्रह में जब शुक्ला जी, राजकुमार शुक्ला जी गांधी जी को लेकर कलकत्ता से पटना लेकर आते हैं, तो गांधी जी, गांधी जी को फ्रेश होना रहता है, नहाना रहता है, वॉशरूम को यूज़ करना रहता है। तो उस समय जो शुक्ला जी हैं ये तो सिंपल वर्कर हैं, एक किसान नेता हैं, कांग्रेस के एक अदना सा सपोर्टर है, एक वर्कर हैं। तो ये सोचते हैं कि गांधी जी बड़े नेता हैं और मेरे कहने पर आए हैं, तो वो लेकर सीधे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के यहाँ लेकर जाते हैं, जो हमारे पहले राष्ट्रपति हुए। उनके यहाँ ले जाते हैं कि इनके यहाँ व्यवस्था होगी, गांधी जी वॉशरूम को यूज़ कर लेंगे, फ्रेश हो लेंगे और फिर मोतिहारी के लिए निकल चलेंगे, चंपारण के लिए निकल चलेंगे। पर राजेंद्र बाबू उस दिन संजोग से पटना में एब्सेंट थे, नहीं थे, और बिना उस समय उतनी, अ, सिस्टम भी नहीं था कि लोग बता के पहुंचते थे। तो राजेंद्र बाबू के यहाँ ले जाते हैं तो इनके वर्कर जो हैं, जो इनके स्टाफ हैं, वो शुक्ला जी को उतना सीरियसली नहीं लेते हैं, क्योंकि एक सिंपल अदना सा कार्यकर्ता हैं। और जब ये शुक्ला जी कहते हैं कि गांधी जी आए हैं, इसीलिए ये कहा जाता है कि गांधी जी को गांधी जी अगर किसी मिट्टी ने बनाया है तो वो बिहार की मिट्टी चंपारण ने बनाया है, और गांधी जी को अगर नेशनल प्लेटफॉर्म पर महात्मा गांधी और बापू बनाया है तो वो चंपारण सत्याग्रह ने बनाया है। बिहार की उस मिट्टी के कारण ही गांधी जी गांधी जी बनते हैं। योग्यता तो रहता ही है, पर प्लेटफॉर्म चंपारण सत्याग्रह देता है। तो गांधी जी को लगता है कि ये शुक्ला जी को तो सीरियसली ले नहीं रहे हैं, और वॉशरूम एक जो स्टाफ वाला वॉशरूम है वही यूज़ करने के लिए दे दिया जाता है। राजेंद्र बाबू उस समय प्रोफेसर रहते हैं, तो ये दो वॉशरूम रहता है, एक पर्सनली यूज़ करते हैं और इनके इष्ट मित्र यूज़ करते हैं, एक स्टाफ लोग यूज़ करता है। तो गांधी जी वगैरह को स्टाफ वाला वॉशरूम दिया जाता है। गांधी जी को लगता है कि दिक्कत होगी, गांधी जी अपने मित्र मौलाना मजहरुल हक को याद करते हैं जो साथ में बैरिस्ट्री की पढ़ाई लंदन में करते थे, और इस तरह से गांधी जी मजहरुल हक के जात यहाँ जाते हैं। और मजहरुल हक पटना के बहुत बड़े जमींदार परिवार के हैं और ये पैलेशियल घर में रहते हैं, और इनके घर का नाम था सिकंदर मंजिल। इनके घर का नाम था, इनके महल का नाम था सिकंदर मंजिल। तो मौलाना मजहरुल हक गांधी जी के परम मित्र रहे हैं और एक गजब के फ्रीडम फाइटर रहे हैं। बाद में अभी आज ही के क्लास में डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या इनका योगदान है। तो होम रूल लीग में इससे ज़्यादा अपने बिहार के लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको ये नाम थोड़े से ध्यान में रखने होंगे और मूव करना होगा। Let's move to the next part, Khilafat movement. जो खिलाफत मूवमेंट पे बिहार का योगदान क्या रहेगा, ये अगर आप फोटो देखते हैं तो ये शौकत अली का फोटो है। देखिए खिलाफत मूवमेंट का अगर आप बैकग्राउंड देखेंगे तो इंडिया में दो लोग लीड कर रहे हैं, मोहम्मद अली एंड शौकत अली।
आपको लग रहा हो कि शौकत अली का ही केवल पिक्चर क्यों है? शौकत अली का हमने पिक्चर इसलिए लगाया है कि जब खिलाफत मूवमेंट होता है तो शौकत अली पटना विजिट करते हैं, मोहम्मद अली जौहर नहीं करते हैं, ही विजिटेड पटना। तो ये पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने पिक्चर डाल दिया कि ताकि आपके जहन में रह सके। पहली बात यह है कि खिलाफत मूवमेंट का थोड़ा बैकग्राउंड पता रहे तो चीज़ों को रिलेट करने में सहूलियत होगी। खिलाफत मूवमेंट, मैंने अभी आपको बताया कि खिलाफत मूवमेंट में क्या हो रहा है। 1914 से 18 के बीच में फर्स्ट वर्ल्ड वार चल रहा है। फर्स्ट वर्ल्ड वार में टर्की ब्रिटेन के खिलाफ है और जब टर्की ब्रिटेन के खिलाफ है तो वो ओटोमन एम्पायर माना जा रहा है और टर्की हार जाता है। जब टर्की हारता है तो अंग्रेजी हुकूमत, अंग्रेज हुकूमत क्या करती है कि जो सुल्तान ऑफ टर्की है, जो सुल्तान ऑफ टर्की है ये ओटोमन एम्पायर है, और जो ओटोमन एम्पायर के ये सक्सेसर्स रहे हैं तो इनको जो है पूरे विश्व के जितने भी मुसलमान हैं इनको अपना खलीफा मानते हैं, इनको अपना खलीफा मानते हैं। जब टर्की हारता है, जब टर्की का सुल्तान हारता है तो विश्व के मुसलमान अपनी हार मानते हैं और सोचते हैं कि अंग्रेजी हुकूमत के चलते अब इस्लाम खतरे में है, इस्लाम इन डेंजर है। तो उस अंग्रेजी हुकूमत के खतरे के कारण पूरे विश्व के हिंदू, पूरे विश्व के मुसलमान उसका विरोध करते हैं और वही विरोध उर्दू में उसको आप खिलाफत, विरोध को आप खिलाफत बोलते हैं। और वही जो विरोध होता है टर्की के जो सुल्तान है उसको हराने के लिए और ब्रिटिशर्स द्वारा अपना टर्म्स डिक्टेट करने के लिए उसका विरोध होता है और उसी विरोध को आप खिलाफत मूवमेंट बोलते हैं। पूरे विश्व के मुसलमान उसका विरोध कर रहे हैं। भारत में जो मुसलमान उसको लीड कर रहे हैं वो है मोहम्मद अली, मोहम्मद अली जौहर और शौकत अली। और यही शौकत अली विजिट करेंगे पटना। तो जो खिलाफत कमेटी बिहार में बनती है वो अंजुमन इस्लामिया हॉल में बनती है। अभी भी पटना में अंजुमन इस्लामिया हॉल है। और हसन इमाम जो खिलाफत कमेटी पटना में बनेगी, बनेगी वो हसन इमाम उस समय कांग्रेस, कांग्रेस के बहुत बड़े नेता हैं, बहुत बड़ा नाम है हसन इमाम। रशीदुल हक का नाम को प्रस्तावित करेंगे कि रशीदुल हक जो हैं, जो खिलाफत कमेटी जो पटना में बनेगी उसकी अध्यक्षता करेंगे और हसन इमाम के इस प्रस्ताव का समर्थन राजेंद्र प्रसाद करेंगे, अनुमोदन राजेंद्र प्रसाद करेंगे, अनुमोदन हसन इमाम करेंगे और ये सेकंड करेंगे राजेंद्र प्रसाद। आपको इस समय ध्यान रखना होगा जब भी आप चीज़ों को पढ़ें तो समग्रता में पढ़ें। यहाँ पर आप देखें कि हसन इमाम प्रस्ताव कर रहे हैं, अनुमोदन कर रहे हैं, उस नाम को सेकंड राजेंद्र प्रसाद कर रहे हैं।
मामला किस चीज़ का है? खिलाफत मूवमेंट का है। खिलाफत मूवमेंट एक रिलीजियस मूवमेंट है, उस रिलीजियस मूवमेंट का पॉलिटिकल मूवमेंट जो हमारा स्वतंत्रता का आंदोलन है उससे कोई मतलब नहीं है। पर ध्यान रखना होगा कि 1916 में लखनऊ पैक्ट हो चुका है। जब लखनऊ पैक्ट हो चुका है तो हिंदू मुस्लिम की यूनिटी जो है वो पीक पर है, और उसी के कारण आप ये देखते हैं कि एक इस्लामिस्ट मूवमेंट है जिसका कोई मतलब नहीं है पॉलिटिकल मूवमेंट से, फिर भी उसको सपोर्ट किया जा रहा है। और जो सेंट्रल खिलाफत कमेटी बनती है उसकी अध्यक्षता हमारे बापू और गांधी जी करते हैं। तो इस तरह से आपको खिलाफत मूवमेंट को पढ़ना होगा। इससे ज़्यादा हमारे लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट है भी नहीं, और खिलाफत मूवमेंट में बहुत बड़ा कुछ होता नहीं है। बस ये ध्यान रखना होगा कि शौकत अली पटना विजिट करते हैं, मोहम्मद अली जौहर नहीं। इस तरह से हम लोग अब आगे मूव करते हैं। आपको एक चीज़ दो चीज़ मैं थोड़ा सा बताते चलूँ, होम रूल लीग में दो तीन चीज़ को मैं छूट गया जो एग्जाम में कभी कभी पूछ लेता है। होम रूल लीग के समय ही तिलक ने कहा था कि Swaraj is my birth right, Swaraj is my birth right and I shall have it. तो होम रूल लीग के समय ये तिलक का स्टेटमेंट है। तिलक का स्टेटमेंट एक और है कि आपको हमने पिछले क्लास में बताया है कि 26 या 27 से 30 दिसंबर के हर साल के अंत में कांग्रेस का अधिवेशन 3 दिवसीय होता था। तिलक ने इस समय कहा था कि यदि हम वर्ष में, एग्जाम में पूछता है इस तरह का प्रश्न, यदि हम वर्ष में एक बार, मतलब साल, साल, साल में एक बार होता था कांग्रेस का अधिवेशन, यदि हम वर्ष में एक बार मेंढक की तरह टरटर करेंगे, करेंगे तो हमें कुछ नहीं मिलेगा। ये तिलक का स्टेटमेंट है। तो हमारा कहने का मतलब है कि ऐसी चीज़ों को पढ़ना है कि जो एग्जाम में यूजफुल हो सके। तो ये दोनों स्टेटमेंट तिलक का बहुत इंपॉर्टेंट है और इस स्टेटमेंट को आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा तो अच्छा होगा। यहीं पर एक चीज़ और, चूंकि स्टेटमेंट की बात हो रही है, फैक्ट की बात हो रही है, तो एक चीज़ और यहीं पर हम लिखते चले कि मौलाना मजहरुल हक बहुत बड़े, he is one of my favourite leaders of the India's freedom struggle, तो मेरे बहुत फेवरेट है। तो उनका एक लाइन है कि फेट ऑफ भविष्य, मतलब फेट मतलब भव-, fate of Hindu and Muslim is same, either we will sail together और वी विल सिंक टुगेदर। ये मौलाना मजहरुल हक का statement, sink together as we are sailing in same boat. हम लोग एक ही नाव में सफ़र कर रहे हैं, हिंदू और मुसलमान। हम लोग या तो साथ में नए दरिया को पार कर लेंगे या इस दरिया में दोनों कोई डूब जाएंगे। तो हम लोग दोनों का, और इसको आप मेंस में जब भी हिंदू मुस्लिम यूनिटी वाला इशू पर लिखने के लिए आए तो इस चीज़ को आप कोट करेंगे and this will give you the brownie point in the mains. यही सब चीज़ें आपको ब्राउनी पॉइंट देंगी। तो हमारा यही कहने का मतलब है कि हमने आपको तीन स्टेटमेंट का जिक्र कराया। एक स्टेटमेंट आपको पता होगा, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा कि तिलक ने ये कहा है। और तीसरा है the fate of the Hindu and Muslim is same, either will sail together और will sink together. Now let us start our discussion to the non cooperation movement. और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग को यहीं पे ध्यान में रखना होगा। ये उसका पूरा फेज 1920 से लेके 22 तक माना जाता है। जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बिहार में किसको कौन लीड करता है, तो बिहार में हमारे देश के पहले राष्ट्रपति प्रति राजेंद्र प्रसाद लीड करते हैं। राजेंद्र बाबू बिहार में इस पूरे मूवमेंट को लीड करेंगे। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का थोड़ा सा अगर हमें बैकग्राउंड पता रहेगा तो चीज़ों को समझने में बहुत सहूलियत होगी। पर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट किन मुद्दों पर होता है? एक पंजाब इनजस्टिस पर होता है। पंजाब इनजस्टिस क्या है? जालियांवाला बाग मैसेकर होता है। डायर हमारे देश के लोगों की नृशंस हत्या करता है, हंटर कमीशन बनती है और हंटर कमीशन उस डायर को बरी कर देती है। तो वही तो पंजाब इनजस्टिस है। तो non cooperation movement was against the Punjab injustice. दूसरा आपको हमने बताया कि 1916 में लखनऊ पैक्ट हो चुका है, हिंदू मुस्लिम यूनिटी पीक पर है, सुल्तान ऑफ टर्की हार चुका है, टर्की का सुल्तान खलीफा माना जाता है और देश के मुसलमानों को लगता है कि टर्की की हार हम मुसलमानों की हार है, उसके लिए खिलाफत कमेटी बनती है। तो दूसरा जो इशू होता है वो है खिलाफत रॉन्ग। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का दूसरा मुद्दा ये है। और तीसरा है स्वराज, कि हमें स्वराज दो। तो ये तीन मुद्दों पर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट होता है पूरे देश में। नॉन कॉपरेशन का मतलब क्या है? असहयोग करेंगे। कैसे असहयोग करेंगे? तुम स्कूल चलाओगे, हम स्कूल में नहीं जाएंगे। तुम कोर्ट चलाओगे, हम कोर्ट में वकील के रूप में भाग नहीं लेंगे। जब हम असहयोग करेंगे, जब लोग असहयोग करना स्टार्ट कर देंगे, तो तुम्हारा सिस्टम जो है, जिसने तुमने सिस्टम को बनाया है, ये सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। पर ये सिस्टम कोलैप्स करेगा तो हमारे लोगों को दिक्कत होगी। जब हमारे लोगों को दिक्कत होगी तो हम एक पैरेलल सिस्टम खड़ा करेंगे। वो कैसे पैरेलल सिस्टम खड़ा करेंगे वो हम आगे देखते हैं। इंपॉर्टेंट लीडर्स ऑफ खिलाफत मूवमेंट कौन-कौन हैं? हमने पहला बताया कि राजेंद्र प्रसाद बहुत बड़ा नाम है। दूसरा बिहार के बहुत बड़े नाम है डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिन्हा, बहुत बड़ा नाम है। श्री कृष्ण सिंह बड़े नाम हैं। अनुग्रह नारायण सिन्हा को आप बिहार विभूति कहते हैं, श्री कृष्ण सिंह को बिहार केसरी कहते हैं, ये सब बड़े नाम हैं। तीस-, तीसरा बड़ा नाम है ब्रजकिशोर प्रसाद का। ब्रजकिशोर प्रसाद को जेपी के ये समझी रहे हैं, जो जयप्रकाश जो लोकनायक जयप्रकाश हैं, उनके ये समधी रहे हैं, सॉरी समधी नहीं, इनके फादर इन लॉ रहे हैं, मतलब ससुर रहे हैं, sorry I am extremely sorry. तो ये सब बड़े बड़े नाम हैं और यही जो है खिलाफत मूवमेंट को बिहार में लीड करेंगे। जबकि बिहार में इन मुद्दों पर होता है तो याद रखिए कि थोड़ा सा मैं हल्का सा और आपको बैकग्राउंड बता दूं कि जब जालियांवाला बाग मैसेकर होता है तो देश का जो इंटेलेक्चुअल वर्ग है बहुत ही व्यथित होता है और उसमें एक बहुत बड़ा नाम है, साहित्य का बड़ा नाम है, उनका नाम है बिस्मिल अजीमाबादी। और ये प्रश्न पूछा हुआ है, बिस्मिल अजीमाबादी। बिस्मिल अजीमाबादी ने जालियांवाला बाग जब मैसेकर देखते हैं तो अंत में एक पत्रिका है सब, एस ए बी एच सब, ये पत्रिका दिल्ली से निकलती है और इस पत्रिका जो दिल्ली से निकलती है इसमें बिस्मिल अजीमाबादी एक कविता लिखते हैं, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। बहुत लोग इसको बिस्मिल का मानते हैं, बहुत लोगों का कहना है कि बिस्मिल इसको लिखे हैं, बिल्कुल गलत है। बिस्मिल ने सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, इसको फेमस जरूर किया है, पर लिखा है बिस्मिल अजीमाबादी ने 1921 में। इसी कड़ी में अगर आप देखेंगे तो एक और बड़ा नाम है हर्षद मेहतानी, क्योंकि यहीं पे बता दे रहे हैं आपको हर्षद मेहतानी। हर्षद मेहतानी जो हैं वो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के बहुत बड़े नेता हैं और 1921 में इनका कंट्रीब्यूशन यह है कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की अध्यक्षता करते हैं और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की अध्यक्षता करते हुए पहली बार ये इनकलाब जिंदाबाद लिखते हैं। इनकलाब जिंदाबाद, ये इनकलाब जिंदाबाद है, इसको फेमस किसने किया? भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने किया। जब वो सेंट्रल असेंबली में बम फेंकते हैं तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा लगाते हैं, तो हमारे और आपके जहन में ये रहता है कि हो सकता है इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह बटुकेश्वर दत्त ने लिखा है, पर लिखा हर्षद मेहतानी ने है। इस चूंकि इस तरह का प्रश्न पूछा जा चुका है तो आपको आगे तैयार होना होगा। और हर्षद मेहतानी का एक और स्लोगन बहुत फेमस हुआ है, आज़ाद ए कामिल। इसका मतलब क्या है आज़ाद ए कामिल? मतलब कंप्लीट इंडिपेंडेंस। जो बाद में लाहौर सेशन में हमारा जो, जो लाहौर सेशन होता है उसमें हम लोग का रिजोल्यूशन होता है इंडियन नेशनल कांग्रेस का कंप्लीट इंडिपेंडेंस, उस पर हम लोग आएंगे। पर ध्यान रखिएगा हर्षद मेहता ने इनकलाब जिंदाबाद लिखते हैं और पहली बार आज़ाद कामिल मतलब कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात करते हैं। तो ये हमारे लिए थोड़ा सा बाहर की चीज़ें हैं, पर पता रहे तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखिए आपने क्या किया नॉन कॉपरेशन में, हम असहयोग करेंगे। जब असहयोग करेंगे तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को क्या करेंगे, हम पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, हमारे बच्चे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में नहीं जाएंगे। जब एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में नहीं जाएंगे तो आपका आंदोलन लंबा चलता है। जब आंदोलन तीन-तीन साल तक चलता है तो बच्चे कहाँ पढ़ेंगे? तो उसके लिए बिहार विद्यापीठ की स्थापना होती है। और अगर आप सच्चे तौर पर माने तो बिहार विद्यापीठ जो बनती है वो उस समय कंटेम्प्ररी भारत की एक नई नई नालंदा यूनिवर्सिटी बनती है। मैं इसको इसलिए बोलता हूं कि नई नालंदा यूनिवर्सिटी बनती है क्योंकि यूनिवर्सिटी बिल्डिंग से नहीं बनता, यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी से नहीं बनता, यूनिवर्सिटी पढ़ने वालों से बनता है और पढ़ाने वालों से बनता है। इस बिहार विद्यापीठ की अगर सबसे नोटेबल स्टूडेंट की आप जिक्र करें तो हमारे लोकनायक जयप्रकाश नारायण इसके स्टूडेंट रहे हैं। आपको ध्यान रहना चाहिए कि अबुल कलाम आज़ाद बहुत बड़े वक्ता हैं, मुस्लिम हैं और 1940 के बाद से लगातार कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे हैं, इस पर बाद में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। अबुल कलाम आज़ाद बहुत बड़े ओरेटर हैं, इनसे बड़ा ओरेटर आपको देश में नहीं मिलेगा। Abul Kalam Azad non cooperation movement के लिए, उसके प्रचार के लिए पटना में आते हैं और जबरदस्त भाषण देते हैं। जेपी उस समय पटना कॉलेज के स्टूडेंट रह रहे हुए हैं। 20 दिन बाद जेपी का एग्जाम है और अबुल कलाम आज़ाद की भावना से, उनकी आवाज़ से, उनकी बात से, उनकी ओरेटरी स्किल से इतने प्रभावित होते हैं कि पटना कॉलेज को छोड़ देते हैं। 20 दिन बाद परीक्षा होता है और बिहार विद्यापीठ को ज्वाइन कर लेते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर जेपी के बारे में जितनी जानकारी आपको मिले उसको आप कलेक्ट करेंगे। इनकी एक किताब है वाई सोशलिज्म, वो जेपी की किताब है। जयप्रकाश की एक उनके परम मित्र हैं राम वृक्ष बेनीपुरी। राम वृक्ष बेनीपुरी ने किताब एक लिखा है जयप्रकाश, उसमें कहा गया है, कहते हैं उसको जयप्रकाश जो नहीं मरण से डरता है, अग्निकुंड में ज्वाला बूझते देख स्वयं कूद जो पड़ता है। तो जेपी के बारे में आप तैयार रखिएगा। इनकी एक किताब है जो राम वृक्ष बेनीपुरी ने लिखा है और वाई सोशलिज्म खुद जेपी ने लिखा है। ये 20 दिन का एग्जाम छोड़ देते हैं और बिहार विद्यापीठ में चले जाते हैं। और हमने आपको बोला कि बिहार विद्यापीठ बहुत बड़ा यूनिवर्सिटी है, बहुत बड़ा नेशनल नालंदा यूनिवर्सिटी उस समय रहा, क्योंकि इसके चांसलर मौलाना मजहरुल हक बनते हैं, जो बैरिस्ट्री की पढ़ाई लंदन से करके आते हैं और गांधी जी के बैचमेट रहे हैं। इसके वाइस चांसलर ब्रजकिशोर प्रसाद रहते हैं, जो बाद में जेपी के ससुर, ससुर बनते हैं। इसके प्रिंसिपल हमारे देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद होते हैं। जब इतने बड़े-बड़े लोग इसमें रहेंगे और इसमें पढ़ाने वाले उस समय के बहुत बड़े वकील डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह रहते हैं। अनुग्रह नारायण सिंह या सिन्हा है, ये औरंगाबाद के रहने वाले हैं। औरंगाबाद में एक गांव है पुइवा, वहाँ के रहने वाले हैं। इनके बेटा हुए सत्येंद्र नारायण सिन्हा जो बिहार के मुख्यमंत्री रहे। सत्येंद्र नारायण सिन्हा के बेटा हुए निखिल कुमार जो नागालैंड और केरल के राज्यपाल रहे और फिर दिल्ली के पुलिस कमिश्नर भी रहे हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे तो ये अनुग्रह नारायण सिन्हा वहाँ पर पढ़ाते थे, राजेंद्र बाबू उसके प्रिंसिपल थे और जेपीएसए स्टूडेंट थे। तो यह यूनिवर्सिटी तो बहुत अच्छा होना ही था। अगर आप बिहार विद्यापीठ का अभी की स्थिति में देखेंगे तो अगर पटना में जाएंगे तो ये आपका सदाकत आश्रम वाला जगह है। सदाकत आश्रम का एक भाग बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी के हाथ में है और एक भाग बिहार विद्यापीठ अभी भी चलता है। पर ये बिहार की त्रासदी है, ये बिहार का एजुकेशनल सिस्टम का कोलैप्स है कि जो इतना बढ़िया यूनिवर्सिटी था, बिहार विद्यापीठ स्कूल था, इसका हम लोगों ने अभी तक उतना इसको नाम नेम फेम हम लोग नहीं दे पाए और हिस्ट्री में ये मतलब आज के डेट में इसकी कोई भी वजूद नहीं है। अगर आप देखें तो बिहार विद्यापीठ जो बनती है इसका उद्घाटन करने, इसका गांधी जी आते हैं 6 फरवरी 1921 को। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के दौरान दौरान गांधी जी आएंगे और गांधी जी ही इसका उद्घाटन करेंगे। अगर आप देखें तो 30 सितंबर 1921 को सदाकत आश्रम पटना में है। सदाकत आश्रम, सदाकत आश्रम का मतलब क्या है? सदाकत आश्रम का मतलब है, सदाकत मतलब होता है abode of truth, abode of truth. Sadaqat Ashram की स्थापना कौन करेगा? मौलाना मजहरुल हक करेंगे। इसलिए मैं बोलता हूं कि ये मेरे फेवरेट लीडर हैं, मौलाना मजहरुल हक करेंगे। मौलाना मजहरुल हक उस समय के बहुत बड़े ऑनर हैं, बहुत बड़े ज़मींदार हैं। तो इनके पास वहाँ पे ज़मीन नहीं थी, ये पटना गया वाला रोड पर है। जब मौलाना मजहरुल हक के पास ज़मीन नहीं है तो एक इनके चेला हैं, उनका नाम है खैरूम मियाँ। उस समय उस एरिया में बागवानी था और मौलाना मजहरुल हक का कद इतना बड़ा था कि एक बार इन्होंने खैरूम मियाँ से कहा कि ज़मीन दे दो, और खैरूम मियाँ ने ज़मीन दे दिया और ये बहुत बड़ा ज़मीन था। अभी अभी जब प्रेजेंट स्थिति है, इसके एक पार्ट में बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ऑफिस है और आधा में बिहार विद्यापीठ चलता है, जिसका कोई बहुत बड़ा वजूद नहीं रहा है। सदाकत आश्रम हमारे एग्जाम के लिए क्यों इंपॉर्टेंट रहा है? जब राजेंद्र प्रसाद अंतिम दिनों में होते हैं, जब मरते हैं, तो सदाकत आश्रम जब राष्ट्रपति से हटते हैं तो राजेंद्र प्रसाद सदाकत आश्रम में ही अपना अंतिम समय बिताते हैं। एक उतना बड़ा राष्ट्रपति, एक उतना बड़ा फ्रीडम फाइटर, एक उतना बड़ा विद्वान एक ऑफिस में सदाकत आश्रम में अपना अंतिम सांस, अपना अंतिम समय गुजारते हैं। और अभी भी वहाँ पे राजेंद्र पुस्तकालय है, राजेंद्र भवन बना हुआ है सदाकत आश्रम में, तो थोड़ा सा पता होना चाहिए। मौलाना मजहरुल हक इतने बड़े लीडर थे कि सदाकत आश्रम की स्थापना करते हैं और इसी सदाकत आश्रम से एक पत्रिका निकलती है जिसका नाम है मदरलैंड। और ये ना जाने इसको जितना भी आप स्टार लगा दें वो कम रहेगा। कभी ना कभी आप अगर एग्जाम दे रहे होंगे तो आपको ये चीज़ मिलना ही मिलना है। तो मदरलैंड की मदरलैंड जो पत्रिका है मौलाना मौलाना मजहरुल हक स्टार्ट करते हैं अपने सदाकत आश्रम पटना से। और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के समय अगर आप किसानों का सबसे बड़ा लीडर के रूप में देखेंगे तो स्वामी विद्यानंद उभर के आते हैं। कल्टीवेटर्स के बहुत बड़े नेता हैं स्वामी विद्यानंद। ऑप्शंस में आपको स्वामी सहजानंद रहेगा पर वो सही नहीं रहेगा। उस समय स्वामी सहजानंद इतने एक्टिव नहीं रहे हैं। स्वामी सहजानंद जब एक्टिव होंगे तो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में उसको डिस्कस करेंगे। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के समय सबसे बड़ा किसान का नेता है स्वामी विद्यानंद। और किस एरिया में बहुत फेमस हैं ये? भागलपुर वाला जो बेल्ट है उस एरिया में बहुत फेमस है स्वामी विद्यानंद। और इस तरह से हम लोग नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को ख़त्म कर लिए और नॉन कॉपरेशन मूवमेंट से जितने भी प्रश्न आएंगे आप बनाने की स्थिति में होंगे, ये हमारा दावा है। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद। फिर हम लोग अगले लेक्चर में मिलते हैं। Thank you very much.
आज हम लोग modern history of the Bihar का लेक्चर सिक्स आज स्टार्ट करेंगे। और अगर आप मेरे दृष्टिकोण से पूछेंगे कि सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा टॉपिक है, तो आज वाला ऐसा टॉपिक है कि यहाँ से मिनिमम आप दो क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आप इस एरिया से हमेशा bpsc का फेवरेट एरिया है और bpsc हमेशा इससे क्वेश्चन पूछा है। हमारी कोशिश ये रहेगी कि आपको इतने अच्छे कंटेंट हम लोग दे दें कि इससे बाहर क्वेश्चन नहीं मिले आपको एग्जाम में। यहाँ पर एक चीज़ और हम लोग क्लैरिफाई करना चाहते हैं कि जब आपका एग्जाम सिक्सटी सेवेंथ हो जाएगा तो यही वीडियो का हम लोग स्क्रीनशॉट पोस्ट करेंगे और आपको बताएंगे कि एक भी क्वेश्चन इन वीडियोस से बाहर नहीं आएगा, क्योंकि हम लोगों ने इस तरह से इसको डिज़ाइन ही किया है और कवर किया है। बाकी आप पर निर्भर करता है कि आप कितना इसको ग्रास्प करते हैं। Let us start. आज जो हम लोग विषय तय करेंगे, आज जो कवर करेंगे, गया सेशन को कवर करेंगे। बिहार किसान सभा जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, इससे हमेशा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और साइमन कमीशन को आज कवर कर लेंगे बिहार में। बिहार के दृष्टिकोण से इन विषयों को कवर करेंगे। जैसे आप देखें सिक्सटी फिफ्थ bpsc में अनगिनत सवाल हैं। मैंने उदाहरण के तौर पर एक सवाल लिया है जिसमें पूछा गया है कि बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किसने किया। स्वामी सहजानंद सरस्वती, गंगा शरण सिन्हा, रामसुंदर सिंह, रामानंद मिश्रा। इसका आप उत्तर लेक्चर खत्म होने के बाद you will be in position to answer this, और इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में देंगे। सिक्सटी फिफ्थ bpsc का प्रश्न है। अब हम लोग सीधा स्टार्ट करते हैं। देखिए, bpsc बिहार में दो सेशन ऑफ द कांग्रेस हुए हैं। ये जो फोटो है ये है चितरंजन दास का। ये वही चितरंजन दास हैं जिनको सुभाष चंद्र बोस अपना राजनीतिक पॉलिटिकल गुरु मानते हैं, और यही चितरंजन दास हैं। इनकी एक किताब बहुत फेमस है, उस किताब का नाम है इंडिया फॉर इंडियंस। तो ये चितरंजन दास की किताब है इंडिया फॉर इंडियंस, और चितरंजन दास का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा है। जो पहला बिहार में दो कांग्रेस की अधिवेशन हुई है, एक अधिवेशन 1912 में होती है और 1912 में जो अधिवेशन होती है वो रघुनाथ मुधोलकर उसकी अध्यक्षता करते हैं। सिक्सटी सिक्स bpsc में प्रश्न पूछा गया है और मैक्सिमम लोगों ने गलत किया है। 1912 वाला जो अधिवेशन है वो पटना के बांकीपुर में होता है, बांकीपुर पटना में होता है। इसके 10 साल बाद ये सत्ताईसवां अधिवेशन होता है, ट्वेंटी सेवेंथ कॉन्फ्रेंस होता है 1912 वाला। 10 साल बाद 1922 में एक इंडियन नेशनल कांग्रेस की कॉन्फ्रेंस होती है और वो जो कॉन्फ्रेंस होती है वो गया में होती है और गांव का नाम है तेनई। गया किस नदी के तट पर है? फल्गु नदी के तट पर है। और 1922 वाला जो सेशन होता है उसकी अध्यक्षता चितरंजन दास करते हैं। चितरंजन दास को ही हम लोग देशबंधु कहते हैं। और एक है सी एफ एंड्रयूज, जो गांधी जी के परम मित्र हैं सी एफ एंड्रयूज को दीन बंधु कहते हैं। दोनों में थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे तो पूछा जाता है ये सब प्रश्न। दीन बंधु सी एफ एंड्रयूज को कहते हैं और सी आर दास को देशबंधु कहते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान जानकारी रखिएगा। ये जो गया वाला सेशन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, क्योंकि अगर आप देखें तो 1922 के आसपास नॉन कॉपरेशन मूवमेंट कोलैप्स कर जाता है। क्यों? चौरी चौरा में एक वायलेंट मूवमेंट होता है और गांधी जी चौरी चौरा में एक वायलेंट मूवमेंट होता है और गांधी जी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विथड्रॉ कर लेते हैं। उसी समय गया में एक सेशन होता है और गया वाला जो सेशन होता है इसमें दो कांग्रेस दो फांक में डिवाइड हो जाएगी। कांग्रेस में एक जो ग्रुप है वो है प्रो चेंजर्स और एक ग्रुप है नो चेंजर्स। नो चेंजर्स में कौन है? उसमें गांधी जी वाले ग्रुप के लोग हैं, उसमें राजेंद्र प्रसाद हैं, उसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, उसमें जवाहरलाल नेहरू हैं। ये कहते हैं कि हमें जो आज़ादी मिलनी चाहिए वो नॉन वायलेंट तरीका से मिलना चाहिए, और नॉन वायलेंट तरीका से अभी जनता तैयार नहीं हुई है, जनता को हमें तैयार करना होगा और फिर आज़ादी लेना होगा। इसके लिए हमें सोशल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, जनता के बीच में जाने की ज़रूरत है, उनको समझाने की ज़रूरत है। वो नो चेंजर्स हैं। प्रो चेंजर्स कौन है? जवाहरलाल नेहरू, याद रखिए नो चेंजर्स में है, और इनके फादर मोतीलाल नेहरू प्रो चेंजर्स हैं। याद रखिए पिता और पुत्र में बहुत प्रेम रहता है, पर ideologically they are poles apart. आप यहाँ पर देखें तो मोतीलाल नेहरू हैं, चितरंजन दास हैं, ये प्रो चेंजर्स हैं। यहाँ पर बिहार में राजेंद्र प्रसाद नो चेंजर्स हैं, अनुग्रह बाबू नो चेंजर्स हैं। वहीं पर बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह प्रो चेंजर्स में आते हैं। और इस तरह से नो चेंजर वाले जो लोग हैं वो सोशल रिफॉर्म की बात करते हैं, प्रो चेंजर वाले बात कहते हैं कि 1919 वाला जो एक्ट है उसका नाम है मोंटगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। वो इनडायरेक्ट इलेक्शन तो 1909 में मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म दे ही चुका है। इनडायरेक्ट इलेक्शन को ये और उसको स्पेक्ट्रम को बढ़ा देता है और लोगों इंडियंस को बोलता है कि आप इसमें शामिल हो सकते हैं। तो ये बोलते हैं जो प्रो चेंजर्स हैं कि हमें सरकार में इंटर करना चाहिए और अंग्रेजी हुकूमत के लोग हमारे भविष्य को नहीं निर्धारण करेंगे, इसलिए हमें इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहिए। इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए इन लोग कहते हैं कि हम एक पार्टी बनाएंगे जिसका नाम रहेगा कांग्रेस स्वराज पार्टी। जो कांग्रेस स्वराज पार्टी है इसी को स्वराजिस्ट भी आप कभी जब भी पढ़ते हैं या प्रश्न पत्र में आपको आ सकता है, इन्हीं को स्वराजिस्ट बोलते हैं। Let me make the things very clear here कि Congress Swaraj party was not a party outside the Congress. ये कांग्रेस के अंदर की पार्टी है, ये वो पार्टी है, ये वो लोग हैं जो चुनाव लड़ेंगे पर they are not outside the Congress party. और कांग्रेस स्वराज पार्टी का गठन इलाहाबाद में होगा। इसके प्रेसिडेंट कौन बनेंगे? चितरंजन दास बनेंगे।
और इसके जनरल सेक्रेटरी कौन बनेंगे? मोतीलाल नेहरू बनेंगे, जो उस समय के बहुत बड़े बैरिस्टर हैं और नेहरू के, जवाहरलाल नेहरू के पिताजी हैं। जवाहरलाल नेहरू किस ग्रुप के हैं? जवाहरलाल नेहरू नो चेंजर्स के ग्रुप में हैं, पिताजी प्रो चेंजर्स के रूप में हैं। और यही खूबसूरती है कि पिता और पुत्र में बहुत प्रेम है, पर आइडियोलॉजिकली दोनों में ideologically they are poles apart. Bihar में जो स्वराजिस्ट है इसको कौन लीड कर रहा है? बिहार में स्वराजिस्ट में बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह लीड करेंगे, जिनको बिहार केसरी भी कहा जाता है। और बिहार में नो चेंजर्स को कौन लीड कर रहे हैं? बिहार के पहले deputy chief minister Anugrah Narayan Singh lead कर रहे हैं और देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लीड कर रहे हैं, ब्रजकिशोर प्रसाद लीड कर रहे हैं। ये सब वहां पे नो चेंजर्स कैंप के हैं। तो 1922 वाला जो गया का सेशन है, भारतीय इतिहास में जब कांग्रेस का डिवीजन होता है, कांग्रेस के अंदर ही डिवीजन होती है, वो अलग बात है, कांग्रेस के बाहर पार्टी नहीं बनती है, उसमें गया सेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। और गया सेशन चूंकि बिहार में होता है तो इसलिए आप हमेशा देखेंगे कि एग्जाम में हमेशा प्रश्न पूछा जाता है। चूंकि बिहार के एक बहुत बड़े नेता हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो हमारे पहले राष्ट्रपति बनते हैं। याद रखिए कि 1909 में इनका जो स्टेटमेंट है, चूंकि अभी ध्यान में आ गया तो मैं सोचा आपको बता दूं कि 1909 में आता है मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स, जिसको आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 भी बोलते हैं। मॉर्ली और मिंटो क्या है? मॉर्ली सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, मिंटो क्या है? वाइसराय है। वाइसराय इंडिया में रहता है। उस समय अंग्रेज की, अंग्रेज हुकूमत की बहुत सारे कॉलोनीज रहते थे, तो हर एक आदमी को ब्रिटिश पार्लियामेंटेरियन को असाइन किया जाता था कि भारत का ये आप देखेंगे, एक्स देखेगा, कनाडा का वाई देखेगा, न्यूजीलैंड का जेड देखेगा। तो मॉर्ली जो इंचार्ज बनते थे लंदन में, वो मॉर्ली थे, जिनको सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बोला जाता था, और भारत का जो हेड रहता था उसको वाइसराय बोलते थे, जिसको पहले गवर्नर जनरल बोला जाता था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अंठावन आता है, जिसमें गवर्नमेंट गवर्नर जनरल का नाम बदल के वाइसराय कर दिया जाता है, ताकि ये लगे कि अब ब्रिटिश क्राउन हम लोग को रूल कर रही है। उसी तर्ज पे अभी मैंने आपको मॉन्टगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म बताया, तो मॉन्टगू जो हैं सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं और चेम्सफोर्ड क्या हैं? वाइसराय हैं, जो भारत में है, जो उन्नीस सौ उन्नीस में आता है। उन्नीस सौ नौ में पहली बार अंग्रेजों के लिए, सॉरी मुसलमान के लिए, मुस्लिम के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट आता है। जो सेपरेट इलेक्टोरेट होता है वो ये कहता है कि हिंदुओं का ये साफ क्लियर करने की कोशिश होती है कि हिंदुओं के इंटरेस्ट अलग हैं, मुसलमानों के इंटरेस्ट अलग हैं। एक तरह से ये डिवाइड एंड रूल का क्लासिक उदाहरण है। इसीलिए बिहार के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अगर किसी को फादर ऑफ पाकिस्तान मानते हैं तो वो मिंटो को मानते हैं, मॉर्ली को नहीं मानते हैं। याद रखिएगा, मिंटो को मानते हैं, क्योंकि मिंटो वाइसराय है इंडिया में, और वाइसराय का ही ये सलाह था कि सेपरेट इलेक्टोरेट लेकर आया जाए। इसीलिए याद रखिएगा कि राजेंद्र प्रसाद ने मिंटो को फादर ऑफ पाकिस्तान कहा है।
क्योंकि इनका मानना है कि उस नींव को, उस बीज को मिंटो ने रोपा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 लाकर, जिसमें सेपरेट इलेक्टोरेट का जिक्र है। ये थोड़ा सा बाहर की चीज़ है क्योंकि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे ख्याल आ गया क्योंकि राजेंद्र प्रसाद वगैरह का जो भी स्टेटमेंट है वो बहुत ही एग्जाम के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। Now let us move. जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है बिहार के लिए, किसान सभा। आप इसको पाएंगे कि बिहार वो भूमि रही है जो किसान सभा, जो किसान आंदोलन की जनक रही है। इसी मिट्टी से किसान आंदोलन पनपता है। ये जो फोटो है ये है स्वामी सहजानंद सरस्वती का फोटो है। ये जो फोटो है बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह का है, जिनको बिहार केसरी भी कहा जाता है। और अभी आपको हमने, मैंने बताया ये गांधी जी के कैंप के नहीं हैं, ये मोतीलाल नेहरू चितरंजन दास वाले कैंप के हो जाते हैं और ये प्रो चेंजर्स ग्रुप में चले जाते हैं। अब देखिए जो किसान सभा है, अब जब 1922 से 23 के बीच में दो आदमी हैं, एक है मोहम्मद जुबैर। आपको पता होना चाहिए कि ये मुंगेर के रहने वाले हैं और मुंगेर में ये खड़गपुर वाला जो आपको ज्योग्राफी में भी हम लोगों ने पढ़ा है, खड़गपुर कंस्टिट्यूएंसी से चुनाव जीतते हैं मोहम्मद जुबैर। और एक और हैं श्री कृष्ण सिंह। ये दोनों मुंगेर में किसान के बीच में जाते हैं और क्योंकि इनका ये मानना है कि अगर देश को स्वतंत्रता चाहिए तो एक अनटैप्ड पोटेंशियल है, किसान एक अनटैप्ड पोटेंशियल है, उसको जगाना होगा और अगर हम लोगों ने उसको जगा लिया तो देश को आज़ादी मिल सकती है। तो 1922 से 23 के बीच में मोहम्मद जुबैर और श्री कृष्ण सिंह किसानों के बीच में रहते हैं और किसानों को जगाने की कोशिश करते हैं और फाइनली इसका कल्मिनेशन नवंबर 1929 में होता है। नवंबर 1929 में सोनपुर में, जो पटना के पास है, सोनपुर में एक बहुत बड़ा सम्मेलन किसानों का रखा जाता है, जिसका नाम है बिहार प्रोविंशियल किसान सभा। अगर हिंदी में देखें तो बिहार प्रांतीय किसान सभा की एक बैठक होती है नवंबर 1929 में। इसकी अध्यक्षता कौन करता है? स्वामी सहजानंद सरस्वती इसकी अध्यक्षता करेंगे। इसके जनरल सेक्रेटरी महासचिव कौन रहेंगे? श्री कृष्ण सिंह को बनाया जाता है। और इसी तरह बिहार प्रोविंशियल किसान सभा की जो स्थापना होती है नवंबर 1929 में हो जाती है और बिहार के सोनपुर में होती है। तो ये हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और उस समय मैंने आपको भी बता रखा है कि किसानों को जगाने की बात हो रही है। इसी 1929 में सरदार वल्लभ भाई पटेल बिहार विजिट करते हैं। उन्नीस सौ उनतीस में वल्लभ भाई पटेल किसानों को जगाने के लिए बिहार विजिट करते हैं और <coughs> सॉरी बिहार विजिट करते हैं और किसानों से मिलते हैं, किसानों से रूबरू होते हैं, उनकी दर्द को समझते हैं। देखिए बिहार में दो तीन डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट अब है, ध्यान रखिएगा इन डेट को। एक है उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस। उन्नीस सौ चौंतीस में मैंने आपको बताया कि जो पहला बिहार प्रांतीय किसान सभा की बैठक सोनपुर में हो जाती है और वहीं पे उसकी नींव रखी जाती है। उन्नीस सौ चौंतीस जो कि सेकंड बिहार प्रोविंशियल किसान सभा होगा, सेकंड बिहार, बिहार प्रोविंशियल किसान सभा चौंतीस में होगा और थर्ड बिहार प्रोविंशियल किसान सभा, बिहार प्रांतीय किसान सभा की बैठक पैंतीस में होगी और जो चौंतीस में बैठक होती है वो गया में बैठक होगी। जो पैंतीस में बैठक होती है ये हाजीपुर में बैठक होती है। हाजीपुर क्या है, आप गंगा पुल पार करेंगे तो आप हाजीपुर पहुंच जाते हैं। तो जो गया में बैठक होती है इसकी अध्यक्षता कौन करेगा, तो पुरुषोत्तम दास टंडन अध्यक्षता करेंगे बिहार प्रांतीय किसान सभा की द्वितीय बैठक की। और जो तृतीय बैठक होती है उसकी अध्यक्षता स्वामी सहजानंद सरस्वती करते हैं, जो बिहार के देश के बहुत बड़े किसान नेता हैं। और मैं इसलिए बोलता हूं कि किसान सभा की नींव बिहार में रखी जाती है कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड बिहार प्रांतीय किसान सभा की बैठक की सफलता के बाद उन्नीस सौ छत्तीस में ऑल इंडिया किसान सभा का गठन होगा। इस दोनों की सफलता के बाद और उन्नीस सौ छत्तीस में जो ऑल इंडिया किसान सभा की गठन होती है, ऑल इंडिया किसान सभा की जो, जो फॉर्मेशन होती है इसके प्रेसिडेंट बनेंगे स्वामी, वो स्वामी सहजानंद सरस्वती। उस समय स्वामी सहजानंद सरस्वती बिहार प्रांतीय किसान सभा, किसान सभा के अधिवेशनों के बाद, उसके, उसके प्रचार के बाद, किसानों को जगाने के बाद देश के पटल पर एक बहुत बड़े किसान नेता के रूप में उभरते हैं और स्वामी सहजानंद सरस्वती ऑल इंडिया किसान सभा के अध्यक्ष बनते हैं। और जो जनरल सेक्रेटरी बनते हैं वो एन जी रंगा बनते हैं। ध्यान रहना चाहिए यहाँ पर आपको, यहाँ पर मैं बताते चलूं कि एन जी रंगा साउथ इंडिया के बहुत बड़े किसान नेता हैं, इसलिए जनरल सेक्रेटरी एन जी रंगा को बनाया जाता है। अगर आप स्वामी सहजानंद की बात करें तो स्वामी सहजानंद सरस्वती बहुत बड़े नेता हैं, बहुत बड़े लेखक हैं, बहुत बड़े विचारक भी हैं। स्वामी सहजानंद सरस्वती एक पत्रिका निकालते थे जिसका नाम था हुंकार, और इस पत्रिका में किसानों की दर्द को लिखते थे। इनकी एक और इनकी जो किताब है जो बहुत फेमस है, मेरा जीवन मेरा संघर्ष, the other side of the shield, किसान सभा के संस्मरण, गया के किसानों की कारुण कहानी, Rent reduction in Bihar. हम आपको बताना चाहते हैं कि जब भी किसान का बात हो और अगर ऑप्शन में स्वामी सहजानंद सरस्वती रहे और आपको पता नहीं रहे, चूंकि बिहार में नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, तो आप अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो स्वामी सहजानंद सरस्वती के साथ ऑप्शन में जाइएगा, अगर पता नहीं रहे तो। ये जो बुक्स हैं इनको आप थोड़ा सा लिख लेंगे, अगर ध्यान रखेंगे तो याद आपको थोड़ा सा इसमें रखना पड़ेगा, क्योंकि ये जो एरिया है bpsc का बहुत फेवरेट एरिया है, तो हुंकार जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है हम लोग के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Now let us move. ये साइमन कमीशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो साइमन कमीशन ये हैं बिहार के पहले वित्त मंत्री और पहले finance minister and the first deputy CM of the Bihar. इनका नाम है डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह या डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिन्हा। ये कहाँ के रहने वाले हैं? औरंगाबाद। औरंगाबाद में एक गांव है पोइवा, वहाँ के रहने वाले हैं। और इनका बेटा बाद में सत्येंद्र नारायण सिन्हा बिहार के मुख्यमंत्री बनेंगे और इनके पोता श्री निखिल कुमार नागालैंड और केरल के गवर्नर बनेंगे और अभी भी वो राजनीति में बहुत ही एक्टिव हैं और अपनी ईमानदारी के लिए जाने जाते हैं। साइमन कमीशन इन बिहार की बात करेंगे तो साइमन कमीशन बिहार में कब आता है? 12 दिसंबर 1928 को बिहार में आता है। 12 दिसंबर 1928 को साइमन कमीशन बिहार में आता है और साइमन कमीशन को लीड करने की जिम्मेवारी किसको दी जाती है? डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह को या सिन्हा को, इन्हीं को कहा जाता है, उसको उनको लीड करने की जिम्मेवारी दी जाती है। जो साइमन कमीशन है ये 7 मेंबर बॉडी है। इस 7 मेंबर बॉडी में एक मेंबर जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं वो हैं लेबर पार्टी के नेता क्लीमेंट एटली। मैं यहां पे आपको बताते चलूं कि यही, ये वही क्लीमेंट एटली हैं, ये वही क्लीमेंट एटली हैं जो लेबर पार्टी के बहुत बड़े नेता हैं, ये वही क्लीमेंट एटली हैं जो पंडित नेहरू के परम मित्र हैं, और ये वही क्लीमेंट एटली हैं कि जब भारत आज़ाद होती है 1947 में तो ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री होते हैं। ये एग्जाम के लिए आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। ये नेहरू के परम मित्र हैं और क्लीमेंट एटली प्रधा-, प्रधानमंत्री होते हैं इंग्लैंड के जब 1947 में जब भारत आज़ाद होती है। तो ये 7 मेंबर बॉडी रहता है साइमन कमीशन को। और मद्रास का सेशन 1927 वाला में ये डिसाइड किया जाता है कि साइमन कमीशन का विरोध हर फॉर्म में किया जाएगा, हर तरीके से किया जाएगा, हर जगह किया जाएगा। ये वाइट मेंबर कमीशन था। और हमें ये भी पता होना चाहिए कि इसी कमीशन के विरोध करने में लाला लाजपत राय को लाठियों से मारकर उनकी हत्या की गई और इस तरह से हम लोग बहुत बड़े एक फ्रीडम फाइटर जिनको पंजाब केसरी बोलते हैं उनको हम लोगों को गंवाना पड़ा। तो हमारे एग्जाम के लिए बस इतना इंपॉर्टेंट है कि अनुग्रह नारायण सिंह लीड कर रहे थे साइमन कमीशन के खिलाफ प्रोटेस्ट जो चल रही थी पटना में। और अगर हम नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का पिछले क्लास में आपको बता चुके हैं कि राजेंद्र प्रसाद लीड कर रहे थे, यहाँ पर साइमन कमीशन वगैरह का हमने सब बता दिया, यहाँ पर श्री कृष्ण सिंह का योगदान बता दिया और इस तरह से हमने इस इशू को कवर कर लिया। अगले लेक्चर में अगले टॉपिक को लेंगे जो बिहार के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आया होगा। Thank you very much. Hello friends, आज लेक्चर सेवन है और आज हम लोग one of the most important topic को कवर करेंगे और आप ये पाएंगे कि bpsc के हर एग्जाम में यहाँ से आज के लेक्चर से आपको कोई ना कोई एक प्रश्न करीब तो आप कवर कर ही लेंगे, ये हम लोग एश्योर करेंगे। और आप उदाहरण के तौर पर देखें, आज तो पहले हम लोग civil disobedience movement in Bihar देखेंगे। बिहार सोशलिस्ट पार्टी जो bpsc का फेवरेट एरिया है, इसको अच्छे से कवर कर लेंगे। इंडिविजुअल सत्याग्रह और रामगढ़ सेशन, रामगढ़ सेशन अभी झारखंड में चला गया है, रामगढ़ वहाँ का एक डिस्ट्रिक्ट है, तो रामगढ़ उस समय बिहार का पार्ट था, तो रामगढ़ सेशन को भी करेंगे जो कि तिरपनवा session of the Indian National Congress है। अगर आज आप टॉपिक का इंपॉर्टेंस देखें तो ये सिक्सटी सिक्स bpsc का क्वेश्चन है कि सन 1931 में बिहार समाजवादी पार्टी का गठन किसने किया। अगर आपको पता है, अगर आपने रटा है तो इस क्वेश्चन को गलत करेंगे, अगर आपने पढ़ा है तो इस क्वेश्चन को सही करेंगे कि इन चारों में से कौन इसका उत्तर है। इसका कमेंट बॉक्स में आप उत्तर देंगे और लेक्चर खत्म होने के बाद you will be in position to answer this. Let us start. Sorry, अगर आप सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो 1930 में चलता है, अगर उसके थोड़ा सा बैकग्राउंड में देखें तो लाहौर, ये है हमारे पंडित नेहरू। आप पंडित नेहरू से असहमत हो सकते हैं, इनके पॉलिसियों से असहमत हो सकते हैं, पर इनको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। और अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो फिर आपको इनसे मोहब्बत हो ही जाएगी, इनके कार्यों से मोहब्बत हो जाएगी। अगर आप लाहौर सेशन की बात करते हैं तो लाहौर सेशन 1929 में होता है। जो लाहौर सेशन है वो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि लाहौर सेशन में पहली बार पूर्ण स्वराज की बात उठेगी। पूर्ण स्वराज मतलब कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात उठेगी। हमने पिछले लेक्चर में बताया है कि हर्षद मेहतानी ने उन्नीस सौ इक्का-, उन-, 1921 में जब ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के वो प्रेसिडेंट बनते हैं तो वो आज़ाद ए कामिल की बात करते हैं। आज़ाद ए कामिल मतलब कंप्लीट इंडिपेंडेंस की बात करते हैं अपनी, उनका मतलब एक स्लोगन होता है। और दूसरा उनका स्लोगन है इनकलाब जिंदाबाद, जिसको भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने सेंट्रल असेंबली में बम फेंकते वक्त उसको फेमस किया था। लेकिन जब कांग्रेस के मंच से, कांग्रेस के प्लेटफॉर्म से पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग 1929 में उठती है, लाहौर सेशन में उठती है, और उसके प्रेसिडेंट कौन होते हैं तो जवाहरलाल नेहरू हमारे पहले प्रधानमंत्री होते हैं। जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में पूर्ण स्वराज की मांग उठती है और 26 जनवरी को रावी जो नदी है उसके तट पर तिरंगा को लहराया जाता है और स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। वो अलग बात है कि इंडिपेंडेंस डे अपने देश में 15 अगस्त को मनता है, लेकिन 26 जनवरी को रावी नदी के तट पर तिरंगा को लहरा दिया जाता है। <coughs> सॉरी, तिरंगा को लहरा दिया जाता है। और इसी 26 जनवरी को बाद में आप हम लोग देखते हैं कि अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनता है और इस तरह से होता है, वो नेशनल हिस्ट्री का पार्ट है, पर यह चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और लाहौर सेशन वाला केस में एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट हुआ कि लाहौर सेशन में ये डिसाइड किया गया कि जो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है उसको हम लोग बॉयकॉट करेंगे। जो पहला गोल गोलमेज सम्मेलन होता है उसको हम लोग बॉयकॉट करेंगे। साथ ही साथ चूंकि अब यहाँ पे डिस्कशन हो रहा है तो हम आपको बताते चले, एग्जाम में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, अभी इसका पार्ट नहीं है। 1931 में कराची सेशन होता है और ये national history point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है। कराची सेशन इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि कराची सेशन की अध्यक्षता पटेल करते हैं, सरदार पटेल करते हैं। और इसी कराची सेशन में गांधी जी कहते हैं यू कैन किल गांधी। ये प्रश्न कभी जब भी पूछा जाता है, you can kill Gandhi but not Gandhian ideology. आप गांधी को किल कर सकते हैं पर गांधीयन आइडियोलॉजी को नहीं किल सकते, किल कर सकते। What is the Gandhian ideology? Gandhian ideology is all about ahimsa, all about the non violence, all about the civil disobedience, all about the non cooperation movement. और इसीलिए कहा गया है कि Gandhi ji forced Britishers to flee India by sipping water. पानी पी पी कर गांधी जी ने अंग्रेजों को इस देश से, अपने भारत से खदेड़ दिया था। तो ये स्टेटमेंट बहुत एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछा जाता है कि किस सेशन में गांधी जी ने कहा कि you can kill Gandhi but not the Gandhian ideology. 1931 के कराची सेशन में गांधी जी कहते हैं। Now let us come back. तो 26 जनवरी जो पूर्ण स्वराज होता है, इसी में लाहौर सेशन में ये डिसाइड कर किया जाता है कि हम लोग सीडीएम को लॉन्च करेंगे, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को लॉन्च करेंगे, नागरिक अवज्ञा लॉन्च करेंगे। नागरिक अवज्ञा क्या है? हम आप जो कानून बनाएंगे वो कानून जो टच स्टोन ऑफ ह्यूमैनिटी है, बहुत चीज जो पैरामीटर्स हैं उन पर खरा नहीं उतरता है, और जब खरा नहीं उतरेगा तो हम उस कानून को तोड़ेंगे। और यही डिसाइड होता है लाहौर सेशन में कि हम लोग सिविल डिसोबीडियंस करेंगे, नागरिक अवज्ञा लॉन्च करेंगे। तो नागरिक अवज्ञा लॉन्च करने के लिए क्या होता है कि उस समय सॉल्ट पर जो बेसिक चीज़ें हैं, नमक, उस पर टैक्स अंग्रेजों द्वारा लगाया जाता है। और गांधी जी कहते हैं कि इस कानून जो है, यह कानून जो basic tenets of the humanity है, लाइफ है, उसके सब उसके लिए उसके पैरेलल नहीं, उसके लिए उसके टच स्टोन पर स्टैंड नहीं करता है, और इस कानून को हम तोड़ेंगे। और सॉल्ट जो सॉल्ट टैक्स है उसको हम लोग तोड़ेंगे। उसके लिए गांधी जी अपने अनुयायियों के साथ डांडी मार्च करेंगे।
दांडी मार्च करेंगे। दांडी मार्च कहां से कहां होगा? साबरमती से डांडी होगा। Sabarmati to Dandi. Dandi is a place in Surat. Surat के निकट एक, एक प्लेस है। कितना डिस्टेंस गांधी जी ट्रेवल करेंगे? 385 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करेंगे। कितने लोगों के साथ स्टार्ट करेंगे? 78 लोगों के साथ स्टार्ट करेंगे। पर ध्यान रखिएगा वो जनसैलाब बन जाएगा, पर गांधी जी स्टार्ट 78 लोगों के साथ करेंगे। कब से कब होगा? ये आपके bpsc में पूछा हुआ क्वेश्चन है। गांधी जी इसको स्टार्ट करते हैं 12 मार्च 1930 से और ये चलता है 6 अप्रैल 1930 तक। अगर आप पूरा दिन गिने तो 24 दिन तक दांडी मार्च चलता है और आपके bpsc में ये पूछा हुआ प्रश्न है, इसलिए थोड़ा सा हम ध्यान रखें तो अच्छा रहेगा। अभी हमने आपको कहा कि हम नागरिक अवज्ञा करेंगे, तो नागरिक अवज्ञा बेसिकली आप देखेंगे बिहार और पूरे देश में दो चीज़ों की अवज्ञा होगी। पहली अवज्ञा होगी कि जो आपका सॉल्ट टैक्स है इसको हम पे नहीं करेंगे। दूसरा, जो चौकीदारी टैक्स है इसको भी हम पे नहीं करेंगे। तो आपने एक कानून बनाया, उस कानून को हम तोड़ेंगे, और यही है civil disobedience. It is more of a tokenistic in the nature. ये टोकनिस्टिक है, पर आप ध्यान रखिए without tokenism the democracy sound hollow. कोई भी डेमोक्रेसी है अगर वहां पे टोकनिज्म नहीं है तो डेमोक्रेसी खोखला सा, खोखला दिखता है, खोखला प्रतीत होता है। कभी जब भी टोकनिस्टिक मेजर्स करने होते हैं तो नागरिक अवज्ञा तो करेंगे, पर सॉल्ट जो कानून है उसको तोड़ देंगे। साथ में चौकीदारी टैक्स आपने जो लगाया है वह न्याय संगत नहीं है, उसे भी तोड़ा जाएगा। अगर आप देखें कि बिहार में क्या हो रहा है, बिहार में जब नाग-, नागरिक अव-, जब सिविल डिसोबीडियंस आप कर रहे हैं तो भागलपुर में कौन लीड कर रहा है? तो भागलपुर में महादेवलाल सराफ लीड कर रहे हैं। छपरा में नंगी स्ट्राइक होता है। क्या है नंगी स्ट्राइक? नंगी स्ट्राइक में क्या होता है कि जो जेल के लोग हैं वो अंग्रेजों के द्वारा जो विदेशी कपड़ा है उसको पहनने से मना कर देते हैं। ये भी एक नागरिक अवज्ञा है। It was a form of a civil disobedience by the people who were present in the Chhapra jail against the British authority. Gaya में चंद्रावती देव देवी लीड कर रही हैं। इससे मतलब ये हो गया कि महिलाएं भी चंद्रावती देवी लीड कर रही हैं, महिलाएं भी जोर शोर से पार्टिसिपेट कर रही हैं सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में। बिहार में अगर आप सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को देखेंगे तो ऑफिशियली बिहार में लॉन्च किया गया 15 अप्रैल 1930 को। इसको ओवरऑल लीड कौन कर रहे थे बिहार में?
हमारे देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसको ओवरऑल लीड कर रहे थे। अगर आप ध्यान से देखें तो अब आप सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आप लॉन्च कर दिए हैं तो आपको स्वदेशी तो रहेगा ही, साथ में स्वदेशी को प्रमोट करना है। स्वदेशी को प्रमोट करने के लिए एक स्वदेशी कमेटी बनाई गई पटना में, जिसके प्रेसिडेंट सर अली इमाम को बनाया गया। टू प्रमोट स्वदेशी सर अली इमाम को प्रेसिडेंट बनाया गया। Vice president creator of modern Bihar Sachidanand Sinha को बनाया गया और के बी दत्त को बनाया गया। ये दो आदमी वाइस प्रेसिडेंट बने और मुख्य सचिव हसन इमाम को बनाया गया। तो आपके एग्जाम में यह पूछा जा सकता है कि Swadeshi committee is related to, it is related to the civil disobedience movement. साथ में एक चीज और पा, पाएंगे, अभी हमने ऊपर बताया कि दो चीज को तोड़ने की बात होगी, एक सॉल्ट टैक्स को तोड़ने की बात होगी। तो पहले कहीं का, कहीं, कहीं पहले नमक बनता होगा तब तो हम तोड़ेंगे, पर बिहार में क्या है कि बिहार तो लैंडलॉक्ड है, बिहार में तो समुद्र है ही नहीं। जब समुद्र है नहीं तो हम नमक बनाएंगे कैसे? नमक बनाने के लिए एक जगह चुना गया, उस जगह का नाम है नखास पिंड। नखास पिंड कहाँ है? पटना में एक जगह है नखास पिंड, और नखास पिंड में यह डिसाइड किया गया कि सोडा से नमक बनाएंगे। सोडा से नमक कैसे बनाएंगे? वहाँ की जो मिट्टी है थोड़ी सी नमकीन है, उसको हीट करेंगे, उसको डिस्टिल करेंगे, और जो मिट्टी से जो नमक बनेगा, सोडा में जो मिट्टी से हम लोग नमक बनाएंगे, तो वो भी एक सिंबॉलिक, अभी हमने बताया कि टोकनिस्टिक है, तो उससे जो नमक बनाएगा सरकार के हिसाब से उस नमक पर टैक्स लगना है, हम उसको टैक्स नहीं देंगे, और सॉल्ट जो टैक्स है, जो सॉल्ट लॉ है, उसको हम तोड़ेंगे। तो ये भी याद रखिएगा कि नखास पिंड जो है यहीं पर सोडा से नमक बनाया जाता है बिहार में, पटना में जगह है। और नखास पिंड से प्रश्न पूछता है कि नखास पिंड is related to which movement, तो याद रखिएगा क्विट इंडिया मूवमेंट वगैरह टाइप का ऑप्शन रहेगा, पर it is related to the civil disobedience movement, नागरिक अवज्ञा। पर नखास पिंड में बहुत लोगों को भेजा गया कि आप जाकर वहां पर सॉल्ट लॉ को तोड़िएगा, बहुत लोग अरेस्ट हो गए, अंबिका चरण सिंह अरेस्ट हो जाते हैं, पर <clears throat> एक आदमी सक्सेसफुल होते हैं सॉल्ट टैक्स को तोड़ने में, सॉल्ट लॉ को तोड़ने में। उनका नाम है राम, आपने नाम सुना होगा, राम वृक्ष बेनीपुरी। ये राम वृक्ष बेनीपुरी वही हैं जो बहुत बड़े साहित्यकार हैं। ये जो बेनीपुरी आप जो टाइटल देखते हैं ये इनके गांव का नाम है। राम वृक्ष बेनीपुरी कहाँ के रहने वाले हैं? बेनीपुरी गांव मुजफ्फरपुर के रहने वाले हैं।
तो ये साहित्य के बहुत बड़े नाम हैं और ये बहुत ब-, अच्छे मित्र हैं राम वृक्ष बेनीपुरी, जयप्रकाश जी के बहुत बड़े मित्र हैं। और अंत में एक किताब लिखते हैं जयप्रकाश, और ये बहुत लाइन फेमस है, जयप्रकाश किताब में ही एक लाइन है, कहते हैं उसको जयप्रकाश जो नहीं मरण से डरता है, अग्निकुंड में ज्वाला बूझते देख स्वयं कूद जो पड़ता है। राम वृक्ष बेनीपुरी की एक और कृति बहुत बड़ी है, उस एक हिंदी वीकली निकालते थे राम वृक्ष बेनीपुरी, उस हिंदी वीकली का नाम था युवक। ये सब प्रश्न देखिए आपसे पूछे जा सकते हैं and you should be prepare to answer them. ठीक है, तो अब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट से इससे ज़्यादा प्रश्न नहीं बनेगा, जो भी प्रश्न आएगा you should be in position to answer that. अब हम लोग अगला चीज़ पे मूव करते हैं, बिहार सोशलिस्ट पार्टी। इस पर जितना भी स्टार आप मार लीजिए कम होगा। जब भी आप क्वेश्चन उठाएंगे तो आप ये पाएंगे कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी से क्वेश्चन है। बिहार सोशलिस्ट पार्टी की जो गठन ये है हमारे जेपी लोकनायक जयप्रकाश नारायण सॉरी, और ये है आचार्य नरेंद्र देव। हम लोग देखेंगे कि आगे क्या क्या इनका रोल है। जो बिहार सोशलिस्ट पार्टी की जो गठन होती है 1931 में होती है। ध्यान रखिए ये डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि bpsc का ये फेवरेट एरिया है। 1931 में एक इनफॉर्मल, कोई फॉर्मल मीटिंग नहीं होती है, एक इनफॉर्मल बैठक होती है। किसके घर पर होती है? फूलन प्रसाद वर्मा के घर पर होती है। फूलन प्रसाद वर्मा जी के घर पर होती है पटना में। उस बैठक में कौन-कौन होते हैं? उस बैठक में होते हैं गंगा शरण सिन्हा, राम वृक्ष बेनीपुरी, रामानंद मिश्रा, जयप्रकाश नारायण, राहुल संकृत्यान। ऐसे जो है एक इनफॉर्मल मीटिंग है, अपने दोस्तों की मीटिंग होती है फूलन प्रसाद वर्मा के घर पर, उनके आवास पर, और बिहार सोशलिस्ट पार्टी का फॉर्मेशन इन्हीं के घर पर होता है। इसीलिए हमने आपको जो पहले इस तक लेक्चर के स्टार्टिंग में एक प्रश्न दिया है उसका आप उत्तर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो फूलन प्रसाद वर्मा के आवास पर एक इनफॉर्मल मीटिंग होती है और वहीं से बिहार सोशलिस्ट पार्टी की गठन हो जाती है। और उसके गठन आप, आपको चूंकि क्वेश्चन है आप उसको कमेंट बॉक्स में देंगे, हमने आपको इशारा कर दिया है। और ये बिहार सोशलिस्ट पार्टी जो बनती है इसको नेशनल लेवल पर एक रूप दिया जाता है, उसका नाम होता है ऑल इंडिया सोशलिस्ट पार्टी। और जो ऑल इंडिया सोशलिस्ट पार्टी की जो गठन होती है 1934 में होती है। तो हमारा कहने का मतलब है कि जो ऑल इंडिया सोशलिस्ट पार्टी की जो नींव रखी जाती है, जो एक्सपेरिमेंटल लेबोरेटरी होता है, वो बिहार की मिट्टी होती है, पटना होता है, वहीं से उसको टेस्ट किया जाता है, वो सक्सेसफुल होता है and it gets extrapolated to the national level in the form of All India Socialist Party. और जब ऑल इंडिया सोशलिस्ट पार्टी बनती है तो इसके जो प्रेसिडेंट बनाए जाते हैं वो हैं आचार्य नरेंद्र देव, इसके प्रेसिडेंट के रूप में चुने जाएंगे और इसके जनरल सेक्रेटरी हमारे प्रिय लोकनायक जयप्रकाश नारायण चुने जाएंगे, जिनके नाम पर पटना एयरपोर्ट है। लोकनायक जयप्रकाश नारायण पर bpsc हमेशा प्रश्न पूछता है। आगे वाले लेक्चर्स में इनका हम लोग कंट्रीब्यूशन क्विट इंडिया मूवमेंट में देखेंगे और आप पाएंगे कि वाकई में ये नेशनल हीरो रहे हैं। बाद में इमरजेंसी के खिलाफ इनका जो योगदान है उसकी जितनी तारीफ की जाए कम रहेगी। तो बिहार सोशलिस्ट पार्टी पर इससे ज़्यादा हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस ये नाम आपको ध्यान रखना होगा किसके साथ मिलकर बनाते हैं और जब ऑल इंडिया सोशलिस्ट पार्टी बनती है तो इसके अध्यक्ष कौन होते हैं और जनरल सेक्रेटरी कब कौन होते हैं। अब हम लोग आगे वाला पार्ट देखें तो इंडिविजुअल सत्याग्रह, ये भी हमारे bpsc के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इंडिविजुअल सत्याग्रह आपको पता है जब सेकेंड वर्ल्ड वार चल रहा होता है, जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा होता है, तो अंग्रेज और एविल फोर्सेज में लड़ाई हो रही है। भारत के जो नेता हैं, गांधी हैं, नेहरू हैं, पटेल हैं, चाह, चाह, चाहते हैं कि अंग्रेज तो यहाँ से भागे, पर सेकेंड वर्ल्ड वार में वो ये भी चाहते हैं कि अंग्रेज जो इंग्लिश हुकूमत है, जो ब्रिटानिया हुकूमत है, वो जीत जाए। इसलिए वो कहते हैं कि हम अंग्रेजों का विरोध प्रत्यक्ष रूप से नहीं करेंगे, ओपनली नहीं करेंगे, क्योंकि अंग्रेजों की जो ताकत होगी हमारे मूवमेंट को सप्रेस करने में लग जाएगी और हो सकता है वो द्वितीय वर्ल्ड वर्ल्ड वार हार जाए, जो सेकंड वर्ल्ड वार है हार जाए, और उनका सेकंड वर्ल्ड वार हारना पूरे विश्व के लिए घातक होगा। इसके लिए ये डिसाइड किया जाता है कि हम लोग टोकनिस्टिक मेजर के रूप में विरोध करेंगे। इसमें एक और कारण होता है कि जो यहाँ का जो वाइसराय है वो कह देता है कि भारत हमको सेकेंड वर्ल्ड वार में सपोर्ट कर रहा है, उसका खंडन करने के लिए भी इंडिविजुअल सत्याग्रह लॉन्च किया जाता है। दो तीन मुख्य कारण है कि क्यों इंडिविजुअल सत्याग्रह लॉन्च किया जाता है। उसमें एक ये भी कारण है कि हम टोकनिस्टिक रूप में ये दिखाना चाहते हैं कि हम तुम्हारे पॉलिसी से असहमत हैं, हम एक मैसिव प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हैं ताकि तुम्हारी एनर्जी बर्बाद नहीं हो, हम चाहते हैं कि तुम world war two, world, world war two में जीत जाओ, पर ये जो टोकनिस्टिक मेजर है, टोकनिस्टिक मूव है, जिसके कारण हम तुमको इंडिविजुअल एक एक आदमी विरोध करेगा, इंडिविजुअल विरोध करेगा, ताकि जनता को ये पता रहे कि हम लोग सेकेंड वर्ल्ड वार में इन्वॉल्व नहीं है, भारत इन्वॉल्व नहीं है, ब्रिटानिया हुकूमत केवल इन्वॉल्व है। जो तय किया गया कि हम इंडिविजुअल सत्याग्रह करेंगे वो 1940 के कांग्रेस अधिवेशन में तय किया गया। 1940 का जो कांग्रेस अधिवेशन है वो फिफ्टी थर्ड कांग्रेस अधिवेशन है और कहाँ पर होता है? रामगढ़ में होता है। उस समय रामगढ़ बिहार का पार्ट था, इसलिए थोड़ा सा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगर अनडिवाइडेड बिहार को देखें जिसमें झारखंड पार्ट है तो कांग्रेस के तीन सेशन होते हैं, 1912 में होगा, 1922 में होगा, 1940 में होगा। पर अभी प्रेजेंट बिहार देखें तो मात्र दो ही सेशन हुए, एक 1912 में पटना में होता है सत्ताईसवां अधिवेशन, और फिर सैंतीसवां अधिवेशन 1922 में होता है गया में। पर अनडिवाइडेड बिहार में टोटल तीन कांग्रेस के सेशन होते हैं और इसी सेशन जो रामगढ़ वाला सेशन है इसमें यह डिसाइड किया जाता है कि हम लोग इंडिविजुअल सत्याग्रह लॉन्च करेंगे और गांधी जी डिसाइड करते हैं कि नेशनल लेवल पे जो पहले दो सत्याग्रही होंगे, पहला जो सत्याग्रही होंगे वो होंगे विनोबा भावे। विनोबा भावे के नाम पर ही हजारीबाग में यूनिवर्सिटी है, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी। और जो दूसरे सत्याग्रही होंगे वो होंगे जवाहरलाल नेहरू। इसी तर्ज पर बिहार में तय किया गया कि जो पहले सत्याग्रही होंगे वो बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह होंगे और जो सेकंड सत्याग्रही होंगे वो बिहार के पहले deputy chief minister and finance minister of the Bihar जो समय रहते हैं डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह, जो औरंगाबाद के रहने वाले हैं, doctor Anugrah Narayan Singh second individual सत्याग्रही रहेंगे। अगर चूंकि यहाँ पर रामगढ़ सेशन का बात हुआ तो रामगढ़ सेशन की अध्यक्षता कौन करेंगे? मौलाना अबुल कलाम आजाद करेंगे। यहां पर मैं बताते चलूं कि he has been the youngest, 35 साल के उम्र में आईएनसी के प्रेसिडेंट, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनते हैं। तो याद रखिएगा, इसमें ऑप्शन जवाहरलाल नेहरू वगैरह रहता है तो ये कंफ्यूज आप ना रहें। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद सबसे यंगेस्ट प्रेसिडेंट, ही हैज, इनको क्रेडिट दिया जाता है कि youngest president of the Indian National Congress अगर कोई हुआ तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हुए, जो देश के पहले शिक्षा मंत्री भी हुए। थोड़ा सा यहाँ पे और ध्यान रखिए कि ये जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं ये 1940 से लेके 46 तक प्रेसिडेंट रहेंगे लगातार, 40 से 46। और ये भी एक एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा आपसे पूछ लिया जाता है कि जब भारत आज़ाद हुआ तो उस समय देश, उस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे, तो उस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे जे बी कृपलानी। लेकिन 1947 के लेटर हाफ में जे बी कृपलानी रिजाइन कर देते हैं और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद फिर से कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बारे में हम लोग एक जगह इकट्ठा करेंगे अगले वाले लेक्चर्स में कि कब प्रेसिडेंट बनते हैं, कब पटना म्युनिसिपैलिटी के चेयरमैन बनते हैं, कब फूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्टर बनते हैं, वो सब कवर करेंगे। पर याद रखिएगा कि जब भारत जिस वक्त आज़ाद होता है अगस्त में, तो उस समय प्रेसिडेंट इंडियन नेशनल कांग्रेस के जे बी कृपलानी रहते हैं। पर कुछ दिन बाद अगस्त के बाद सितंबर अक्टूबर के समय जे बी कृपलानी रिजाइन करते हैं और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद फिर से इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनते हैं। तो ये थोड़ा सा और ध्यान रखिए। अगर यहाँ पे और चीज़ अगर रामगढ़ सेशन के बारे में थोड़ा बता दूं क्योंकि इंपॉर्टेंट है, तो रामगढ़ सेशन में ताना भगत पार्टिसिपेट करते हैं। ये जो ताना भगत है ना, ये ट्रू गांधीयन है, ये भयंकर रूप से गांधीयन लोग हैं। और जो ताना भगत हैं ये एक सेक्ट है, ताना भगत किसी का नाम नहीं है, ये एक सेक्ट हैं। और ये जो एक ओरांव सेंट हैं उनके अनुयायी हैं। और वो कौन, उन ओ, ओरांव सेंट, ओरांव एक ट्राइब है, ओरांव ट्राइब, तो जो ओरांव सेंट जो इसको स्टार्ट करते हैं उनका नाम है जतरा भगत एंड तुरिया भगत, ये इनके द्वारा स्टार्ट किया गया है। जतरा भगत और तुरिया भगत के जो फॉलोअर्स हैं वो हैं ताना भगत कहलाते हैं, और ताना भगत जो हैं वो ट्रू गांधीयन हैं, नॉन वायलेंट मेथड में वो अंग्रेजों से विरोध करते हैं, क्योंकि अंग्रेज और जमींदारों के बीच में एक भाई भतीजावाद चलता है। जमींदार को अंग्रेज सपोर्ट करते हैं, जमींदार अंग्रेज को सपोर्ट करते हैं, और ये जो ताना भगत हैं ये जमींदारों के खिलाफ लड़ाई कर लड़ते हैं। क्योंकि जमींदार को अंग्रेज सपोर्ट करते हैं तो ये अंग्रेजी हुकूमत से भी लड़ाई करते हैं। याद रखिएगा रामगढ़ झारखंड का पार्ट है, उस समय ताना भगत पार्टिसिपेट करते हैं रामगढ़ वाले सेशन में। इससे ज़्यादा हम लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी जो भी प्रश्न आएगा उसको हम लोग अगले लेक्चर में देख लेंगे और आगे कवर करेंगे। Thank you very much. आज हम लोग लेक्चर आठ करेंगे और लेक्चर आठ अगर आप दृष्टिकोण से देखें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें आज हम लोग जय जयप्रकाश जी के बारे में करेंगे। और अगर बिहार का प्रश्न पत्र आप उठाएंगे तो आप हमेशा पाएंगे कि जेपी से हमेशा वो क्वेश्चन पूछता है। जेपी वही हैं जो आज़ाद दस्ता का गठन करेंगे और फिर बाद में लोकनायक बनेंगे। लोकमान्य तिलक को बोलते हैं, लोकनायक जेपी को बोलते हैं। बिना चीज़ को स्टार्ट किए हुए जेपी जो है नेशनल हीरो कब बनेंगे? JP national hero quit India movement में बनेंगे। जेपी बहुत बड़ा नाम अभी तक नहीं रहे हैं क्विट इंडिया मूवमेंट के पहले, ठीक है जेपी फ्रीडम फाइटर तो रहे हैं पर बहुत बड़े नाम नहीं रहे हैं। पर अगर आप मेटियोरिक राइज ऑफ जेपी देखेंगे, अगर आप जेपी को राष्ट्रीय फलक पर अगर देखेंगे कि अपनी हस्ताक्षर अंकित करते हैं तो क्विट इंडिया मूवमेंट के भारत छोड़ो आंदोलन के समय करते हैं। तो उसके लिए पहले मैं थोड़ा सा क्विट इंडिया मूवमेंट के बैकग्राउंड में जाना होगा और फिर उस चीज़ों को रिलेट करके पढ़ना होगा। देखिए जो क्विट इंडिया मूवमेंट है इसको आप अगस्त रिवॉल्यूशन भी बोलते हैं। This is called August revolution. क्यों अगस्त रिवॉल्यूशन बोलते हैं? आठ अगस्त को गांधी जी डू और डाई का स्लोगन देंगे। आठ अगस्त को ही गांधी जी डू और डाई का स्लोगन देंगे। और ये क्विट इंडिया मूवमेंट है जो गांधी जी गांधी जी इसको लीड नहीं करते हैं। अगर प्रश्न आता है तो ये एक अकेला मूवमेंट है जो गांधी जी लीड नहीं करेंगे। हमें यहाँ पर ध्यान रखते हुए यह चलना चाहिए कि ये वो मूवमेंट है जो वायोलेंट मूवमेंट है। ये शुरू से ही ये मूवमेंट बहुत वायलेंट रहा है, क्योंकि गांधी जी ने कहा है कि O British quit India, you have been sufficiently here for the long time, now the time has come when you will have to be quiet. और आप देखते हैं कि गांधी जी कहते हैं कि अगर मैं अरेस्ट हो जाता हूं तो हर व्यक्ति, अगर हमारे इंपॉर्टेंट लीडर्स अरेस्ट होते हैं तो हर वो व्यक्ति अपना निर्णय लेने के लिए खुद स्वतंत्र है। तो कुछ इतिहासकारों का, जैसे रोमिला थापर का मानना है कि गांधी जी ने इनडायरेक्ट रूप से लोगों को कहा कि आप अपना रास्ता चुन सकते हैं। इसका मतलब गांधी जी ने उकसाया। और आप देखते हैं कि quit India movement from the very beginning एक वायलेंट मूवमेंट रहा है। क्विट इंडिया मूवमेंट का अगर बहुत सैलिएंट आप फीचर देखते हैं तो यहाँ पे एक पैरेलल गवर्नमेंट का निर्माण होता है, जैसे कि चित्तू पांडे बलिया में करते हैं, वो नेशनल हिस्ट्री का पार्ट है, पर थोड़ा सा हमें ध्यान रखकर चलना चाहिए। आठ अगस्त को गांधी जी डू और डाई का स्लोगन देंगे और आठ अगस्त के रात में अंग्रेजों द्वारा ऑपरेशन जीरो आवर चलेगा।
ऑपरेशन जीरो आवर क्या है? ऑपरेशन जीरो आवर में अंग्रेजों द्वारा जितने भी इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं, जैसे कि पंडित नेहरू, जैसे सरोजनी नायडू, गांधी जी, राजेंद्र प्रसाद, श्री कृष्ण सिंह, अनुग्रह नारायण सिंह, ये सारे बड़े लीडर्स को अरेस्ट कर दिया जाता है। गांधी जी को, गांधी जी की पत्नी को और सरोजनी नायडू वगैरह को आगा खान पैलेस में अरेस्ट करके रखा जाता है। आगा खान पैलेस महाराष्ट्र में। अगर आप वहीं देखें कि जवाहरलाल नेहरू को, जवाहरलाल नेहरू एक बहुत बड़े नाम रहे हैं और अबुल कलाम आज़ाद, इन लोगों को अहमदनगर के जेल में रखा जाता है। अहमदनगर उस समय फोर्ट रहता है, ये भी महाराष्ट्र में है। इनका किसको कहा, ये 21 महीने तक इनको रखा जाता है। गांधी जी वगैरह को आप देखेंगे कि क्विट इंडिया मूवमेंट के समय 21 महीने तक जेल में रखा जाता है। दोनों को अलग-अलग जगह रखा जाता है, नेहरू जी को और गांधी जी को। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एरिया है। ये थोड़ा सा हम लोग बैकग्राउंड देख लिए, अब बिहार हिस्ट्री के बिहार में चलेंगे। 9 अगस्त को पटना का डीएम है डब्ल्यू जी आर्चर, और अगर पटना के इतिहास में, बिहार के इतिहास में एक कलंकित नाम है डब्ल्यू जी आर्चर, क्योंकि डब्ल्यू जी आर्चर 9 अगस्त को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हमारे पहले राष्ट्रपति को अरेस्ट करने के लिए ऑर्डर जारी करता है और राजेंद्र प्रसाद को बांकीपुर के जेल में अरेस्ट करके रखा जाता है। बांकीपुर कहाँ है? पटना। दूसरे बड़े नेता हैं, आप लेटर पार्ट में हम लोग देखेंगे जयप्रकाश नारायण। हमें यहाँ पर ही नोट कर लेने के लिए अच्छा रहेगा कि जयप्रकाश नारायण को हजारीबाग के जेल में रखा जाता है और फिर बाद में इनकी हम स्टोरी आपको बताएंगे। 9 अगस्त को डब्ल्यू जी आर्चर कर देगा, सारे बड़े लीडर अरेस्ट होना स्टार्ट होंगे और फिर आप देखते हैं कि 11 अगस्त को बिहार में तो क्रांति ही मच जाती है और बिहार में अंग्रेजों के द्वारा द्वारा अगर सकाला इतिहास में अगर अक्षर में नाम लिखा जाएगा तो वो है इस व्यक्ति डब्ल्यू जी आर्चर का। अब 9 अगस्त को राजेंद्र प्रसाद पटना के जेल में अरेस्टेड हैं। उस समय सबसे इंपॉर्टेंट लीडर हैं डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह, जो हमारे बिहार के बिहार विभूति कहे जाते हैं, पहले डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं। श्री कृष्ण सिंह पहले अरेस्ट हो चुके हैं, बिहार के पहले मुख्यमंत्री। अनुग्रह नारायण सिंह प्रोफेसर हैं, वकील हैं, ये स्टूडेंटों के बीच में बहुत फेमस हैं। अनुग्रह नारायण सिंह को 11 अगस्त को अरेस्ट कर लिया जाता है। जब अनुग्रह बाबू अरेस्ट होते हैं, जिनको बिहार विभूति भी कहते हैं, औरंगाबाद के रहने वाले हैं, जो स्टूडेंट है, स्टूडेंट तबका बहुत ही उग्र हो जाता है। और स्टूडेंट तबका आपको पहले मैंने बता रखा है कि गांधी जी ने कहा है कि अगर इंपॉर्टेंट लीडर्स अरेस्ट होते हैं तो आप अपना रास्ता खुद प्रशस्त करेंगे। और ये बच्चे जो हैं, जो बी एन कॉलेज वगैरह के स्टूडेंट हैं, देखते हैं कि हमारे प्रोफेसर अरेस्ट हो गए, हमारे बिहार के सबसे इंपॉर्टेंट लीडर अनुग्रह बाबू भी अब अरेस्ट हो चुके हैं, पहले तो राजेंद्र बाबू अरेस्ट हो ही चुके हैं। ये बच्चे झंडा लेते हैं और झंडा फहराने चल जाते हैं ईस्ट गेट ऑफ सेक्रेटेरिएट।
East gate of Patna secretariat, जो सेक्रेटेरिएट है पटना का, वहां पे ये बच्चे चले जाते हैं झंडा फहराने। और अभी भी आप पटना में जाएंगे और जब शहीद चौक के शहीद स्मारक से आप गुजरेंगे तो आपके रोएं खड़े हो जाएंगे। आप ये सात लोगों का आप देखिए, ये अंत में जाकर सेक्रेटेरिएट पर झंडा फहरा देते हैं और तिरंगा को लहरा देते हैं। इसको कहा जाता है सेक्रेटेरिएट गोलीकांड। अगर एग्जाम में आपसे पूछता है कि सेक्रेटेरिएट गोलीकांड किस मूवमेंट से रिलेटेड है, तो it is related to the Quit India movement. और वो सात योद्धा जो स्टूडेंट रहे हैं, कितना इलेवेंथ ट्वेल्थ के स्टूडेंट रहे हैं, कोई बीए फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट रहा है, वो अपने, उन्होंने अपने नाम को स्वर्णिम अक्षरों में अंकित कराया। उसमें सबसे बड़ा नाम है जगतपति कुमार। जगतपति कुमार खराटी के रहने वाले हैं, औरंगाबाद जिला के। दूसरा बड़ा नाम है रामानंद सिंह, देवीपद चौधरी, राम गोविंद सिंह, राजेंद्र सिंह, सतीश प्रसाद झा भागलपुर के रहने वाले हैं, उमाकांत प्रसाद सिन्हा पटना के रहने वाले हैं। ये सात स्टूडेंट सेक्रेटेरिएट पर झंडा लहरा देते हैं और अंग्रेजों को खुली चुनौती देते हैं। और इस तरह से सेक्रेटेरिएट गोलीकांड, अनुग्रह बाबू जो अंतिम लीडर हैं जो अरेस्ट होते हैं बिहार के, और उनके रिपरकशन में, उसके रिएक्शन में स्टूडेंटों के द्वारा स्टूडेंट्स के द्वारा झंडा फहराया जाता है। और इस तरह से यही है सेक्रेटेरिएट गोलीकांड। अगर आप देखेंगे, बात यहीं पर नहीं रुकती है। एक बहुत बड़ा नाम है फूलन प्रसाद वर्मा। जो फूलन प्रसाद वर्मा हैं, ये सिवान जिला में जो पुलिस स्टेशन है वहां पर चढ़ते हैं और वहां पर तिरंगा झंडा लहरा देते हैं। इन पर भी गोली चलती है, इनको भी अरेस्ट किया जाता है। और इसी समय महिला क्विट इंडिया मूवमेंट के समय महिला चरखा क्लब बनाया जाता है, जो महिला चरखा क्लब पटना में बनता है। और इसकी जो अध्यक्षता कर, इसकी जो अध्यक्ष रहती हैं वो होती हैं भगवती देवी। ये नाम थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा क्योंकि भगवती देवी जो हैं राजेंद्र प्रसाद की बहन हैं। याद रखिए, दो तीन ऐसे बड़े नाम हैं, दो तीन ऐसे बड़े फिगर हैं जिनके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मैक्सिमम कलेक्ट करके रखना होगा। और क्योंकि यहाँ से पूछे जाते हैं, राजेंद्र प्रसाद हैं, जेपी हैं, ये bpsc का फेवरेट एरिया है। और इसी कड़ी में आगे बढ़ाते हुए हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर क्विट इंडिया मूवमेंट का अगर कोई नेशनल हीरो रहा तो नेशनल हीरो अगर क्विट इंडिया मूवमेंट के समय रहे हैं तो हमारे जयप्रकाश नारायण रहे हैं, जिनको हम लोग प्यार से जेपी कहते हैं। और यही जेपी का यूजुअली आप लोगों ने नाम सुना होगा, टोटल रिवॉल्यूशन, इमरजेंसी के खिलाफ इंदिरा गांधी के खिलाफ, इंदिरा गांधी के खिलाफ आवाज़ उठा, उठाने के लिए, पर उससे पहले वो नेशनल हीरो बन चुके हैं क्विट इंडिया मूवमेंट के लिए। ये है हमारे जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण जी का क्या होता है, जब क्विट इंडिया मूवमेंट होता है तो हमने बताया आपको कि हजारीबाग के जेल में इनको लोज कर दिया जाता है। हजारीबाग जेल से ये फरार हो जाएंगे, हजारीबाग से जेल से फरार होकर नेपाल चले जाएंगे। और नेपाल में जो जंगल है उसको कहते हैं राजविलास का जंगल। राजविलास के जंगल में एक जगह है जिसका नाम है बकरी का टापू। बकरी का टापू। इस बकरी के टापू में गुरिल्ला वारफेयर करने के लिए एक सेना का निर्माण करेंगे। उस सेना का नाम रहेगा आजाद दस्ता। आजाद दस्ता क्या करेगा? गुरिल्ला वारफेयर के थ्रू, गुरिल्ला वारफेयर के थ्रू अंग्रेजों पर अटैक करेगा, गुरिल्ला वार करेगा। ये जो आजाद दस्ता का निर्माण होगा ये जयप्रकाश जी अपने नहीं करेंगे, साथ में सूर्यदेव नारायण सिंह करें रहेंगे। सूर्यदेव नारायण सिंह रहेंगे और लोहिया जी रहेंगे। इन सूर्यदेव नारायण सिंह और लोहिया जी के साथ मिलकर राजविलास के जंगल में आजाद दस्ता की आजाद दस्ता बनाएंगे। आजाद दस्ता बमबारी के लिए भी ट्रेनिंग देगा अपने सैनिक सैनिकों को, और बॉम्ब के लिए ट्रेनिंग के लिए इनका जो बहुत बड़ा उस समय के बहुत बड़े क्रांतिकारी नेता हैं नित्यानंद सिंह। नित्यानंद सिंह को ट्रेनिंग के लिए रखा जाता है कि आजाद दस्ता के सैनिकों को ट्रेनिंग के लिए रखा जाएगा। और लोहिया जी उस समय जो बहुत बड़े नाम हो चुके थे, लोहिया जी रेडियो का संचालन करते थे, मतलब अंडरग्राउंड रेडियो का संचालन करते थे बिहार से। और एक और हैं आस, आसिफा अली, आसिफ अली, तो आसिफ अली भी रेडियो का संचालन करती थी। तो इस तरह से ये बड़े-बड़े नाम हैं और इसी तरह से आज़ाद दस्ता बनता है। और आज़ाद दस्ता के साथ सबसे एक और इम्पोर्टेंट घटना हो जाता है कि एक बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर हैं किशोर लाल कुंडे। किशोर लाल कुंडे कटिहार के रहने वाले हैं और एक ट्रू गांधीयन हैं। किशोर लाल कुंडे का एक तेरह साल का बेटा था, उस तेरह साल का बेटा का नाम था ध्रुव। ध्रुव स्कूल जा रहा था और अंग्रेजों के अत्याचार में इसको गोली लग जाती है। जब इसको गोली लगती है तो ध्रुव मर जाते हैं। इसके खिलाफ में पूरा जनता सड़क पर आ जाता है कि एक तेरह साल के बच्चे को आपने गोली मार दिया, और इसकी बदला लेने के लिए एक ध्रुव दल का निर्माण होता है। और ये जो ध्रुव दल है उस बच्चे के नाम पर है। जिस तरह से अगर आपने दिल्ली में सुना होगा कि निर्भया जो केस होता है, निर्भया फंड बनता है टू कमेमोरेट कि आप एक आप सिंबॉलिक है, तो उसी तरह से ध्रुव का बदला लेने के लिए ध्रुव दल बनता है और उस ध्रुव दल के सेना नायक अपने जयप्रकाश नारायण होते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस तरह से थोड़ा सा आपको देखना होगा और मैक्सिमम हम लोगों ने कवर इसको कर ही लिया है। पर एक चीज़ और है कि अगर क्विट इंडिया मूवमेंट को आप देखें तो क्विट इंडिया मूवमेंट में सबसे ज़्यादा अफेक्टेड कौन जगह हुआ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो क्विट इंडिया मूवमेंट में सबसे ज़्यादा इफेक्ट अगर कोई जगह हुआ तो बिहार हुआ और यूनाइटेड प्रोविंस हुआ। सबसे ज़्यादा यहीं पे तेज था। आप देखेंगे कि पैरेलल गवर्नमेंट चित्तू पांडे बलिया में निर्माण कर देंगे, तो यूनाइटेड प्रोविंस मतलब प्रेजेंट डे का यूपी रहा। सबसे ज़्यादा क्विट इंडिया मूवमेंट तीव्र यही था। और बिहार में अगर आपसे पूछता है कि सबसे ज़्यादा तीव्र कहाँ था, तो वो था अपनी राजधानी पटना। पटना में यह हुआ कि जो रेल लाइन है इसको कबाड़ दिया गया, इसको कबाड़ के लोगों ने बाहर फेंक बाहर फेंक दिया। तो जब कबाड़ इसको देते हैं तो पूरी संचार व्यवस्था को बाधित कर दिया गया। तो क्विट इंडिया मूवमेंट में कभी भी आपसे अगर प्रश्न पूछे कि सबसे ज्यादा इंपैक्ट क्या हुआ, तो संचार व्यवस्था, डाक को प्रभावित किया गया, रेलवे को प्रभावित किया, जितनी भी संचार व्यवस्था थी उसको ठप कर दिया गया, उस पूरे चीज को ठप कर दिया गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर प्रश्न पूछता है कि सबसे ज्यादा इफेक्ट कहाँ हुआ, क्विट इंडिया मूवमेंट सबसे तीव्र कहाँ था, तो वो था पटना में। अभी हमने आपको बताया कि जो ध्रुव दल बनता है वो अंग्रेज जो जनरल पीपल हैं उस पर अत्याचार करना स्टार्ट करते हैं। अंग्रेजों के इस अत्याचार को देखते हुए उस समय के एडवोकेट जनरल बिहार, जो बहुत बड़े वकील रहे एडवोकेट जनरल बलदेव सहाय, आपने नाम सुना होगा, अगर आपने नाम नहीं सुना है तो थोड़ा सा आप गूगल करेंगे। बलदेव साहब बहुत बड़े वकील हैं। ये जो अत्याचार अंग्रेजों के द्वारा होता है तो क्विट इंडिया मूवमेंट के समय अपने पद से, अपनी प्रतिष्ठा से रिजाइन कर देते हैं। जब आज़ाद दस्ता चल रहा होता है, जब गुरिल्ला वारफेयर चल रहा होता है, उसी समय जेपी को अरेस्ट कर लिया जाता है। अंत में जेपी 12 अप्रैल 1946 को लाहौर के जेल से छूटते हैं। लाहौर में इनको बंद कर दिया जाता है, लाहौर जेल में चल जाते हैं। 12 अप्रैल 1946 को जेपी लाहौर के जेल से छूटते हैं और 12 अप्रैल को जयप्रकाश दिवस के रूप में मनता है। देखिए ये सब जो फैक्ट हैं आपको यूजुअली बुक्स में नहीं मिलेंगे। ये फैक्ट एक जगह हम लोगों ने कलेक्ट किया है ताकि जो भी प्रश्न अगर bpsc ऐसा चीज़ पूछता है जो थोड़ा सा ऑफ स्टंप हो, मतलब जो जनरल चीज़ें अवेलेबल हैं वहाँ पे नहीं हो, तो इस तरह से आप कवर कर लीजिएगा। तो जयप्रकाश दिवस के रूप में मनता है। यहाँ पर हम अच्छा ये होगा कि जेपी के बारे में जो जो इन्फॉर्मेशंस हैं उसको हम लोग थोड़ा सा कलेक्ट कर लें तो आपके लिए भी सहूलियत हो जाएगा, एक तरह एक, एक जगह सब चीज़ हो जाएगा। जयप्रकाश जी जो हैं, इनका गांव का नाम है सीतब दियारा। सीतब दियारा किस जिला में है? सारण छपरा में। दूसरा आप देखेंगे तो जयप्रकाश जी को 1999 में भारत रत्न मिलता है, जो देश का सबसे बड़ा अवार्ड है। भारत रत्न राजेंद्र प्रसाद को कब मिलता है? उन्नीस सौ बासठ में हमारे पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को मिलता है। उसके पहले 1965 में जेपी को रमन मैग्सेसे अवार्ड मिल जाता है। रमन मैग्सेसे पब्लिक सर्विस के लिए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में रमन मैग्सेसे अवार्ड मिलता है। आप जेपी और हमारा और आपका याद ये है कि जेपी जो है he is the pioneer of total revolution. What is total revolution? Total revolution जो इमरजेंसी के समय आंदोलन होता है, इंदिरा गांधी के खिलाफ आंदोलन होता है, उसका टोटल रिवॉल्यूशन बोलते हैं। और टोटल रिवॉल्यूशन में रामलीला मैदान में एक लाख की भीड़ थी, डेढ़ लाख की भीड़ थी, और उस समय उन्होंने रामधारी सिंह दिनकर की ये पंक्तियां पढ़ी थी, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। ये बहुत फेमस है, ये लाइन रामधारी सिंह दिनकर की है, पर इसको फेमस जेपी ने किया। जिस तरह से इनकलाब जिंदाबाद लाइन हर्षद मेहता, हर्षद मेहतानी की है, पर उसको फेमस भगत सिंह ने किया। जिस तरह से लाइन बिस्मिल अजीमाबादी की है कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है, ये लाइन बिस्मिल अजीमाबादी की है, पर इसको फेमस रामप्रसाद बिस्मिल ने किया। उसी तरह से टोटल रिवॉल्यूशन के दौरान सिंहासन खाली करो की जनता आती है, ये लाइन रामधारी, राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर की है, पर इसको फेमस जेपी ने किया। एक जेपी किताब लिखते हैं, वो सोशलिस्ट हो जाते हैं। हमने पहले आपको पढ़ा पढ़ा रखा है कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी की भी गठन करते हैं। तो वाई सोशलिज्म जो किताब है ये जेपी की है। जेपी के परम मित्र हैं रामवृक्ष बेनीपुरी। रामवृक्ष बेनीपुरी बहुत बड़े साहित्यकार हैं, साहित्यकार हैं। रामवृक्ष बेनीपुरी बेनीपुरी गांव के रहने वाले हैं जो कि मुजफ्फरपुर में है। और रामवृक्ष बेनीपुरी जो किताब लिखते हैं उसका नाम है जयप्रकाश। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आप देखेंगे कि जयप्रकाश जी का एक और बहुत बड़ा योगदान है कि उस समय बिहार और झारखंड एक था, तो जमशेदपुर में जो जमशेदपुर स्टील प्लांट है वहाँ पे एक वर्कर्स एसोसिएशन बनता है। वो कौन बनाते हैं वर्कर्स एसोसिएशन? दो बड़े वर्कर के नेता हैं जो ट्रेड यूनियन के नेता हैं, एक का नाम है एशन हल्दर और दूसरा का नाम है व्योमेश चक्रवर्ती। ये वर्कर जो वहां के हैं उनके हितों की रक्षा करने के लिए वर्कर्स एसोसिएशन बनता है। एक बहुत मेजर स्ट्राइक हो जाता है जमशेदपुर स्टील प्लांट में 1928 में, और उस 1928 पर जो वर्कर्स स्ट्राइक होता है उसमें मध्यस्थता, उसमें बहुत बड़ी मध्यस्थता के रोल में जेपी प्ले करते हैं और जेपी उस स्ट्राइक को भंग कराते हैं और वर्कर का जो मांग है उसकी, उसको मनवाते हैं वहाँ के मैनेजमेंट से। तो हमारे लिए इतना काफ़ी होगा। अब जेपी से जितना भी प्रश्न पूछेगा, हमें पटना का एयरपोर्ट का भी नाम जयप्रकाश जी के नाम पर है, इनको लोग, इनको लोकनायक बोलते हैं, लोकमान्य तिलक को बोलते हैं। लोकनायक मतलब होता है कि पीपल लीडर, और पीपल लीडर जो बेसिकली इनको आप क्विट इंडिया मूवमेंट के समय भी हो जाता है, पर कुछ लोग कहता है कि टोटल रिवॉल्यूशन के समय इनको बेसिकली लोकनायक कहा गया है। अब जितना भी प्रश्न आपको आएगा you should be in position to answer them. Thank you very much. आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। अगर आप bpsc का प्रश्न पत्र देखेंगे तो bpsc का एक एरिया है जहां से वो हमेशा प्रश्न पूछता है कि आपको बुक का नाम दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि कौन ऑथर इसको लिखे हैं। और ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि अगर हमारे पास एक जगह सारा कलेक्शन रहे, और यूजुअली आप उसका ट्रेंड देखेंगे तो आप ये पाते हैं कि बुक्स उनकी, उनका, उनका पूछा जाता है जो बिहार से समवे और द अदर रिलेटेड हैं। तो बिहार के जो बहुत बड़े साहित्यकार हैं और जो फ्रीडम फाइटर्स वगैरह हैं, उन लोगों ने का जो बुक है, उनकी जो कीर्तियां हैं, उनको एक जगह हम लोगों ने कलेक्ट कर लिया है। तो एग्जाम के लिए बहुत सहूलियत होगा और बहुत हैंडी होगा, और इस तरह से हम लोग एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो without wasting the time let start. Bihar के अगर साहित्य जगत की बात करेंगे तो बिहार के साहित्य जगत में अगर आप मुझसे पूछते हैं कि सबसे बड़ा नाम कौन है, तो सबसे बड़ा नाम राष्ट्रकवि दिनकर हैं। राष्ट्रकवि दिनकर हैं। राष्ट्रकवि दिनकर जो हैं किस गांव के रहने वाले हैं? सिमरिया गांव के रहने वाले हैं। दिनकर जी तीन बार राज्यसभा के सदस्य रहते हैं। बहुत बढ़िया फ्रीडम फाइटर हैं, बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर हैं। लेकिन साहित्य जगत में साहित्य के हस्ताक्षर हैं। He is a signature in the field of literature. तो अगर आप दिनकर जी की बात करते हैं तो दिनकर जी उन्नीस सौ उनसठ में इनको साहित्य एकेडमी अवार्ड मिलता है। उन्नीस सौ उनसठ में ही इनको पद्म भूषण से नवाजा जाता है। दिनकर जी इतने बड़े साहित्यकार हैं कि इनकी विद्वता देखकर इनको वाइस चांसलर बनाया जाता है भागलपुर यूनिवर्सिटी का। तो he was the vice chancellor of the Bhagalpur university too. लेकिन जो सबसे महान कृतियों में अगर एक है दिनकर जी का, तो उन्नीस सौ बहत्तर में ये बिहार के he was the first to get the Jnanpith पुरस्कार। और ये एग्जाम के लिए आपका बहुत इंपॉर्टेंट है कि बिहार से पहले व्यक्ति कौन है जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिलता है, तो जो पहले व्यक्ति हैं वो है रामधारी सिंह दिनकर, राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर, जिन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिलता है। किस किताब के लिए मिलता है? उस किताब का नाम है उर्वशी। उर्वशी जो है, अगर आपको कभी फुर्सत में रहिए तो उर्वशी किताब को जरूर पढ़िए, पतली किताब है। उर्वशी एक उर्वशी और राजा पुरूरवा का लव स्टोरी है। राजा पुरु उर्वशी जो है वो बहुत सुंदर हैं और उर्वशी जो है एक डांसर हैं, अप्सरा हैं, जो भगवान इंद्र की जो व्यवस्था है जहाँ पे कोर्ट है वहाँ पे डांस करती है और बहुत ए, मतलब सुंदरता की पराकाष्ठा है। उनकी और राजा पुरूरवा की लव स्टोरी है। उर्वशी अगर आपको इतिहास में, सॉरी साहित्य में अगर थोड़ा सा भी इंटरेस्ट हो तो आपने एक उर्वशी का एक लाइन जरूर सुना होगा कि मर्त्य मानव के विजय का तुर्य हूँ मैं, मर्त्य मानव के विजय का तुर्य हूँ मैं, उर्वशी अपने समय का सूर्य हूँ मैं। तो ये उर्वशी किताब रामधारी सिंह दिनकर की है। दूसरी बड़ी किताब रामधारी सिंह दिनकर की आप सब लोग सब लोग पढ़े भी होंगे, वो है रश्मि रथी। जो रश्मि रथी है इसमें कर्ण जो है, कर्ण का गजब गजब, उनके जो कर्ण की जो प्रतिभा है, उनकी योग्यता है, गजब उसको शो किया गया है। रश्मि रथी को भी जरूर अगर कभी फुर्सत में रहिए तो जरूर पढ़िएगा। इनकी और जो किताब है और जो कविता है, एक है हुंकार, दूसरी है साहित्य संस्कृति के चार अध्याय, सॉरी संस्कृति के चार अध्याय, ये सब दिनकर जी की कृतियां हैं। और अगर आप देखेंगे तो एक इनकी कृति है दिल्ली, दूसरी है हाहाकार, ये बहुत ही फेमस है हाहा हाहाकार, आग की भीख, आग की भीख, ये सब कृतियां दिनकर जी की अमर कृतियां हैं। रश्मि रथी हमने बता दिया, और एक है हुंकार। तो ये सब जो कृति है आपको पता होना चाहिए एग्जाम में। आप यूजुअली हिमालय भी एक इनकी कविता है, हिमालय। तो देखिए इस तरह की अगर क्वेश्चन पूछ देगा तो एक जगह इकट्ठा रहेगा तो आपके लिए सहूलियत रहेगा। वो कौन-कौन है? दिल्ली, हाहाकार, आग की भीख, हिमालय, हुंकार, हमने आपको बताया उर्वशी, रश्मि रथी, हुनकार तो लिख चुके, संस्कृति के चार अध्याय, इतने काफ़ी हैं। अगर दिनकर जी के इन बुक्स को आप अगर एक जगह रखेंगे तो सारा क्वेश्चन कवर हो जाएगा। दूसरे हैं हमारे पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की एक किताब बहुत फेमस हुई, उसका नाम है इकोनॉमिक्स ऑफ खादी। दूसरी किताब जो उनकी फेमस है वो है इंडिया डिवाइडेड। तीसरी किताब जो इनकी फेमस है वो है चंपारण में गांधी, चंपारण में गांधी। तो ये तीन किताब राजेंद्र प्रसाद की बहुत फेमस है और हमें लगता है कि इस चीज़ से आपको अच्छा ये बताइए कि जो इंडिया डिवाइडेड जो है, राजेंद्र प्रसाद किसको फादर ऑफ पाकिस्तान मानते हैं? जिन्ना को क्या? नहीं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद मिंटो को फादर ऑफ पाकिस्तान मानते हैं। आपने आपको मैं अगर पिछले लेक्चर्स को आप देखे होंगे तो हमने बताया है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 आता है, जिसको आप मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स भी बोलते हैं। Morley Minto, Morley secretary of state रहते हैं जो लंदन में रहेंगे, मिंटो वाइसराय रहेंगे, और इसी में पहली बार सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर मुस्लिम का जिक्र है। तो इस तरह के चीज़ों के लिए आप तैयार रहिए। तो मिंटो को राजेंद्र प्रसाद फादर ऑफ पाकिस्तान कहते हैं, ना कि जिन्ना को। तीसरा बहुत बड़े साहित्यकार हैं राम वृक्ष बेनीपुरी। जो बेनीपुरी जो नाम है ये इनके गांव का नाम है, इनका गांव का नाम है बेनीपुरी। और बेनीपुरी किस जिला में है? मुजफ्फरपुर में है। राम वृक्ष बेनीपुरी भी बहुत बड़े नाम हैं और राम वृक्ष बेनीपुरी की एक कृति मैं आपको पहले बता चुका हूं कि ये जयप्रकाश जी के बहुत अच्छे मित्र हैं। एक किताब लिखते हैं जयप्रकाश, जिसके लिए आपको तैयार होना चाहिए। एग्जाम में कभी भी आपको देखने को मिल सकता है। बहुत बड़े साहित्यकार हैं। एक इनकी किताब है लाल तारा, दूसरा है माटी की मूर्ति, माटी की मूर्ति, पतीतों का देश, पतीतों, चूंकि बिहार से संबंधित है, बहुत बड़े नाम हैं तो आपको पता तो होना ही इनकी इनकी किताब, और एग्जाम में हमेशा आपको मिल जाएगा कैदी की पत्नी। ठीक है, तो ये राम वृक्ष बेनीपुरी की ये सब कृतियां हैं, इससे ज़्यादा आपको जरूरत भी नहीं है। ज़्यादा देखिए इंफॉर्मेशन ओवरलोड भी नहीं करना है, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन ओवरलोड कर ले। इस किताब से ही प्रश्न पूछता है bpsc, ऐसा नहीं कि कोई बहुत ही अनोखा किताब निकाला और पूछ लिया, ऐसा बिल्कुल नहीं करता। तो इतना आपको थोड़ा सा कर लीजिए। एक है फणीश्वर नाथ रेणु, अभी करंट में है इसलिए मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूं। फणीश्वर नाथ रेणु, फणीश्वर नाथ रेणु कहाँ के रहने वाले हैं? अररिया जिला के रहने वाले हैं। रेणु के नाम पर जो इनका जो टाइटल है, यहां पर अररिया में रेणु पार्क बन रहा है। इस रेणु पार्क को आप मंकी पार्क भी कहते हैं। ये करंट का प्रश्न है। फणीश्वर नाथ रेणु की एक किताब है मैला आंचल, इसको second best book of literature Hindi साहित्य कहा जाता है। पहला गोदान को माना जाता है, दूसरा है मैला आंचल। इनकी एक और कृति बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसका नाम है जुलूस। फणीश्वर नाथ रेणु की रेणु की जो दूसरी बहुत बड़ी कृति है वो है जुलूस। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिए राम वृक्ष। और एक है आचार्य, एक है विभूति किताब लिखा जाता है, विभूति, ये है आचार्य शिवपूजन सहाय के द्वारा। एक है किताब, उसका नाम है लुटेरा। जो लुटेरा किताब है वो एक साहित्यकार हैं सुयस, वो लिखते हैं। एक है फिरंगिया, किताब का नाम है, फिरंगिया के ऑथर हैं मनोरंजन प्रसाद सिंह, मनोरंजन प्रसाद सिंह। तो हमारे लगता है कि बिहार से जितना ये सब क्वेश्चंस है ना, तो इससे ज़्यादा बाहर क्वेश्चन नहीं जाता है, तो इतना में आपका सारा कवर हो जाएगा। अब थोड़ा सा नेशनल लेवल पे देख लेते हैं। नेशनल लेवल वाला भी बहुत क्वेश्चन पूछता है। जैसे आप देखेंगे एक किताब है इंडिया इन ट्रांजिशन, जो एक किताब बहुत फेमस है और ना जाने आपको कभी भी किसी एग्जाम में मिल जाएगा। बहुत बड़े कम्युनिस्ट लीडर हुए और बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर हुए एम एन रॉय। एम एन रॉय की किताब है इंडिया इन ट्रांजिशन, इसको ध्यान रखिएगा। ये किताब है दुर्गेश नंदनी, ये जो है बंकिम चंद्र, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय की किताब है, बंकिम चंद्र चटर्जी की किताब है। क्यों ये किताब का जिक्र होता है? इसलिए होता है कि बंकिम चंद्र चटर्जी की ये पहला नोवेल है, first novel of Bankim Chandra Chattopadhyay है, बंकिम चंद्र चटर्जी है, ठीक है। तो पहला नोवेल है बंकिम चंद्र चटर्जी का दुर्गेश नंदनी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का हमारे जो 1940 वाला जो सेशन होता है, रामगढ़ सेशन, जो बिहार का तिरपनवां सेशन होता है, उसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आज़ाद करते हैं और देश के पहले शिक्षा मंत्री भी हैं। 1940 से 46 में कांग्रेस के अध्यक्ष रहते हैं लगातार। और ये भी ध्यान रखना होगा आपको कि he has been the, he is credited to be the youngest member to be the president of the Indian National Congress. 35 साल के उम्र में इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट बन जाते हैं। ऑप्शन में आपको जवाहरलाल नेहरू रहेगा, आप ट्रिगर होंगे मारने के लिए जवाहरलाल नेहरू के लिए और इस तरह से गलत कर बैठेंगे, तो अच्छा है कि इट्स बेटर कि आप प्रिपेयर्ड रहें। तो यंगेस्ट रहे हैं अबुल कलाम आज़ाद, इनकी किताब बहुत ही सुंदर है, हमें उम्मीद है कि आप जरूर पढ़े होंगे, इंडिया विंस फ्रीडम, ये भी आपको एग्जाम में कभी ना कभी मिल जाएगा। एक किताब है गीता रहस्य, ये जो किताब है गीता रहस्य, ये तिलक का है। तिलक जी के एक बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और एग्जाम में पूछ आपको मिल, मिल जाता है। He has never been the president of the Indian National Congress, he has never been the, देखिए इस तरह से तैयार रहने में कोई दिक्कत है नहीं, he has never been the president of Indian National Congress के कभी ये प्रेसिडेंट नहीं रहे हैं। एक किताब है इंडियन अनरेस्ट, ये किताब को जितना भी आपको स्ट्राइक मारना है, स्टार मारना है, मार लीजिए, क्योंकि बहुत ही पूछता है। जो इंडियन अनरेस्ट किताब है, ये किताब है वैलेंटीन सिरॉल का, वैलेंटीन सिरॉल का किताब है। और ये किताब क्यों इंपॉर्टेंट है, आपने सुना होगा कि कहा जाता है कि who is the father of India's unrest, father of India's unrest Tilak को कहा जाता है कि Tilak is called as the father of India's unrest. वो इसी किताब में लिखा हुआ है, जो वैलेंटाइन सिरॉल की जो किताब है, इसी किताब में तिलक को कहा गया है कि he is the father of India's unrest. एक किताब है जो आप, मुझे जरूर लगता होगा कि आपको पता होगा, गोखले माई पॉलिटिकल गुरु, ये बापू की किताब है, गांधी जी का किताब है गोखले माई पॉलिटिकल गुरु। गांधी जी की एक और किताब, एक और जो पत्रिका जो निकालते हैं वो है इंडियन ओपिनियन।
इंडियन ओपिनियन जो निकालते हैं ये साउथ अफ्रीका में जो भारत के लोग रहते हैं उनके दुख और दर्द को बयां करते हैं इंडियन ओपिनियन में, ये भी बापू की है, तो थोड़ा सा इसको भी आप ध्यान रख लीजिए। <coughs> एक और किताब है जो यूजुअली बहुत फेमस है, वो है गांधी बनाम लेनिन। जो गांधी बनाम लेनिन है, लेनिन है, यह है एस ए डांगे की किताब। और एस ए डांगे वाली किताब जो है इसमें कंपेयर किया गया है कि लेनिन की फिलॉसफी गांधी की फिलॉसफी दोनों एक कैसे है, दोनों को इक्वेट किया गया है। पर हमें पता रहना चाहिए कि गांधी बनाम लेनिन जो किताब है एस ए डांगे की है। और अच्छा, इंडिया फॉर इंडियंस एक किताब है, इंडिया फॉर इंडियंस, ये जो किताब है ये चितरंजन दास की किताब है। चितरंजन दास जो हैं, जैसे गोखले को गांधी जी ने कहा कि he is my political guru, उसी तरह से सुभाष चंद्र बोस का कहना है कि सुभाष चंद्र बोस जो हैं चितरंजन दास को अपना राजनीतिक गुरु मानते थे। तो he used to consider Chittaranjan Das as the राजनीतिक गुरु। चितरंजन दास हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि चितरंजन दास जो हैं 1922 वाला जो गया का सेशन होता है, जो सैंतीसवां सेशन होता है, इस तरह से याद रखिएगा, बिहार का पहला सेशन सत्ताईसवां होता है 1912 में, सैंतीसवां होता है 1922 में, 10 साल बाद तिरपनवा सेशन रामगढ़ में होता है जो कि अभी झारखंड में है, उस समय बिहार में है। तो इसका आर मुधोलकर अध्यक्ष रहते हैं, सैंतीसवां सेशन का चितरंजन दास रहते हैं, तिरपनवा सेशन का मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहते हैं। इसी तिरपनवा सेशन में ताना भगत पार्टिसिपेट करते हैं और इसी तिरपनवा सेशन में इंडिविजुअल सत्याग्रह लॉन्च होता है कि इंडिविजुअल सत्याग्रह करेंगे। जो thirty seven session of the Indian National Congress इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इसमें नो चेंजर्स और प्रो चेंजर्स का डिवीजन होता है और यहीं पर ये चितरंजन दास थोड़ा सा नाराज होते हैं और 1923 में स्वराज, स्वराजिस्ट जो स्वराज पार्टी बनती है, स्वराजिस्ट जो है which is a party within the Congress party, Congress Swaraj party की निर्माण करते हैं, खुद अध्यक्ष बनेंगे और मोतीलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू के पिताजी को जनरल सेक्रेटरी बना देंगे। तो एक और किताब थोड़ा सा ध्यान आप रखिए, इंडिया इंडियन मुसलमान, ये भी पूछ लेता है। इंडियन मुसलमान जो किताब है 1871 में लिखी गई है और डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर के द्वारा की लिखी गई है। इस इंडियन मुसलमान किताब में यह कहा गया है कि मुसलमान को तोड़ना होगा, मुस्लिम को तोड़ना होगा, मुस्लिम को एपीज करना होगा, तभी हम भारत में रूल कर सकते हैं। और आप देखेंगे कि इसी किताब को बेस बनाकर 1909 में सेपरेट इलेक्टोरेट आता है। ठीक है, सेपरेट इलेक्टोरेट आता है। तो आप यही देखेंगे तो ये सब वो किताब हैं जो आपको एकदम पता ही होना चाहिए, और जब भी आप bpsc के एग्जाम में बैठेंगे आपको इधर से ना उधर से ये प्रश्न मिल ही जाएगा। और हमको लगता है कि मैक्सिमम चीज़ हम लोगों ने कवर कर लिया है, तो ठीक है, बाकी देख लेंगे, बाकी में और पार्ट बना लेंगे। आज हम लोगों का लेक्चर नंबर टेन है और ये लेक्चर टेन हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इन द सेंस है कि bpsc का आप जो भी एग्जाम देंगे तो आप ये पाएंगे कि bpsc के हर एग्जाम में कोई ना कोई प्रश्न या तो उसके पेपर से होता है जो बिहार में पब्लिश होते हैं या नेशनल लेवल पर, या मैगजीन से होता है। प्रॉब्लम ये होता है कि हम लोग हैफजर्ड मैनर में इधर उधर पढ़ते तो हैं पर एक जगह एकत्रित नहीं होता है, इसलिए हम लोग उसको रिवाइज नहीं कर पाते हैं और उसके कंटेक्स्ट को नहीं समझ पाते हैं। Let us start. अगर आप इस टॉपिक का इंपॉर्टेंस देखें तो ये पैंसठवीं और छियासठवीं जो आपका bpsc हुआ है वहाँ से मैंने इन प्रश्नों को लिया है। जैसे एक प्रश्न है कि बिहार में सर्चलाइट समाचार पत्र के संपादक कौन थे। अब ये देखिए सिक्सटी, अ, छियासठवीं bpsc का क्वेश्चन है ये। अब्दुल बारी थे कि मुरली मोहन प्रसाद थे कि कौन थे, इसको आपको देखना होगा। सन 1875 ईस्वी में बिहार हेराल्ड आरंभ किया गया था, इसके कौन थे आरंभ किया था? मुंशी सूरजमल, बाबू गुरु प्रसाद, इसको आपको देखना होगा। हिंदू पैट्रियट के संपादक कौन है, पैंसठवीं में पूछा हुआ है, सिक्सटी फिफ्थ bpsc का प्रश्न है। तो कहने का मतलब है कि हर एग्जाम में कम से कम आपको दो क्वेश्चन तो इससे मिलते हैं, और मैं एश्योर करता हूं कि इस लेक्चर को सुनने के बाद you will be in position to answer them. इन तीनों प्रश्नों का उत्तर आप कमेंट बॉक्स में देंगे। Let us start. ये जो है आप यहाँ पे अगर हेडिंग देख पा रहे हैं तो ये है द सर्चलाइट। ये जो सर्चलाइट अखबार है, एक सेकेंड, ये जो सर्चलाइट अखबार है ये it was the first English daily newspaper. It was the first English daily newspaper. और इसके जो पहले एडिटर हैं, इसके बारे में बहुत एक रोचक स्टोरी है, मैं आपको बताता हूं। वो जो पहले इसके एडिटर हैं उनका नाम है सैयद हैदर हुसैन। आपको बहुत गर्व होगा ये स्टोरी सुनकर कि ऐसे ऐसे भी पत्रकार हुए हैं इस देश में, अपने बिहार में। जो इसके सेकंड एडिटर हुए हैं उनका नाम है, उस समय के बहुत बड़े पत्रकार हैं महेश्वर प्रसाद। ये इसके सेकंड एडिटर हुए हैं और इसके लॉन्गेस्ट सर्विंग एडिटर। आप ये सोच रहे हो कि इसके बारे में इतना आप डिटेल में क्यों बता रहे हैं, क्योंकि आप अगर देखें तो पहले सर्चलाइट के बारे में प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इस सर्चलाइट के बारे में जितना ज़्यादा जानकारी रहेगा तो अच्छा है, एग्जाम में आप कंफर्टेबल रहेंगे। The more you sweat in the field less you bleed in the war. तो अभी हम लोग का प्रैक्टिस सेशन है, तो जितना तैयारी कर लें ताकि युद्ध स्थल में हम लोग को कम खून बहाना पड़े एग्जाम सेंटर्स पे। तो जो लॉन्गेस्ट सर्विंग एडिटर हैं इसके, उनका नाम है मुरली मोहन प्रसाद। सर्चलाइट के बारे में एक चीज ये है कि सर्चलाइट का स्थापना कब होता है, तो सर्चलाइट का स्थापना 1918 में होता है। और कौन सर्चलाइट की स्थापना करते हैं? सच्चिदानंद सिन्हा करते हैं। इसमें थोड़ा सा डाउट है, इसको आप एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, क्योंकि जो बुक्स में इसके स्थापना के बारे में जिक्र नहीं है, पर मुझे जो इन्फॉर्मेशन मिला उसके हिसाब से सच्चिदानंद सिन्हा, जो मैंने प्रयास से निकाला है कि Sachidanand Sinha the creator of modern Bihar ही इसको स्थापना करते हैं। सच्चिदानंद सिन्हा के बारे में एक चीज़ आपको बताते चले कि सच्चिदानंद सिन्हा करजन के समय, करजन का जो काल होता है, जो डिवीजन ऑफ बंगाल कराता है, करजन को ही equated the Curzon, he said that the Curzon is reign of Curzon. थोड़ा सा देखिए, सच्चिदानंद सिन्हा हो गए, राजेंद्र प्रसाद वगैरह के स्टेटमेंट को थोड़ा सा ध्यान रखिए। Reign of Curzon is white man's, white man's burden. तो ये कभी जब आपसे पूछ सकता है, एग्जाम में पूछ सकता है कि किसने ये स्टेटमेंट दिया था कि reign of Curzon is white man's burden, क्योंकि सच्चिदानंद सिन्हा की बात हुई तो ये उनका स्टेटमेंट है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो 1918 में सच्चिदानंद सिन्हा इसकी स्थापना करते हैं सर्चलाइट की। अभी मैंने आपको बताया कि आपको इसके बारे में एक स्टोरी बताते हैं। सर्चलाइट जो पत्रिका है बहुत ही एग्रेसिव रहा है, अंग्रेजों के खिलाफ खूब आर्टिकल इस अखबार में लिखे गए हैं, जम के आर्टिकल लिखे गए हैं। और जो पटना का उस समय जज था, जो जज की जो खंडपीठ थी, जो बेंच बैठता था, वो जज सब अंग्रेज थे और बहुत ही बायस्ड जजमेंट देते थे। उन बायस्ड जजमेंट के खिलाफ सर्चलाइट में खूब आर्टिकल लिखे जाते थे और अंत में जज ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा दिया, अखबार पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग गया सर्चलाइट पर। जब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा तो उस समय जो देश के बहुत गिने चुने बड़े नाम थे वकालत के, उसका सबसे बड़ा अगर आप नाम देखेंगे तो वो है मोतीलाल नेहरू। गजब के वकील हैं मोतीलाल नेहरू। चितरंजन दास आज के राम जेठमलानी हैं, आज के हरीश साल्वे हैं, आज के जो दीवान साहब हैं उस तरह के मुकुल रोहतगी साहब के लेवल के वकील हैं। तो मोतीलाल नेहरू उतरते हैं उसके कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की के अगेंस्ट में बहस करने के लिए। सप्रू साहब उतरते हैं और शरत चंद्र बोस उतरते हैं। देखिए, केवल सर्चलाइट को इतना मैं डिटेल में पढ़ा रहा हूं, ऐसा मत सोचिएगा कि सब अखबार इतना डिटेल में पढ़ाएंगे। शरत चंद्र बोस उतरते हैं, पर फिर भी जज बहुत बायस था, उसने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के, के लिए 200 रुपया का फाइन लगा दिया सर्चलाइट पर। सर्चलाइट के एडिटर उस पैसा को मना कर, देने से मना कर देते हैं और बोलते हैं कि हम पैसा नहीं देंगे। और ऐसे ऐसे बड़े बड़े पत्रकार हुए जिसके चलते आप देखते हैं कि पत्रकारिता को फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी बोला जाता है। वो बोले कि हम तो सही बात लिख रहे हैं, इसे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो गया तो हो गया, हम फाइन नहीं देंगे। अगले दिन देखते हैं कि कोई व्यक्ति वो 200 रुपया फाइन जमा कर चुका था। बाद में चला कि जो व्यक्ति ने जो 200 रुपया फाइन जमा किया था उस व्यक्ति का नाम था कोर्टनी टेरेल। ये व्यक्ति जो कोर्टनी टेरेल है, बाद में पता चला कि इस व्यक्ति ने 200 रुपया जो फाइन देना था सर्चलाइट को वो दे चुका था, और ये कोर्टनी टेरेल कोई और नहीं था, उस समय पटना हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस थे। ये इतने प्रभावित हुए पत्रकारिता के नियमों को के प्रति जो, जो डेडिकेशन था सर्चलाइट का कि देखिए कि जो मैंने लिखा है हमने सोच समझ कर लिखा है और मैं कंटेम्प्ट ऑफ द कोर्ट हो तो हो, मैं फाइन नहीं जमा देता हूं, आपको अखबार को बंद करना है, पेनलाइज करना है करिए, पर मैं नहीं दूंगा। कोर्टनी टेरेल इतने प्रभावित हुए कि कोर्टनी टेरेल जाकर 200 रुपया जमा करते हैं और आप देखते हैं कि सर्चलाइट अखबार में भारत के पक्ष में 10 साल तक लगातार एक इंडियन नाम से, इंडियन के फेवर में एक इंडियन नाम से आर्टिकल लिखा जाता रहा और बाद में वो महेश, जो महेश नारायण रहे, जो महेश्वर प्रसाद रहे, मुरली मोहन प्रसाद रहे, इनकी जानकारी में था, वो जो 10 साल तक लगातार लगातार आर्टिकल इंडियन नाम से लिखा गया वो कोई और नहीं लिखता था, वो कोर्टनी टेरेल लिखते थे। वो इतना सर्चलाइट से प्रभावित थे और कोर्टनी टेरेल केवल आर्टिकल सर्चलाइट में लिखे, तो इतना सर्चलाइट के लिए काफ़ी है। बहुत ही अच्छा एनेक्डोट था, तो मैं सोचा आपको बता दूं। दूसरा बड़ा अखबार है वो है बिहार हेराल्ड। बिहार हेराल्ड के बारे में ये है कि it is the first English weekly newspaper. It was the first English weekly newspaper. इसलिए आपसे एग्जाम में अमूमन पूछा जाता है ये कब निकाला जाता था? 1875 में निकाला जाता था। इसको कौन एडिट करते थे? एडिटर इसके थे गुरु प्रसाद सेन, इसके एडिटर थे। और चूंकि यह पहला इंग्लिश वीकली न्यूज़पेपर था तो एग्जाम में गाहे बगाहे यह प्रश्न आपको मिल जाता है। एक और अखबार है, उसका नाम है बिहार टाइम्स। ये बिहार टाइम्स मैं पहले आपको बता चुका हूं कि बिहार टाइम्स अठारह सौ चौरानवे में निकलता था। कौन निकालते था? सच्चिदानंद सिन्हा। अपने दोस्तों के साथ, बाबू महेश्वर प्रसाद वगैरह के साथ मिलकर निकालते थे। बिहार फॉर्मेशन वाला लेक्चर पढ़ लीजिएगा, उसमें हमने डिटेल में इसको बता रखा है। तो बिहार टाइम्स इसलिए फेमस है क्योंकि बिहार टाइम्स पहली बार पृथक बिहार, अलग बिहार की मांग के आर्टिकल को छापता है, पृथक बिहार। दूसरी बात यह है कि इसके पहले editor and longest serving editor आपसे पूछा जाए तो उस समय के बहुत बड़े पत्रकार थे महेश नारायण। महेश नारायण इसके पहले एडिटर थे और जीवन पर्यंत एडिटर रहे हैं जब तक इनकी देहांत नहीं होती है। इनकी देहांत 1907 में होती है, तो 1907 तक महेश नारायण इसके एडिटर रहे हैं। यहाँ पर बताना ये जरूरी है कि 1906 में, 1906 में इसी बिहार टाइम्स का नाम बदल के बिहारी कर दिया जाता है।
क्यों? क्योंकि ज़्यादातर सेपरेशन ऑफ बिहार की बात उठाता है, तो उसको और इम्पेचस देने के लिए, उसको और ताकत देने के लिए, उसको और परिलक्षित करने के लिए इसका नाम 1906 में बिहारी कर दिया जाता है। इतना काफ़ी रहेगा हम लोग के एग्जाम के लिए। दूसरा एक अखबार है, उसका नाम है बिहार बंधु। बिहार बंधु भी आपको एग्जाम में कभी भी प्रश्न के रूप में मिल सकता है। 1874 में स्टार्ट किया गया। क्यों एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये बिहार का पहला वीकली, देखिए जो पहला टाइप का है आपको पता होना चाहिए, हिंदी न्यूज़पेपर है। बिहार का पहला वीकली हिंदी न्यूज़पेपर है, तो एग्जाम के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। और इसके जो पहले एडिटर हैं, जो इसके पहले संपादक हैं, उनका नाम है मुंशी हसन अली। मुंशी हसन अली। और इसको स्टार्ट करने वाले कौन हैं? जो स्टार्ट करते हैं उनका नाम है बालकृष्ण एंड केशवराम भट्ट। बालकृष्ण एंड केशवराम भट्ट। तो बिहार बंधु के लिए इतना काफ़ी है। एक हमेशा आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है, एग्जाम में इसका पता नहीं, फेवरेट क्वेश्चन है हिंदू पैट्रियट। हिंदू पैट्रियट जो है वो इंडिगो प्लांटर्स जो हैं, नील की खेती, और हमारे बिहार के लिए भी एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है क्योंकि चंपारण सत्याग्रह हुआ। इंडिगो प्लांटर्स जो नील की खेती करते थे उनके प्लाइट को ये अखबार खूब दर्शाया है। हिंदू पैट्रियट खूब उनके दर्द को अपने अखबार में जगह दिया है। और इसको कौन एडिट करते थे? हरिश्चंद्र मुखर्जी। हरिश्चंद्र मुखर्जी इसके एडिटर थे। तो ये इतना काफ़ी रहेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। एक है पटना लॉ वीकली, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें स्टार मार्क कर लीजिए आप। पटना लॉ वीकली हम आपको बता चुके हैं कि राजेंद्र प्रसाद बहुत बड़े वकील रहे हैं, वो वकालत के प्रोफेसर भी रहे हैं। पटना लॉ वीकली जो है वो राजेंद्र प्रसाद निकालते थे, काफ़ी है इतना। इंडियन नेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो इंडियन नेशन पत्रिका है 1931 में निकलता था। कहाँ से निकलता था? पटना से निकलता था। इसको स्पॉन्सर कौन करते थे, कौन निकलवाते थे? राजा ऑफ दरभंगा। मैंने आपको बता रखा है कि राजा ऑफ दरभंगा अंग्रेज से खूब लड़े हैं और इसको दरभंगा राज ही बोलते हैं। राजा ऑफ दरभंगा इसको निकलवाते थे। अगर आप आपसे उनका नाम अगर कभी पूछ लिया जाए तो उनका नाम था महाराजा कामेश्वर सिंह। तो इतना काफ़ी है, इंफॉर्मेशन ओवरलोड भी नहीं करना है, इस चीज़ को ध्यान रखना है हम लोगों को। तो अब एक और जो अखबार निकलता था उसका नाम था पटना टाइम्स। जो पटना टाइम्स अखबार है 1924 में निकलता था, और इसके निकालने वाले का क्या नाम है? मोहम्मद, ये देखिए इसमें थोड़ा सा आपको याद तो करना ही पड़ेगा पर नंबर भी तो मिलेगा। मोहम्मद यूनुस निकालते थे, काफ़ी है। एक पत्रिका निकलती थी सुधारक, सुधारक को निकालते थे Gopal Krishna Gokhale. Gokhale my political guru, कल के लेक्चर्स में मैं आपको बता चुका हूं कि गांधी जी लिखे हैं, गांधी जी गोखले को, गांधी जी अपने गोखले को पॉलिटिकल गुरु मानते थे। और यहीं पर आपको एक चीज़ बताते चले कि गोखले साहब का एक स्टेटमेंट बहुत फेमस है, इन्होंने कहा है reign of Curzon is similar to that of, देखिए bpsc का ये सब है कि पूछ लेता है, फिर हम और आप कहते हैं कि पता नहीं कहाँ से पूछ लिया। तो ये गोखले का स्टेटमेंट है, गोखले जी का, कि reign of Curzon is similar to that of Aurangzeb. तो सुधारक जो पत्रिका है उसके गोखले जी एडिटर हैं। एक ये बहुत इंपॉर्टेंट है वैनगार्ड। अगर आप वैनगार्ड के बारे में देखें तो ये पत्रिका कौन एडिट करते थे? बहुत बड़े कम्युनिस्ट नेता हुए, इट वाज एडिटेड बाय बहुत बड़े कम्युनिस्ट नेता हुए एम एन रॉय। और एम एन रॉय का कल हमने बताया है कि इनकी एक बुक थी इंडिया इन ट्रांजिशन। कल वाला आप लेक्चर देख लेंगे तो सारा बुक को हमने कवर कर लिया है, इंडिया इन ट्रांजिशन। तो वैनगार्ड जो है it was edited by communist leader M N Roy. एक फ्री हिंदुस्तान करके अखबार निकलती थी, ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से निकलती थी और जगह का नाम है वैंकूवर, वैंकूवर से निकलती थी। ये फ्री हिंदुस्तान क्या करती थी, ये वहाँ जो इंडिया में जो आर्मी थी, मिलिट्री थी, कहती थी कि मिलिट्री ही विरोध कर दे अंग्रेज का। ये कहती थी कि मिलिट्री को उकसाती थी कि मिलिट्री ही विरोध कर दे अंग्रेज का। और जो फ्री हिंदुस्तान जो पत्रिका निकलती थी, जो अमेरिका से निकलती थी, इसके निकालने वाले इसके एडिटर थे तोरख नाथ दास। तो इतना काफ़ी है और मुझे नहीं लगता है कि इससे बाहर प्रश्न आएगा। यूजुअली जो भी एग्जाम में प्रश्न आपके आएंगे ये सारी चीज़ इसमें मैंने कवर कर लिया। एक चीज़ आपको ये बताना थोड़ा सा भूल गया कि एक है मदरलैंड, क्योंकि मैं पहले बता चुका था इसलिए सोचा इसको छोड़ दूँ, पर ध्यान आ गया तो बता ही देता हूँ कि मदरलैंड जो पत्रिका थी, मदरलैंड निकालते थे मजहरुल, मौलाना मजहरुल हक, इनके बारे में पहले बता चुका हूं कि गांधी जी के क्लास फेलो रहे हैं। मौलाना मजहरुल हक इसको निकालते थे सदाकत आश्रम से। इसके बारे में हम लोग खूब डिटेल से डिस्कस किए हैं पिछले वाले लेक्चर्स में। सदाकत आश्रम से मदरलैंड निकालते थे। तो आपके एग्जाम के लिए चूंकि चीज़ें आसान हो जाएं उसके लिए हमने एक टेबल बना रखा है, उस टेबल को भर लिया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके एग्जाम के लिए। पीडीएफ भी अवेलेबल रहेगा। एक पत्रिका है पटना लॉ वीकली, बिहार। देख पटना लॉ वीकली सबको पता है कि पटना लॉ वीकली कौन लिखते हैं? Doctor Rajendra Prasad. Hindu Patriot Harishchandra Mukherjee. Motherland Mazharul Haq, इनके नाम पे पटना में स्टेडियम भी है और इनके जो महल में रहते थे उसका नाम है, जिस बहुत बड़े जमींदार परिवार के हैं, उसका नाम है सिकंदर महल। सुधारक Gopal Krishna Gokhale, Gandhi my polit Gokhale my political guru Gandhi ji की किताब है और गोखले को पॉलिटिकल गुरु मानते हैं। इन्होंने रेन ऑफ कर्जन को कहा है कि औरंगजेब का ही शासन था। एक है बुक इंडियन नेशन, वो है कामेश्वर सिंह। फिर है पटना टाइम्स, मोहम्मद यूनुस। और आपका एक है बिहार हेराल्ड, ये मैं ही भर ही देता हूँ गुरु प्रसाद सेन का, जब सब भर दिया मैं सोचा कि आपको घर के लिए वर्क दे दूँ। बिहार हेराल्ड जो है वो है गुरु प्रसाद सेन। यहाँ पे हो गए magazine slash paper editor slash sponsor. ठीक है, Thank you very much. इसको मैं पीडीएफ को नीचे आपको अपलोड कर देता हूँ। Thank you. Hello friends, आज हम लोग मिसलेनियस टॉपिक को डिस्कस करेंगे और ये वो टॉपिक्स हैं जो आपकी तैयारी में जो थोड़े बहुत जो होल्स बचे हुए हैं, it will plug those holes. और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आएगा लेक्चर। Let us start. कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट देखेंगे कि bpsc का नेचर होता है कि कुछ लोगों का स्टेटमेंट दे देता है और आपसे ये पूछता है कि किसने स्टेटमेंट को दिया। एक स्टेटमेंट है कि इनकलाब की तलवार विचारों की शान पर तेज होती है। ये स्टेटमेंट किसका है? तो ये स्टेटमेंट हम लोगों के आइडियल भगत सिंह का स्टेटमेंट है। तो थोड़ा जानकारी ये मिल जाए कि भगत सिंह ने ये स्टेटमेंट को कब दिया। तो भगत सिंह ने इस स्टेटमेंट को जब असेंबली में बॉम्ब फेंकते हैं भगत सिंह और उनका कोर्ट में ट्रायल होता है, तो जब इनका पक्ष जज जानना चाहता है तो ये बोलते हैं पिस्तौल और बम इनकलाब नहीं लाते, बल्कि इनकलाब की तलवार विचारों की शान पर तेज होती है। ये भगत सिंह का स्टेटमेंट है कोर्ट में जब इनका ट्रायल चलता है बम फेंकने वाला इशू पर। सेकेंड स्टेटमेंट जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि drain of the wealth from India as a bleeding process. Bleeding process में क्या होता है कि कतरा कतरा खून ड्रॉप करते रहता है। ये स्टेटमेंट कार्ल मार्क्स का है इंडिया के परिप्रेक्ष्य में। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए कि ड्रेन ऑफ वेल्थ, जो ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी था, यहाँ से जो, अ, सारे रिसोर्सेज को ले जाते थे अंग्रेज लंदन में, तो उसको इन्होंने इक्वेट किया था कि drain of wealth from India as a bleeding process. ये भी स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिन्ना विभाजन चाहते हैं या नहीं, पर अब हम विभाजन चाहते हैं। ये स्टेटमेंट सरदार पटेल का स्टेटमेंट है। ये सरदार पटेल 1946 वगैरह के आसपास जब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं जिन्ना के बार्गेनिंग ट्रिक्स पे, तो ये स्टेटमेंट देते हैं। सरदार पटेल का स्टेटमेंट है और ये स्टेटमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। इसी स्टेटमेंट को बेस बना के लोग बोलते हैं कि पटेल चाहते थे कि पार्टीशन हो ही जाए। अब Congress is tottering to its fall and one of my greatest ambition is to assist its peaceful demise. ये स्टेटमेंट बहुत ही गंदा स्टेटमेंट है और ये स्टेटमेंट कर्जन का स्टेटमेंट है। कर्जन कब देता है स्टेटमेंट? ये स्टेटमेंट कर्जन का स्टेटमेंट है। कर्जन एक चिट्ठी लिखता है लॉर्ड हैमिल्टन को, लंदन में एक चिट्ठी लिखता है लॉर्ड हैमिल्टन को, 1900 में लिखता है। उस चिट्ठी में यह कहता है कि Congress is tottering to its fall and one of my greatest ambition is to assist its peaceful demise. और आप ये पाते हैं कि बाद में 1909 में मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 आता है और सेपरेट इलेक्टोरेट की प्राधा-, प्रावधान होती है। ये कर्जन इतना घटिया आदमी है कि कर्जन इतना दुष्ट आदमी रहे कि कर्जन के समय को रेन ऑफ द कर्जन was equated to the reign of Aurangzeb. हमने पिछले लेक्चर में आपको बता रखा है कि किसने रेन ऑफ कर्जन को रेन ऑफ औरंगजेब से इक्वेट किया है, तो वो गोपाल कृष्ण गोखले जो गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु हैं उन्होंने इक्वेट किया है। तो ये थोड़ा सा आपके बारे में आपको पता होना चाहिए तो अच्छा रहेगा। अब एक आपने थंबनेल में देखा होगा, ये किसानों के बहुत बड़े नेता हैं, इनका नाम है राहुल संकृत्यान। इनका नाम है राहुल संकृत्यान। अगर आप राहुल संकृत्यान जी के बारे में पढ़ें तो इनका नाम राहुल संकृत्यान नहीं रहता है, इनका नाम केदारनाथ पांडे है। जब केदारनाथ पांडे बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लेते हैं, बुद्धिज्म से प्रभावित होते हैं, और जब बुद्धिज्म को अडॉप्ट करते हैं तो आपको पता है कि भगवान बुद्ध का एक नाम राहुल भी है, तो उस नाम से प्रभावित होकर केदारनाथ पांडे राहुल संकृत्यान बन जाते हैं जब ये बुद्धिज्म को अडॉप्ट करते हैं और बुद्धिज्म के फिलॉसफी को प्रोपोगेट भी करते हैं। इसलिए आप देखेंगे कि कभी जब इनको सेकंड बुद्धा भी कहा जाता है। ये बेसिकली रहने वाले कहाँ के हैं? आजमगढ़ के रहने वाले हैं, पर इनका कार्यक्षेत्र कहाँ रहा है? ये सारण वाला बेल्ट है, भागलपुर वाला बेल्ट है, मतलब इनका कार्यक्षेत्र बिहार रहा है, इसलिए हमारे एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप ध्यान से देखें तो ये राहुल संकृत्यान बहुत बड़े साहित्यकार भी हैं। जब बहुत बड़े साहित्यकार हैं राहुल संकृत्यान, तो जो किताब इनकी जो बहुत फेमस है, एक किताब है भोलगा टू गंगा, एक और इनकी किताब है घुमक्कड़ शास्त्र, घुमक्कड़ शास्त्र। एक और जो किताब लिखते हैं उस किताब का नाम है सोने की ढाल। तो ये तीन किताब का थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। और ये जब किसान के बहुत बड़े नेता हैं, उन्नीस सौ उनचालीस में आप ये पाते हैं कि ये अंबरी सत्याग्रह को लीड करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अंबरी सत्याग्रह को लीड करते हैं। अंबरी सत्याग्रह क्या है? It it was the fight of the tillers against zamindar. और भी चीज़ों को है, पर यह भी एक उसका इंपॉर्टेंट एम रहा है। टीलर्स और जमींदार के बीच की जो लड़ाई होती है उसको देखा जाता है। इसी कड़ी में अब चूंकि बता रहा हूं तो एक और ध्यान में आ गया, रेवरा सत्याग्रह।
रेवरा सत्याग्रह जो है वो भी एक किसान नेता हैं यदुनंदन शर्मा। किस चीज की है के लिए है Rewra Satyagraha? Right of the tillers against the zamindar. जमींदार को टारगेट हमेशा किया जा रहा है क्योंकि जमींदार और ब्रिटिश में दोस्ती है, वो एक दूसरे के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हैं। तो जो हमारे नेशनलिस्ट लोग हैं वो टीलर्स को सपोर्ट करेंगे, कृषक को सपोर्ट करेंगे। तो रेवरा सत्याग्रह बिहार में होगा, यदुनंदन, यदुनंदन शर्मा उसको लीड करेंगे। यदुनंदन शर्मा कहाँ के रहने वाले हैं? हमने आपको बताया कि बिहार का जो सबसे नया जिला है वो है अरवल, अरवल के रहने वाले हैं। तो इतना आपको पता रहेगा तो दिस विल सफाइस। अब हम लोग अगला देखें तो ये जो पिक्चर है ये सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा का है। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा का जो कुछ क्रेडिट मिलता है, he was the first Indian to go into viceroy executive council. देखिए जिस तरह से अभी कैबिनेट बनता है उस तरह से एक वाइसराय रहता था, कभी चार हुआ है कभी छः हुआ है, इस संख्या को बढ़ाया गया है। तो एक वाइसराय हैं, वाइसराय को असिस्ट करने के लिए कुछ मेंबर्स रहेंगे, उसको कहते थे वाइसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल। और यही जो वाइसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल है ये भारत को डील करता था, भारत के जो भी निर्णय होते थे वही लेता था। यही एक किचन कैबिनेट है जो डील करता था। तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा पहले मेंबर हैं जो वाइसराय एग्जीक्यूटिव इंडियन है, जो वाइसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर बनेंगे, और पहले आदमी हैं जो ब्रिटिश मिनिस्ट्री का भी पार्ट बनेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के लिए। क्यों इंपॉर्टेंट हो जाएगा? क्योंकि हमने आपको बता रखा है कि जब बिहार एक सेपरेट प्रोविंस बन जाएगा 1912 में, किसके थ्रू? दिल्ली दरबार के थ्रू। कौन दिल्ली दरबार? थर्ड दिल्ली दरबार। पहला दिल्ली दरबार होता है 1877 में, उसके बाद 1903 में, 1911 में। 1911 वाला जो दिल्ली दरबार है जिससे बिहार का डिवीजन होगा वो थर्ड दिल्ली दरबार है, जिसमें हार्डिंग वाइसराय रहते हैं। तो 1912 में डिवीजन होगा तो उस समय क्या बनेगा? बिहार और उड़ीसा एक प्रोविंस रहेगा और उसका कैपिटल पटना में रहेगा, और उसके जो पहले गवर्नर, जो फर्स्ट गवर्नर उसके बनेंगे वो बनेंगे सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। तो इसलिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है और हम लोग को यहाँ पर ध्यान रखते हुए चलना चाहिए कि 22 मार्च बिहार दिवस मनेगा। 22 मार्च 1912 को बिहार और उड़ीसा एक सेपरेट प्रोविंस के रूप में आता है, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और इससे ज़्यादा जरूरी भी नहीं है। अब थोड़ा सा हम देखें तो ये हैं बिहार के बाबू जगजीवन राम। ये भी स्वतंत्रता संग्राम में दलितों के बहुत बड़े नेता हैं। जब भी आप देखेंगे कि थोड़ा सा अंबेडकर एक गांधी जी से थोड़ा सा एक अड़ियल रुख अपनाएंगे तो एक बहुत बड़ा चेहरा के रूप में जो शेड्यूल्ड कास्ट का बहुत बड़ा नेता है, बहुत बड़ा चेहरा है, उस चेहरा का नाम है बाबू जगजीवन राम। ये वही बाबू जगजीवन राम हैं जिनकी बेटी मीरा कुमार हैं, और मीरा कुमार सासाराम से चुनाव जीतती थी, अभी तो वो चुनाव हारी हैं, और मीरा कुमार राष्ट्रपति का चुनाव भी लड़ती हैं।
अपने कोविंद साहब, कोविंद साहब के अगेंस्ट में वो हार जाती हैं, वो अलग बात है, पर बाबू जगजीवन राम एक बहुत बड़ा चेहरा है दलितों के। बाबू जगजीवन राम इतने बड़े चेहरा हैं कि इनको यूजुअली बाबूजी से कहा जाता है। तो जो टाइटल हमने आपको बताया कि श्री कृष्ण सिंह को बिहार केसरी कहा जाता है, अनुग्रह बाबू को बिहार विभूति कहा जाता है, उसी तरह से बाबू जगजीवन राम को बाबूजी कहा जाता है। इनके कद को आप इस चीज़ से आंक सकते हैं कि he was the member of the constituent assembly from the Bihar. दूसरा इंपॉर्टेंट बात बनता है कि जब पहला कैबिनेट बनता है तो उसमें बाबूजी को लेबर मिनिस्ट्री दिया जाता है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट इनका आप कंट्रीब्यूशन देखेंगे तो 1971 में जब इंडिया पाकिस्तान की वार हो रही है तो इंडो पाक वार में he was the defence minister of the country. इनका जन्म कहाँ हुआ है? आरा में हुआ है, बिहार के आरा में जन्म हुआ है। पर इनकी कर्म क्षेत्र कहाँ रही है? सासाराम रही है। इनकी बेटी है मीरा कुमार, वो सासाराम से जीतते आई हैं चुनाव। इसके पहले वो इतनी डायनेमिक महिला हैं कि बिहार की, मतलब वो देश की लोकसभा की स्पीकर भी बनती हैं, वो करोल बाग से भी चुनाव जीती हैं। और मीरा कुमार इतनी बड़ी नाम है बाबू जगजीवन राम की बेटी होने के कारण और अपनी मेधा होने के कारण इंडियन फॉरेन सर्विस में भी काम की हैं और करोल बाग से चुनाव जीती हैं और एक वक्त में कन्नौज से रामविलास पासवान को भी चुनाव हराई हैं, तो वो भी एक बहुत बड़ा नाम है और इन्हीं की बेटी हैं, जगजीवन राम की बेटी हैं। तो दलितों में बहुत बड़ी पैठ है, दलितों के बहुत बड़े नेता हैं जगजीवन राम। ऐसे तो पूरे देश के बहुत बड़े नेता हैं, पर जो अगर आप देखें कि किस सेक्ट के हैं जिसको लोग अपना हीरो मानते हैं, तो दलित का बहुत बड़ा नेता है, दलित के बहुत बड़े चेहरा हैं। तो जगजीवन राम के लिए एक चीज़ और इनके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं कि 1928 में बिहार में एक रविदास सभा का गठन करेंगे। रविदास शेड्यूल्ड कास्ट को कहा जाता है, तो रविदास सभा की गठन करेंगे बिहार में 1928 में, वो करेंगे जगजीवन राम। ये है वंदे मातरम। यूजुअली आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि वंदे मातरम के बारे में आपको एग्जाम में अगर अच्छा एग्जाम है तो प्रश्न मिलेंगे ही। तो वंदे मातरम हमारा नेशनल सॉन्ग है, वंदे मातरम हमारा नेशनल सॉन्ग है। दूसरी बात, जो वंदे मातरम लिया गया है वो किस किताब से लिया गया है, तो वो आनंद मठ किताब से लिया गया है। आनंद मठ किस चीज पर बेस्ड है? आनंद मठ सन्यासी रिबेलियन पर बेस्ड है। आनंद मठ सन्यासी रिबेलियन पर बेस्ड है। सन्यासी रिबेलियन का अगर आप फेज देखेंगे तो सन्यासी रिबेलियन 1770 से 1820 के आसपास चलता है। सन्यासी लोग, फकीर लोग विरोध करते हैं अंग्रेजों का बैटल ऑफ बक्सर के बाद। अगर आप देखेंगे तो 1764 के बाद बैटल ऑफ बक्सर हो गया, उसके बाद अंग्रेज हुकूमत को पूरा दीवानी राइट्स वगैरह मिल जाते हैं, मिल जाता है, तो जो दान वगैरह दिया जाता है सन्यासी को, फकीर को, उसको बंद करेगा और फकीर विरोध में उठेंगे। उस फकीरों का सन्यासी रिबेलियन आनंद मठ किताब में है। आनंद मठ किताब कौन लिखते हैं? बंकिम चंद्र चटर्जी किताब लिखते हैं। और यहीं पर आपको बताते चले कि Bankim Chandra Chatterjee is called as India, he is considered as India's first modern novelist. He is the India's first modern novelist. ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसके थ्रू हम लोग सारा चीज़ को कवर कर लिए। अच्छा, एक बताइए, जो वंदे मातरम है ये पहली बार, सॉरी, जो वंदे मातरम है ये पहली बार कहाँ गाया जाता है? तो वंदे मातरम 1896 के कैलकटा सेशन में गाया जाता है। पहली बार वंदे मातरम वहीं पे गाया जाएगा। और 1896 वाला जो आईएनसी का सेशन होता है उसको, उसकी अध्यक्षता करते हैं आर एम सयानी। तो इन एंड आउट पता हो गया, वंदे मातरम से जितने क्वेश्चंस आएंगे कवर हो जाएंगे। ये अपना पटना हाई कोर्ट है, जो पटना हाई कोर्ट कब बनता है? 1916 में पटना हाई कोर्ट बनता है। दूसरी बात, अभी प्रेजेंट चीफ जस्टिस कौन है, एक बार आपसे पूछा जा चुका है, इसलिए थोड़ा सा पता रहे तो अच्छा है। अभी संजय करोल चीफ जस्टिस हैं पटना हाई कोर्ट के, और पटना हाई कोर्ट के जो पहले चीफ जस्टिस रहे हैं उनका नाम है एडवर्ड चैमियर। एडवर्ड चैमियर पहले चीफ जस्टिस रहे हैं। This will suffice. एक दूसरा बड़ा नाम है शीलभद्र यज्ञ, यज्ञ का। जो शीलभद्र यज्ञ हैं इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि ये किसानों के बहुत बड़े नेता हैं। इसलिए जो किसान सभा होता है उसमें आप इनको बहुत बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते पाएंगे। ये बिहार सोशलिस्ट पार्टी के भी नेता हैं। बिहार सोशलिस्ट पार्टी मैं पहले बता चुका हूं, अब इसके बारे में मैं नहीं जाऊंगा, पुराना लेक्चर्स देख लीजिए। सेल सेल यज्ञ साहब को इसलिए हम लोगों ने इस टॉपिक में लिया है क्योंकि जब फॉरवर्ड ब्लॉक बनता है और आईएनए बनता है सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, तो बिहार से सबसे बड़ा नाम, एक बड़ा नेता इसमें शामिल होता है और एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो थोड़ा सा बिहार के एक बहुत इंपॉर्टेंट लीडर हैं जो फॉरवर्ड ब्लॉक और आईएनए में बहुत बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं, वो हैं शीलभद्र यज्ञ। ये आपको तीन हमने डेटा दिया है, 1927, 1928 और 1929। इसलिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि 1927 में अगर आप देखते हैं तो 1927 में एक संगठन बनती है, उसका नाम है पटना युवक संघ। पटना युवक संघ 1927 में बनता है। क्यों बनता है मैं अभी आपको बताता हूं। ये बनाते हैं एम एन रॉय। दूसरा 1928, 1928 में एक और संगठन बनती है, उसका नाम है बिहार युवक संघ। जो बिहार युवक संघ है ये मोतिहारी में बनेगा। कौन बनाएगा? प्रोफेसर ज्ञान साहब बनाएंगे। एक और 1929 में एक और ऑर्गेनाइजेशन, स्टूडेंट का ऑर्गेनाइजेशन बन के निकलता है, उसका नाम है पाटलिपुत्र युवक संघ। तो पाटलिपुत्र युवक संघ बनेगा 1929 में। पाटलिपुत्र युवक संघ कौन बनाएंगे? राम वृक्ष बेनीपुरी और अंबिका कांत सिंह। राम वृक्ष बेनीपुरी के बारे में मैं आपको बता चुका हूं कि राम वृक्ष बेनीपुरी बहुत बड़े साहित्यकार हैं, जो जयप्रकाश जो किताब है राम वृक्ष बेनीपुरी के द्वारा लिखी जाती है। राम वृक्ष बेनीपुरी बेनीपुरी गांव के रहने वाले हैं, मुजफ्फरपुर के। एक ये और पत्रिका चलाते हैं, उसका नाम है युवक। इसके बारे में आप पिछले वीडियोस में देख लीजिएगा। तो ये तीन डिटेल्स है। एम एन रॉय वही हैं जो इंडिया इन ट्रांजिशन लिखते हैं, बहुत बड़े कम्युनिस्ट लीडर भी रहे हैं मनिंद्र एम एन रॉय। तो पटना युवक संघ, बिहार युवक संघ, पाटलिपुत्र युवक संघ, ये क्यों है? अगर आप इनका टाइमलाइन देखते हैं तो ये सारे टाइमलाइन 1928 से 1930 के बीच में है। 1928 से 1930 के बीच में देखते हैं तो युवाओं में एक नेशनलिज्म का, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट वगैरह के कारण युवाओं में आप देखें तो 20 से 30 वाला जो पूरा फेज है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट तक, उस समय तक कांग्रेस जो है उतना एक्टिव नहीं रही है। उस समय प्रो चेंजर्स, नो चेंजर्स वगैरह बनने लगते हैं। तो उस युवाओं को जिंदा रखने के लिए, उनके अंदर नेशनलिज्म का भाव भरने के लिए ये सब ऑर्गेनाइजेशन बनाए जाते हैं कि उन युवाओं को यूज किया जा सके और जो अपनी आज़ादी की मांग है उसको जिंदा रखा जा सके। तो उसका बहुत इंपॉर्टेंट रो, रोल नहीं है, पर वही है कि युवाओं में राष्ट्र प्रेम को भरने के लिए बेसिकली ये किया जाता है। इस तरह से अगर आप देखें तो मैक्सिमम चीज़ हम लोगों ने कवर कर लिया है Modern History का, और जो भी थोड़ा मोड़ा पार्ट बचा हुआ है उसको प्लग करेंगे या क्वेश्चंस के थ्रू ले लेंगे। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you very much.